क्या देख रहा है भाई? वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, खींच के रखो मीटर, ढील मत दिया करो। ये पता नहीं यार कौन से फटे दूध की चाय पी के आता है यार, इसको पता, ये अपने ही सुरूर में खड़ा रहता है यार, इसको हिला हुलू के देख लिया करो, ये सुन खड़ा रहता है। मगर मैं हिंदुस्तानी, पिया गंगा का पानी है मेरी जान वहीं पे, गली की चमक छल्लो, गली की चमक छल्लो। मांगो जस्टिस संजू सैमसन के लिए, मांगो मांगो जस्टिस। नहीं नहीं मांगते का ही नहीं हो बे तुम।
बात तो सही है।
हाँ भाई, रोहित का मजाक उड़ाने वालों, रो मैक्सवेल शर्मा कैसा लगा फिर? यूं ना देख ओ सुंदर नारी, मुझे समझियो ना ब्रह्मचारी, ऐसा ना हो तेरे कारण दो तीन लड़के जीरो कर दें, बस कर बस में बेबस बस जाए ना बस नैनों में नैना, क्या कहना भाई क्या कहना भाई क्या कहना। फिर तोते से बोली मैं ना, अब कुछ ना बोलेंगे रोहित शर्मा को ट्रोल करने वाले। दो जीरो आई थी भाई तुम्हारा साथ में खड़ा था, विराट भाई ने जल्दा जल्दबाजी कर दी, संजू सैमसन मैं तो नहीं सुधरूंगा। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, खींच कर रखो मीटर, ढील नहीं देनी है। रिंकू तो चाहिए है भाई इस टीम में। आ जाओ फटाफट Telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना Match Prediction के लिए, खींच के रखो काम। जब लोग तुमको गिराने पे लगे हों, जब लोग तुमको कुचलने पे लगे हों, तुम्हारा सत्यानाश करने पे लगे हों, तब निकल के आता है तुम्हारी लाइफ टाइम का सबसे बेहतरीन बेहतरीन पारी। आज लाज रख ली भाई रोहित शर्मा ने। 22 पे 4 हो चुकी थी team India. Virat Kohli out, Yashasvi Jaiswal out, Shivam Dube in form player out, उसके बाद संजू सैमसन, ये तो नहीं सुधरता, वो भी आउट, और उसके बाद जो तबाही मचाई है, मुझे मालूम है जब रोहित शर्मा स्टार्टिंग में टाइम ले रहा होगा तब भी बहुत सारी ट्रोलिंग चल रही होगी। मैं सोच रहा था 140 कर दो किसी तरीके से, फिर बाद में देख लेंगे, टीम इंडिया हारेगी तो नहीं, लेकिन जो तबाही रिंकू मचा के गया है आखिरी ओवर में, 36 रन लास्ट ओवर में, आखिरी की 14 बॉल में 64 रन, शाबाश है यार भाई यार। भाई रोहित शर्मा, कमेंट बॉक्स में सिर्फ रोहित शर्मा लिखना है, बाकी कुछ नहीं लिखना है। रोहित शर्मा के हिटर्स का एम के बी मां का घोंसला लिखना है, और ये हर वीडियो के नीचे लिखना है आपको, जहां भी पोस्ट मिलेगी वहीं पे लिखना है आपको। क्योंकि यार मैं मैं भाई, भाई आंसू आ गए भाई रोहित शर्मा की ये पारी देख के, कसम से कह रहा हूं यार। भाई वो बंदे ने यार दो जीरो लगाई थी यार, पहले मैच में रन आउट, दूसरे में चलो मैंने मैंने क्या बोला था, मैंने आप लोगों को एक बात बोली थी कि भाई ओपनर जो होता है ना, ओपनर वो कभी भी यार जीरो पे आउट हो सकता है, कभी भी। उसका इंटेंट देखो, उसकी नीयत देखो। अगर वो बारह, अगर वो मान लो बारह पंद्रह बॉल खेलता है और अगर वो तब रना बॉल करता है ना भाई, तब ज्यादा इशू होता है। लेकिन यार क्या पारी खेली है यार भाई, आउटस्टैंडिंग पारी खेली है, आउटस्टैंडिंग पारी खेली है भाई। मैंने अपनी जिंदगी में ना देखो, हमने ग्लेन मैक्सवेल को देखा था 201 रन, ग्लेन मैक्सवेल को देखा था हमने 201 रन बनाए थे उसने वनडे में, वो बेहतरीन पारी थी यार। आज Rohit Sharma ने पांचवां शतक लगाया भाई टी ट्वेंटी में, दुनिया में पहला बंदा है। मैं इसको इस वनडे वर्ल्ड कप से सपोर्ट कर रहा हूं, पता है क्यों? ये बंदा मर्दों वाली क्रिकेट खेल रहा है भाई, मर्दों वाली गेम खेली है इस बंदे ने। मैं सच बता रहा हूं यार आपको। वीडियो को लाइक कर दें भाई सारे भाई जितने भी हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और Telegram चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें। आ रहा हूं भाई। आखिरी ओवर में 36 रन बनाए भाई रिंकू ने। मैं सबसे पहले रिंकू से स्टार्ट करता हूं क्योंकि Rohit Sharma तो बहुत ही बड़ा प्लेयर है यार। Rohit Sharma की तो खैर बात ही अलग है, ठीक है, बूढ़ा हो गया, बाल झड़ गए, मोटा हो गया, ये हो गया, वो हो गया। भाई वर्ल्ड कप आपको वेस्ट इंडीज में खेलना है, ये मेरी बात याद रखना, वेस्ट इंडीज में आपको वर्ल्ड कप खेलना है। वेस्ट इंडीज में आपको दो लोग चाहिएंगे, एक आपको चाहिए वहां पे Rohit Sharma, क्योंकि मैं एग्जांपल दे रहा हूं, जो पारी उसने लखनऊ में खेली थी ना इंग्लैंड के खिलाफ, स्लो ट्रैक था भाई वो, वहां पे Rohit Sharma ने 80, 86, 88 के करीब कुछ पारी खेली थी, 80 प्लस रन की पारी खेली थी। वहां पे इसने बता दिया था कि भाई थकी हुई पिचेस पे मैं चलूंगा। और उसके बाद आज इस बंदे ने बताया यहां पे, यार यहां पे कोई सेंचुरी कर जाएगा और नहीं यार, सवाल ही नहीं पैदा होता यार कोई सेंचुरी कर जाए यहां पे। लेकिन जिस तरीके से रिंकू ने किया ना भाई, रिंकू तबाही मचाता है बॉस। 19वें 20वें ओवर में, 18वें 19वें 20वें ओवर में रिंकू तबाही मचाता है। आखिरी ओवर में 36 रन आए हैं यार। किस तरीके से 36 रन आए हैं जरा मैं वो बताता हूं। पहली बॉल चौका, दूसरी छक्का, 9 बॉल, उसके बाद फिर फिर छक्का, फिर एक रन, रोहित ने सिंगल लिया, फिर रिंकू ने छक्का मारा, फिर रिंकू ने छक्का मारा, फिर आखिरी बॉल पे छक्का मारा। तो ये इम्पॉसिबल काम करके देता है रिंकू सिंह आखिरी कुछ आ, कुछ बॉल्स में। तो भाई ये टीम इंडिया में जरूर चाहिए लड़का, मैं आपको बार बार कह रहा हूं। इस लड़के ने भाई मेहनत करी है, इस लड़के ने कमाई करी है भाई, इस लड़के ने भाई साढ़े तीन लाख सब्सक्राइबर अगर आज हो जाएं इस लाइव में, मैं सच बता रहा हूं आज रोहित, ये भाई सच में ये जो भी ये सब ओरिजिनल निकल रहा है। मेरे को इतनी गालियां पड़ी है ना पिछले दो चार <laughs> दो चार दिनों में, जब से Rohit Sharma ने जीरो किया है।
अरे तू क्यों सपोर्ट कर रहा है, तू ये क्यों कर रहा है, तेरे को क्या हो गया? ओ भाई मुझे वो नहीं गलत नजर आ रहा यार। जब मुझे वो गलत नजर आएगा सबसे पहले मैं ही बोलूंगा। 2021 में 2022 में मैं ही सबसे गलत बोला था कि यार ये क्या कर रहा है, ओपनर होके क्या कर रहा है ये। लेकिन वो इस वनडे वर्ल्ड कप से भाई कमाल कर रहा है यार वो बंदा। इस वनडे वर्ल्ड कप से तब मर्दों वाला गेम खेला है कि नहीं खेला है Rohit Sharma ne इस वनडे वर्ल्ड कप से। फिर आए कुछ अंग्रेजी खोदने वाले, ओ bro you don't, you don't know anything about cricket. मैं रैप्टा मारू गुद्दी के ऊपर बता रहा हूं, ये जो अंग्रेजी खोदते हो ना कहीं और खोदा करो। मैं देसी भाषा बोलता हूं, सीधी समझता हूं, ज्यादा इधर उधर की मेरे को पल्ले पड़ती नहीं है। अरे क्यों क्यों one day one day world cup में वो बंदा वनडे की तरह खेला ही नहीं है, टी ट्वेंटी की तरह खेला है वो। यशस्वी जायसवाल भाई चार रन पे आउट हो गया, छठी बॉल पे आउट हो गया वो। अगेन मैं ओपनर्स के लिए एक स्टैंड रखता हूं भाई, एक ओपनर कभी भी जीरो पे आउट हो सकता है, एक ओपनर कभी भी फेल हो सकता है, लेकिन लेकिन अगर एक ओपनर बीसवीं बाईसवीं बॉल पे जाके छक्का मारने की ट्राई करेगा, वो ओपनर नहीं है, वो चलता फिरता बाबर आजम पैदा हो गया है, समझ लेना। तो भाई ओपनर यही होता है, यशस्वी जायसवाल छक्का मारने गया नहीं, बॉल खड़ी हो गई। और यशस्वी जायसवाल का ये दिक्कत है, जो इसकी इस हाइट पे बॉल आएगा, चेस्ट हाइट पे जो बॉल आएगा, ये स्ट्रगल करता है। ये चीज आप लोगों ने देखी होगी, ये बार बार इस तरीके से आउट होता है। ठीक है, अब उसको इस पे ऊपर काम करना होगा या जो भी है जैसे भी है वो अलग बात है, लेकिन ये प्रॉब्लम उसके साथ रही है, ये प्रॉब्लम उसके साथ रही है, बार बार ये इशू आया है यशस्वी जायसवाल के साथ। बट हाँ, इंटेंट ठीक है उसका, इंटेंट बिल्कुल ओके, इंटेंट में कोई कमी नहीं है। फिर उसके बाद रोहित शर्मा भाई बार बार देख रहा था, विकेटें गिरती हुई देख रहा है साइड से। विराट कोहली आया, विराट कोहली से बातचीत हुई कि यार आ, क्या करना है क्या नहीं करना है, थोड़ी देर दोनों ने बात करी। और विराट कोहली के ऊपर ना, मुझे नहीं पता आप लोग एग्री करोगे कि नहीं करोगे, विराट कोहली के ऊपर ना एक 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 ना एक अनरियल सा ना प्रेशर है उस बंदे के ऊपर, एक अनरियल प्रेशर है विराट कोहली के ऊपर। क्राउड जिस तरीके से उसको अटेंड करती है, ठीक है यार वो प्यार है, वो प्यार है, मान लिया, मैं मानता हूं वो प्यार है, लेकिन यार वो प्यार किस काम का जो उसको प्रेशर में लेके आ रही है। यशस्वी जायसवाल आउट हुआ है, आप शायद एग्री करेंगे इस बात से, यशस्वी जायसवाल आउट हुआ है और उसके आउट होते ही जिस तरीके से क्राउड ने रिएक्ट किया है, ठीक है भाई, हम लोग ना टाइटल वही डाल रहे हैं दूसरे वाला, बाद में टाइटल चेंज कर दूंगा, टाइटल का थोड़ा इशू रहता है हमारे यहाँ पे, ठीक है। तो जिस तरीके से रोहित विराट कोहली आता है और प्रेशर बनता है ना उसके ऊपर, खैर यार मैं अभी भी कह रहा हूं विराट कोहली देखो नंबर तीन को यार एंकर करना है, और ये जो लोग कह रहे हैं ना कि नहीं नहीं यार एंकर का क्या है, एंकर उंकर का कुछ नहीं लेना देना है, ऐसा ही चलता रहेगा, ये गलत बातें हैं यार। टी ट्वेंटी में अभी भी भाई एंकरिंग की जरूरत है, बहुत ही जरूरत है। और देख लो जुलूस कैसे निकलता है। अगर विराट Rohit Sharma भी आउट हो जाता तो यहां तो 120-30 रन बनते, फिर तो एक अकेला रिंकू ही लेके जाता, जहां तक लेके आता वही लेके आना था। पहली बॉल पे आउट हो गया, अनरियल शॉट था वो, वो मारता ही नहीं है इस तरीके से यार। पहली बॉल पे कहां मारता है विराट कोहली? ये पता नहीं किसने क्या कर दिया इस मैनेजमेंट ने, क्या ये नया रोल है, क्या है। विराट पुराने वाला चाहिए। पिछले मैच में भी जब उसने खेला था, अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से खेला था, मैंने तब भी यही बात बोली थी कि भाई अपने को विराट कोहली पुराने वाला चाहिए, अपने को वो वाला विराट कोहली नहीं चाहिए जिसकी कंसिस्टेंसी ही चली जाए। आप लोग इससे एग्री करेंगे, कंसिस्टेंसी नहीं जानी चाहिए मेरे भाई। वो विराट, अरे विराट कोहली क्यों विराट कोहली है? Just because of his consistency. Consistency चली गई तो काम खराब हो जाएगा। और मेरे को तो ये वर्ड बोलना भी नहीं आता था, कंसिस्टेंटी। देखो ऐसे बोलता था मैं पहले, बड़ी मुश्किल से सीखा हूं मैं ये वर्ड। उसके बाद भाई शिवम दुबे, शिवम दुबे दुबे जैसे ही आउट हुआ, हाँ भाई तेरा हार्दिक आउट होगी, तेरा हार्दिक आउट हो गया। ओ भाई ओ, हार्दिक पांड्या ने जो पूरे करियर में किया है ना, जो हार्दिक पांड्या ने पूरे करियर में करा है, वो इन दो तीन मैचों में कर चुका है। जाके चेक कर लो, एक मैच में तो फेल होगा ही होगा यार। देखो कहीं ना कहीं अगर मैं मानूं, यशस्वी जायसवाल का बॉल आउट होने वाला नहीं था, विराट कोहली वाला बॉल आउट होने वाला नहीं था, मतलब वो झटपटा के शॉट मारा है ना उन, उन लोगों ने, दोनों ने। उसके बाद आप देखो, अगर आउट होने वाला किसी का बॉल था तो वो था सही में शिवम दुबे का ही, ठीक है, अनप्लेबल, मतलब बिल्कुल सामने से बॉल उठ के आ गया। और उसके बाद संजू सैमसन, ओए भाई ये जोड़े दो हाथ, इसका जस्टिस मेरे से तो नहीं हो पाएगा। मैं बार बार कहता हूं भाई संजू सैमसन के लिए हां या ना में जवाब दे दो, एग्री और डिसएग्री। ये संजू सैमसन के लिए मैं बार बार एक चीज बोलता हूं आप लोगों को, यार भाई ये अपने साथ जस्टिस करे पहले, ठीक है। पहली बात तो इसकी इस टी ट्वेंटी में ये लोग ला ही नहीं रहे थे, ये सिर्फ ईशान किशन को कहते हैं ना जलाने के लिए, चिढ़ाने के लिए लाए थे, अदरवाइज इसका कोई लेना देना था नहीं इस टीम में। और इस एक मैच में खिला के मैं कह रहा था ये क्या उखड़वाएंगे, मैं तो ये कह रहा था मैनेजमेंट क्या उखड़वाएगी उससे एक मैच खिला के, वो आगे से बोली जा रहा है हाँ मैं भी नहीं उखाड़ूंगा, मैं भी नहीं उखाड़ूंगा, मैं भी ढीठ हूं पक्का। यार भाई जो पारी रिंकू ने खेली है, रिंकू ने जो पारी खेली है पांचवें ओवर से लेके और सोलहवें ओवर तक, क्या यही पारी संजू सैमसन नहीं खेल सकता था चौदह पंद्रह ओवर तक? और बाद में रिंकू को डबल रोल प्ले करना पड़ रहा है, रिंकू को एंकर करना पड़ रहा है, रिंकू फिनिश भी करके जा रहा है। ये कितनी बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी चीज है रिंकू के लिए। और जो लोग कह रहे हैं ना नहीं नहीं ओ एक्चुअली ओ नो रिंकू रिंकू की जगह नहीं बन रही टी ट्वेंटी में, है बेशर्मो, बनानी पड़ेगी।
रिंकू की जगह बनाने के लिए भाई अगर रविंद्र जडेजा को ड्रॉप करना है, किसी को ड्रॉप करना है, छपरों को ड्रॉप करना है, जिसको ड्रॉप करना है करो भाई, रिंकू टीम में चाहिए बॉस। अरे बहुत ही रेयर फेलियर आता है इस लड़के का, बहुत ही रेयर फेलियर आता है। जब से टी ट्वेंटी खेला एक मैच में फेलियर फे, फेल हुआ ये लड़का, और उसमें भी बहुत पछता गया, छक्के वाली बॉल थी, खड़ी हो गई थी बॉल। रिंकू इतना इंपॉर्टेंट प्लेयर है, तबाही मचाता है रिंकू यार। रिंकू ने भाई 69 रन किए हैं, वेरी फनी, 69। छक्के कितने मारे हैं? 14। दोनों ने मिलके, रोहित ने और रोहित ने और रिंकू ने मिलके चौदह चौदह छक्के मारे हैं, ग्यारह चौके मारे हैं Rohit Sharma ne, और बाकी तो है ही किसी का कुछ नहीं। बाकी क्या है, चार जीरो एक जीरो, बस यही है बाकी तो, बाकी तो है ही कुछ नहीं। भाई लोग मैसेज अपने ले आओ सारे भाई लोग, और ये वीडियो स्टार्टिंग से जरूर देखना है। टाइटल का थोड़ा इशू रहता है, टाइटल से घबराना मत, बाद में चेंज कर देंगे, ठीक है। तीन लाख अड़तालीस हजार सब्सक्राइबर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दो हजार सब्सक्राइबर और चाहिए हैं इस पारी को सही मायने में जस्टिफाई करने के लिए। दो हजार सब्सक्राइबर मिनिमम चाहिए इसी लाइव में। आज वो जरा मैसेज पढ़ूंगा मैं आप लोगों के, मुझे नहीं पता मैंने क्या बोला पहले तेरह चौदह मिनट, सच में बोल रहा हूं, ठीक है भाई। मैं तो भाई इमोशनल हो गया यार Rohit Sharma की पारी देख के, क्योंकि मैंने कुछ ऐसे कमेंट पढ़े हैं Rohit Sharma को लेके पिछले चार पांच दिनों से। मैं भी चुपचाप बैठा हुआ था, मैं भी आराम से चुपचाप यार चीजें देख रहा था कि चलो कोई बात नहीं यार, मैंने कहा, लेकिन मेरे अंदर ये डाउट नहीं था कि मैं किसी निकम्मे प्लेयर को सपोर्ट कर रहा हूं या किसी घटिया प्लेयर को सपोर्ट कर रहा हूं। यकीन करो एक बार भी ये दिल में नहीं आया, क्योंकि मुझे एक चीज पता थी, जो ओपनर पहली बॉल पे आगे निकल के मारने का दम रखता है ना, उसको सपोर्ट चाहिए है। अगर आप ऐसे ओपनर को सपोर्ट नहीं करोगे जो पहली बॉल पे आगे निकल के मारने का दम रखता है। आज मैंने यशस्वी जायसवाल को कोई क्रिटिसाइज किया है? क्यों नहीं किया? और भाई जो बंदा पहली बॉल पे निकलने का मारने का दम रखता है ना, जिसके पिछवाड़े में गूदा है, जो पहली बॉल पे निकलने का मारने का दम रखता है, उसकी दो जीरो क्या, उसकी तीन जीरो भी सपोर्ट करनी पड़ेगी आपको, क्योंकि पांच मैचों में अगर इस तरीके का ओपनर आपको दो मैचों में रन बना के दे देता, ऊपर से मैच खत्म कर देगा वो। आज फिन एलन ने क्या तबाही मचाई है सुबह, देखा है किसी ने? मैं तो भाई पूरी रात से जाग रहा था, सुबह सुबह साढ़े पांच बजे मैंने पाकिस्तान का और उनका मैच लगाया, वो वीडियो भी मैंने डाल रखी है, जिस भाई ने ना देखी हो प्लीज देख लेना उसको भी, स्पेशल वीडियो डाली थी। हाँ मेरी पोरकी जैसे आई थी कूल्हे मटकाती हुई। तो मैं वो फिन एलन ने देखो क्या किया वहां पे, अगर आप देखोगे सेकंड हाईएस्ट जो टोटल है वो शायद तीस इकतीस का है, बाकी कोई नहीं चला। खाल उधेड़ी भाई उस आदमी ने, खाल उधेड़ी है, लिटरली खाल उधेड़ी है उस बंदे ने, इतनी भयंकर पारी खेला है यार वो आदमी फिन एलन। तो यार इस तरीके के ओपनर को सपोर्ट करना चाहिए। लेकिन यार एक चीज की तारीफ है भाई, एक चीज का क्रेडिट जाता है, फुल क्रेडिट जाता है भाई। एक ही लाइव करेंगे, एक ही लाइव करेंगे भाई, दो लाइव नहीं करेंगे भाई, क्योंकि मुझे लग रहा है कि एक लाइव बहुत है, एक ही बार में निपट जाएगी ये, आराम से बात करेंगे, ठीक है। क्योंकि पारी इतनी अच्छी है, क्योंकि मैं नहीं चाहता ये 10 15 20 मिनट के अंदर मैं इस लाइव को खत्म करूं, कोई सेंस नहीं बनता। एक ही लाइव करेंगे भाई तरीके से, तो आराम से अपने अपने मैसेज लेके आ जाओ जितने भी हैं। और ये जो एम्पायर है वीरेंद्र शर्मा, ये पिट के मानेगा किसी से, मैं बता रहा हूं, ये छितेगा भाई, ये पक्का छितेगा। इससे घटिया यार ये सुन बैठा रहता है, ये उन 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 बूढ़े बुजुर्गों की तरह एक्टिंग नहीं करता जो धूप में बैठ के उल्टा अखबार पढ़ के चले जाते हैं, ये वो वाला है। और भाई इसको रहन दिया करो यार, इससे अच्छा तो यार यार इससे अच्छा ना वो लड़की को बुला लो यार, वो जो लेजेंड्स में थी, एक पतली सी लड़की है एम्पायर, उसको बुला लो भाई, वो ज्यादा अच्छी एम्पायरिंग कर लेगी, ये तो छित के मानेगा किसी से। Rohit Sharma का तो पारा हाई हो गया था, और ये तो ये तो शुक्र करो रोहित था, उससे तो आप रिलेट भी नहीं करते कि यार मार मुर ना दे कहीं। अगर कहीं विराट कोहली होता तो अभी तक तो हाथ डाल के चक लेना था, कहीं ना कहीं यहां बिठा लेना था अभी तक तो। इतना घटिया एम्पायर यार भाई, इतना घटिया एम्पायर यार, कमाल करता है यार ये आदमी कतई। लेकिन यार देखो भाई, Afghanistan को एक क्रेडिट जाता है भाई, जिस तरीके से फरीद ने बॉलिंग करी, चार ओवर बीस रन, सिर्फ बीस रन दिए भाई। यार देखो ये मैं तो यकीन नहीं कर पा रहा हूं, एक टीम यार बाईस रन पे चार आउट हो गई है, पांचवां ओवर चल रहा है, पहले दस ओवरों में कितने पचास बावन रन आए हैं, उसके बावजूद भी वो टीम यार दो सौ बारह रन कर गई भाई, दो सौ बारह रन। ये कमाल है यार भाई, ये कमाल है सच में, बहुत बड़ा टोटल कर दिया यार, और चार ही विकेटें गिरी हैं। पार्टनरशिप कितने की हो गई, एक सौ नब्बे रन की पार्टनरशिप हुई है शायद, हाँ एक सौ नब्बे रन की पार्टनरशिप हुई है। अनरियल है यार, अनरियल है भाई, सीरियसली यार। और मुझे रिंकू का स्टाइल इतना पसंद है ना यार भाई, पारी बिल्ड करता है यार, घबराता नहीं है यार। मतलब वो इस तरीके का प्लेयर है कि आसपास में आग लगी हो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, मैं फोकस हूं, मुझे मालूम है मुझे क्या करना है, इस तरीके का करेक्टर है वो। आप ये देखो फरीद ने चार ओवरों में बीस रन दिए सिर्फ, तो बाकी के सोलह ओवरों में कितने पिल गए? आ, इसमें से बीस निकाल दो, वन नाइंटी फाइव, दो सौ बारह है ना हमारा, हाँ वन नाइंटी फाइव, सोलह ओवरों में वन नाइंटी फाइव। और यहां से भी अगर आप देखो तो इसमें से अट्ठाईस रन और निकाल दो, क्योंकि जो अहमद अहमद था, काश अहमद, कैश अहमद, उसने अट्ठाईस रन दिए हैं, तो वन नाइंटी टू में से अट्ठाईस और घटा दो, तो भाई साहब ये बच गए वन सिक्सटी फोर। वन सिक्सटी फोर run आए हैं कितने, बारह ओवरों में।
बाकी के जो बारह ओवर डाले हैं ना, बाकी तीन बॉलरों ने, तीन से चार बॉलरों ने, उसमें 164 रन आए। लिटरली तबाही है भाई साहब, ये तबाही। अगर आप इस तरीके से इसको ब्रेक डाउन करके देखोगे ना, ये सच में तबाही थी यार भाई, तबाही थी। बाकी यार क्या बोलूं यार, मतलब ऐसी पारी खेल गया यार आज बंदा यार, बेस्ट है यार भाई, बेस्ट। मैंने देखो, मुझे रोहित शर्मा के मैंने चार के चार शतक मुझको याद नहीं है किस सिचुएशन में आए थे, किस तरीके से आए थे, क्योंकि मैंने उस तरीके से रोहित का करियर उतना उतना मतलब मेरे को याद नहीं आ रहा है कि क्या सिचुएशन थी क्या नहीं। लेकिन मैं ये बोल सकता हूं कि जिस जिस लेवल पे ये शतक आया है ना, मेरे ख्याल से ये बेस्ट शतक है, मेरे ख्याल से ये बेस्ट शतक है भाई। क्या आप लोग मानते हैं कि ये रोहित शर्मा का वन ऑफ द बेस्ट नहीं बोल रहा हूं मैं, मैं टी ट्वेंटी का इसको टॉप ऑफ द टेबल रख रहा हूं इस शतक को, इसलिए नहीं रख रहा हूं कि उसने आज अपना individual highest run highest total किया है, इंडिविजुअल हाईएस्ट तो किया ही है, लेकिन अगर वो 114 15 भी होता, 16 भी होता, 118 से ऊपर ना भी होता, तो भी मुझे लगता है ये टॉप ऑफ द टेबल ही है ये शतक, उसका नंबर वन शतक है भाई आज वाला। सिचुएशन देखो, हालत देखो, ये मेरे ख्याल से तो नंबर वन शतक है भाई मेरे ख्याल से। चलिए जी, अब मैसेजेस पढ़ेंगे भाई सब लोगों के। जितने भी भाई लोग हैं जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज सब्सक्राइब करके Telegram चैनल को ज्वाइन करके, टाइटल हमारा थोड़ा ऊपर नीचे रहता है, वो लाइव खत्म होने के बाद हम चेंज कर देंगे, ठीक है। चलिए जी, अब आ जाओ भाई लोगों आगे। अब मैं मैसेजेस पढ़ना चालू करता हूं। विराट कोहली के लिए थोड़ा अफसोस हो रहा है क्योंकि विराट कोहली उस तरीके से आउट हुआ है। पिछले मैच में विराट कोहली ने रन बनाए, वो भी विराट कोहली की तरह नहीं बनाए थे। आज विराट कोहली आउट हुआ है, वो भी विराट कोहली की तरह आउट नहीं हुआ है पहली बॉल पे। आज विराट कोहली ने जो पहली बॉल खेली वो भी विराट कोहली की तरह नहीं खेली है। तो ये समझ में नहीं आया है भाई। आ, कप्तानी कौन कर रहा है यार अभी? कप्तानी कौन कर रहा है? विराट कर रहा है क्या? रोहित तो बाहर बैठा हुआ है। चलो अभी आ जाएगा मेरे ख्याल से, थोड़ा लग तो रहा है कि अंदर आ जाएगा थोड़ी देर में। हाँ बाकी आ, नहीं नहीं ये ये टोटल बहुत ज्यादा हो गया है, ये टोटल बहुत ज्यादा हो गया है। शायद चिन्ना स्वामी को देखते हुए चेंज हो सकता था, 150-60 रन शायद चेंज हो जाए, लेकिन जो तबाही मचाई है ना बाद में, चौदह बॉल में चौसठ रन यार, आखिरी की चौदह बॉलों में चौसठ रन, आखिरी ओवर में छत्तीस रन यार भाई। चलो जी मैसेज चालू कर रहा हूं भाई लोगों, अब आ जाओ जरा अपने अपने मैसेज लेके। हमारे साथ कितने भाई लोग हैं? चौदह हजार। वाह वाह वाह, क्या संजोग बना हुआ है। साढ़े तीन लाख सब्सक्राइबर पूरे करके जाएंगे भाई, प्लस करके जाएंगे भाई साढ़े तीन लाख में दो चार पांच सब्सक्राइबर। ये बस मेरी इच्छा है। कल मैंने बोला था और मैंने पिछले मैच के बाद बोला था घर होगा रोहित शर्मा का, तबाही घर होगा विराट कोहली का। दोबारा बोलता हूं, कट। मैंने पिछले मैच के बाद बोला था कि तीसरे मैच में घर होगा विराट कोहली का, तबाही होगी किसकी? रोहित शर्मा की। तबाही रोहित शर्मा करेगा। हालांकि मैं खुद बहुत ज्यादा प्रेशर में था, मैंने कहा यार रोहित शर्मा पता नहीं प्रेशर में है कि नहीं है, मैं ज्यादा प्रेशर में हूं कि यार भाई पता नहीं एक और जीरो ना आ जाए कहीं। और देखो खाता भी मतलब यार छठी सातवीं बॉल पे खाता खुलता है, ठीक है, पहली आठ नौ बॉल में, दस बॉल में, ग्यारह बॉल में जाके एक ही बाउंड्री लगती है। वो पहली बाउंड्री थी, वो लेग बाई नहीं थी पहली बाउंड्री, वो उसने ठर्रे ने लेग बाई दे दिया वीरेंद्र शर्मा ने। तो मैं सच कह रहा हूं ये पिट के जाएगा किसी से, ये एम्पायर, ये घटिया एम्पायर है, इसको मत बुलाया करो यार। हाँ, इसके बगैर ही कर लिया करो जिसको जो करना है। शुभ सेवन गेमिंग कह रहे हैं किसी अच्छी टीम को बुलाते खेलते Afghanistan को थ्री जीरो करने में कोई मजा नहीं आता है। यार तुम लोग ना कभी खुश नहीं हो पाओगे शुभ, तुम ना रेगुलर हो। मैं ऐसे लोगों को ही बोलता हूं, दिवाली वाले दिन दिवाली नहीं मनाएंगे, उस दिन होली के फायदे बता रहे होगे तुम लोग। होली वाले दिन होली नहीं एंजॉय करोगे, उस दिन दिवाली के फायदे बता के जाओगे। चौदह अगस्त को चौदह अगस्त की बात नहीं करोगे, उस दिन छब्बीस जनवरी की बात करके चले जाओगे। तुम लोग ना तुम्हारे अलग ही, तुम्हारे अलग ही चावल पकते रहते हैं भाई। तुम वो हो जो घर में बना है वो नहीं खाओगे, जीएनडी जैसा मुंह लेके बैठे रहोगे, मैं तो नहीं काटा, ये मुझे तो बदबू आ रही है, कहूं नहीं मारेगा कोई घर वाला। अरे तुम राजी नहीं हो सकते। तुम किस चीज में राजी थे कि यहां इंडिया 120 पे ऑल आउट हो जाए, 120 पे ऑल आउट हो जाए इंडिया, तुम खुश थे फिर? और अगर इंडिया हार जाए तो फिर तुम खुश थे? तुम उस, उ, तुम उस बल में भी खुश नहीं हो पाओगे बेटा। क्या हो गया तेरे को? रेगुलर सब्सक्राइबर है, कोई अनजाना होता, आ, आया गया होता तो अभी तक तो ले लेता मैं गोडे नीचे। मैं कोई मजा नहीं है ऐसा कम यार, कोई मजा भी नहीं है। और सबसे पहली सुपर चैट भी तू ही कर रहा है। अगर तेरे को मजा नहीं आ रहा तो मत आना भाई। देखो सुनो भाई, जिस भी बंदे को, जिस भी बंदे को छोटी टीमों के खिलाफ मजा नहीं आता वो कृपा करके इंडिया का मैच ना देखें, लेकिन हम तो देखेंगे। जहां पे इंडिया जाएगी खेलेगी हम तो देखेंगे भाई। तुम ना देखो यार, तुमको कौन बुला रहा है यार कि तुम देखो, यूं ही लगे रहते हो कुछ ना कुछ करने। ऐसा कमबैक दो डक के बाद रोहित ही करे और संजू खुद का करियर खराब कर रहा है। नहीं नहीं, तेरी पहली बात ही घटिया है ना, उसके बाद जो मर्जी बोलता रहे कि नहीं नहीं Afghanistan को थ्री जीरो। ये वही Afghanistan है जिसने वर्ल्ड कप में इंग्लैंड को पेला है, ये वही Afghanistan है जिसने पाकिस्तान को भी पेला है, और वो वही पाकिस्तान थी जिससे हम दो हज़ार इक्कीस में हार गए थे दो कौड़ी की टीम से।
तो जीत जीत होती भाई, क्या बात कर रहे हो यार। हमारे लड़के कोई ऐसा थोड़ी ना है कि नेपाल को पकड़ पकड़ के उन्हीं के खिलाफ चलते हैं, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ नहीं चलते। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी रोहित के अच्छे रिकॉर्ड्स हैं। साहिल अग्रवाल कह रहा है जहां वड़ा पाव के नारे लगे थे वहां अब हिटमैन का हिटमैन का जलवा है। हाँ क्या बात है, हाँ यहां लगे थे एक बारी, लगे थे लगे थे, और गलत बात है ये। ओम मित्तल कह रहा है भैया बोबजी से नहीं हो पा रहा है, पर बड़ा सवाल है कि क्या बोबजी करना भी चाहता है। ये बहुत बड़ा तुमने सवाल उठा दिया है। वो ये तो कह दिया बोबजी कर लेगा, बोबजी कर लेगा, अरे बोबजी करना चाहता है कि नहीं, कोई ये तो पूछ लो जाके। भाई देखो मैं एक बात बता रहा हूं, आज जो ये रोहित शर्मा की पारी थी ना, ये पारी एक टेम्पलेट है हर उस यंगस्टर के लिए जो ये कहता है ना या ये सोचता है अरे यार दो तीन आउट हो गए, तीन चार आउट हो गए, अरे यार नहीं भाई मैं तो अंदर से सोच के आया था, मैं तो आगे निकल निकल के मारूंगा। ये टेम्पलेट है पारी, ये वाली नहीं, ये वाली पारी, ये वाली पारी टेम्पलेट है कि भाई इसको इसको देखो, समझो, सीखो कैसे पारी बनाई जाती है। यहां रोहित शर्मा को क्योंकि कोई इरादा थोड़ी ना था शतक का। रोहित शर्मा का एक ही इरादा था, यार मैं साठ सत्तर तक जाऊंगा तो टीम का टोटल 140-50 तक शायद ले जाऊं, 200 प्लस के बारे में कोई सोच रहा था, सवाल ही नहीं पैदा होता। कमाल है यार भाई। ओरिजिनल रोहित शर्मा कह रहा है क्यों हिला डाला ना, हिलाया तो उन लोगों को है जो लोग पकड़ के बैठे थे इतने दिनों से, उनका काट दिया है। Vikrant Kumar Indian army, thank you bro, लिखा कुछ नहीं आपने। शुभ फिर आ गया, अंबानी से रोहित की इनिंग देखी नहीं गई। और यार तेरा घटिया मैसेज है यार वो पहले वाला, तू उस मैसेज को ठीक कर अपना। मैं मैं इंटरेस्ट, मेरा ना इंटरेस्ट ही चला जाता है जब आदमी दो कौड़ी की बात करता है ना, वो कितना ही परमानेंट आदमी हो, हाँ तर्क के साथ बात करे ना तो मजा आता है। तूने इतनी नीच बात करी है ना, वो पहली जो पहली सुपर चैट में जो तूने पहला मैसेज लिखा है कि हाँ छोटी टीम को थ्री जीरो करके क्या होगा, तो एक काम करो ना बेशर्मो, इन छोटी टीमों के खिलाफ तुम क्लीन स्वीप कर लो ना, हार जाओ तुम, फिर मैं देखूंगा तू सपोर्ट करेगा कि नहीं करेगा। इनके खिलाफ जीत जाओ तो तकलीफ, और गलती से कहीं बाईस पे चार हो जाओ तो औकात दिख जाती है। जाके कमेंट पढ़, कैसे कैसे लोगों के कमेंट आ रखे हैं। बाईस पे चार के बाद औकात दिखा दी थी सबने। मेरे को तो पाकिस्तान वाली वीडियो के नीचे कमेंट आने लग जाते हैं, भाई तेरी वजह से हुआ है ये, तूने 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 करवाया भाई, तू दूसरों का मजाक उड़ाता है, देख हम बाईस पे चार हो गए। ओ बेगैर तो ओ ओ ओ, ओ तुम्हें क्या बोलूं यार, मैं क्या बोलूं तुमको। अच्छा है यूट्यूब पे फीचर नहीं है एक दूसरे को यूं पकड़ के खींचने का, नहीं तो खींच लेता एक दो को तो।
यूजर, यूजर्स जेफ भैया 2019 के बाद ये वाला रोहित दिखा टी ट्वेंटी में, पुरानी याद आ गई। कोहली को अपना वाला ही खेलना चाहिए, जैसा रोहित आज खेला वीके ऐसा ही खेलता है। ये जो आज पारी थी ना, ये विराट कोहली के टेस्ट वाली पारी है जो रोहित खेली, जो रोहित ने खेली है। मेरे को ऐसा लग रहा था रोहित शर्मा कहीं विराट कोहली की तरफ बॉल ऊपर खड़ी करके आउट ना हो जाए स्टार्टिंग में, क्योंकि कुछ भी रोहित शर्मा के फेवर में जा नहीं रहा था। एक तो वो दो जीरो चल रही थी दिमाग में, और मैंने एक चीज बोली थी ये सीरीज शुरू होने से पहले कि यार रोहित शर्मा ना एक पारी तो ऐसी खेलेगा इस सीरीज में जिससे उसको, जिससे लोगों को ये लगेगा कि भाई, भाई आ गया, आ गया भाई, लड़का छा गया, जा गया। अब आप एक बात बताओ, मैं अभी भी कह रहा हूं, शायद एग्री करोगे सब लोग इस बात से, विराट कोहली की तो टी ट्वेंटी में कोई जगह को लेके इशू ही नहीं है, कोई सवाल ही नहीं था। सवाल अगर कोई उठा रहा था तो वो रोहित शर्मा पे उठा रहे थे। अब आप एक बात देखो, आज रोहित शर्मा ने शतक लगाया, एक अनरियल सिचुएशन, मतलब डिफिकल्ट सिचुएशन से निकल के शतक लगाया भाई इस बंदे ने। अब इस पारी का इंप्रेशन वर्ल्ड कप का जिस दिन स्क्वाड अनाउंस होगा ना, या जिस दिन टीम सेलेक्ट हो रही होगी, इस पारी का इंप्रेशन उस दिन तक रहेगा। भले ही उसकी आईपीएल में तीन चार पारियां खराब हो जाएं, कोई दिक्कत नहीं, टेस्ट सीरीज है बीच में, उसका तो चलो कोई टी ट्वेंटी से लेना देना नहीं है, लेकिन आज ये जो जाते जाते इंप्रेशन रहेगा ना, ये बहुत जरूरी था। विराट कोहली दो मैचों में दो जीरो कर लेता, उसको तब भी कोई फर्क नहीं था, वो तब भी सेलेक्ट हो रहा था, क्योंकि विराट कोहली की भाई वहां जरूरत है, और विराट कोहली को कोई जज कर भी नहीं रहा था। रोहित शर्मा को तो लोग जज कर रहे थे ना कि यार इक्कीस में फेल, बाईस में फेल, ये फेल, वो फेल, करी कुछ नहीं रहा, ये है वो है, बोझ बोल रहे थे। मेरे को तो बहुत मैसेज आए मैं पर्सनली। अब एक एक को जाके क्या जवाब देना है, बेगैरत लोगन छोड़ो पर। शर्मिष्ठा मुखर्जी, भाई कल तो पोरकी, पोरकियों की कमा-, कया-, कयामत की दिन था। आ, ईरान वालों ने रात में और न्यूजीलैंड वालों ने सुबह इनको पीट दिया। सही बात है, मैं जब वीडियो बना रहा था ना सुबह, वो चीज मुझे याद थी ईरान वाली वो, लेकिन मैं भूल गया फिर, क्योंकि मैं बड़ा नींद में था सुबह सुबह। मैंने कहा यार वीडियो बना देते हैं बढ़िया सी, भाई लोगों को वीडियो मिल जाएगी, मैं सो, सो जाऊंगा, फिर इंडिया वाले मैच के लिए मैंने कहा प्रिपेयर रहूंगा। क्योंकि मुझे एक चीज थी, एक चीज लग रही थी कि आज जो मैच है अपना इंडिया वाला शाम को, यार इसमें ना कुछ ना कुछ तो एक अलग चीज मिलेगी। इंडिया पहले बैटिंग करेगी शायद और कुछ ना कुछ अलग होगा, ऐसी उम्मीद थी। बट इतना कुछ होगा, इतना बुरे तरीके से गिर के उठेंगे, ये नहीं सोचा था। और ये बिल्कुल बात ठीक है। अरे ये भिखमंगा देश है पाकिस्तान, इनको कोई ऊपर से ठोक जाता है, कोई नीचे से बजा जाता है, तो इनका यही है भाई। रात को ईरान, ईरान मार के भाग गया, सुबह सुबह, अ, फिन एलन ने मार ली। वाह वाह वाह, स्पेशल वीडियो डली हुई है, देखो जाके।
ओरिजिनल Rohit Sharma कह रहा बोला था सेंचुरी आएगी, लो आ गई, अब तो सब खुश हैं। बिल्कुल सही बात है भाई। ऋषित टोटेजा, Rohit Sharma दो मैचेज में zero but still second highest run getter of the tournament. Shivam Dube 122 run, Rohit Sharma 121 run, क्या बात है, बहुत बढ़िया। हाँ बस एक बाउंड्री से चूक गया है भाई। नहीं नहीं, शिवम दुबे ने बहुत ब्रिलियंट बैटिंग करी है यार, कमाल की बैटिंग करी है उसने। देखो इसीलिए मैंने कहा था कि भाई आप जो मर्जी करो, विराट कोहली भाई जो मर्जी करो मेरे भाई, आपको आपको तीनों मैच में अवेलेबल रहना था। अगर आप थोड़ा सा भी अगर लाइटली लेते हो ना किसी चीज को, ये मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, थोड़ा सा भी अगर आप लाइटली लेते हो ना किसी चीज को, वो जो काम है ना, वो जो तुम्हारा वर्क है, वो तुमको भी फिर लाइटली लेना चालू कर देता है। ये मैं मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं तुमको। मैंने बहुत बड़े बड़े लोगों को बर्बाद होते हुए देखा है, बहुत टैलेंटेड लोगों को बर्बाद होते हुए देखा है। मैं ये नहीं कह रहा विराट कोहली ने एक मैच में छुट्टी ले ली तो बस वो बर्बाद हो जाएगा। मैं ये कह रहा हूं काम आपको सीरियसली नहीं लेता, पहले धीरे धीरे सीरियसली नहीं लेता, फिर फिर वो भी ये कहता है यार ठीक है ये ऐसा करता है तो ठीक है, फिर बर्बाद कर देता आखिरी में जाके। तीनों मैच में अवेलेबल होने का फायदा यह था, एक मैच खराब होता, एक में एवरेज परफॉर्मेंस आती और एक में बड़ी पारी आती। अब विराट कोहली के लिए तो ये सीरीज बिल्कुल खराब है ना, खेला नहीं खेला एक ही बराबर रह गया। तो यही चीज मैं कह रहा था, नहीं करना चाहिए था छुट्टी, नहीं होनी चाहिए थी, बट क्या करें यार भाई, अब समझ से बाहर हो जाती हैं कई बार चीजें। अलोन जीरो जीरो सेवन कह रहे हैं यार ये इकट्ठा मत लिखा करो मैसेज, मैंने बहुत बार बोला स्पेस दिया करो। अननोन यूजर thank you भाई। कॉनर कॉनर कह रहा है भाई आज हिटमैन की सेंचुरी देख के सच में बहुत ज्यादा सुकून मिला और रिंकू ने आज फिर पूरा प्रूफ किया कि वो कितना ज्यादा रिलायबल है। रिंकू ने कमाई करी है भाई, रिंकू ने मेहनत से ये जगह कमाई है। जो भरोसा, देखो सबसे बड़ा होता है भरोसा। महेंद्र सिंह धोनी जब बैट पकड़ के खड़ा रहता था ग्राउंड पे, युवराज सिंह सुरेश रैना जब खड़े रहते थे ना, या विराट कोहली आज की डेट में जब खड़ा रहता है, सिचुएशन जैसी मर्जी हो, तो इनके ऊपर एक भरोसा रहता है कि यार जो मर्जी कर लो, ये ये जब तक हैं तो ये मैच को निकाल देंगे, ये ले आएंगे भाई, जितवा देंगे मैच को। तो यही चीज होती है यार। उस रिंकू ने इतना जल्दी भरोसा कमाया है। अभी रिंकू खेला ही क्या है यार, कितने मैच खेला है यार, अभी पंद्रह टी ट्वेंटी खेला है। यहां तीस तीस मैच खेल के प्लेयर, यहां तीस तीस मैच खेल के लोगों को यहां मेंटल फटीकी हो गई है, तीस तीस मैच खेल के। तो इस चीज को समझो तुम यार, ये बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं मैं। पंद्रह मैच खेले हैं, एक सौ छिहत्तर का स्ट्राइक रेट है। आज थोड़ा स्ट्राइक रेट नीचे आ गया, भाई का करियर स्ट्राइक रेट वैसे एक सौ अस्सी का था, लेकिन आज थोड़ा सा डाउन आ गया है, पर चलो कोई बात नहीं, होता रहता है ये। भाई लोगों एक लाइव करना है, दो लाइव करने हैं।
बता दो, एक लाइव करें, दो लाइव करें? सवा नौ बज रहे हैं, साढ़े नौ बजने वाले हैं, जल्दी बताओ जल्दी। दस हजार लोग अपने साथ हैं, एक लाइव करें, दो लाइव करें? भाई लोगों जितने नए लोग हैं, मैं बार बार बताता रहता हूं, टाइटल का थोड़ा इशू रहता है, वो कई बार अप्रूवल में दिक्कत होती है, कुछ हो जाता है प्रॉब्लम, तो उसको आप इग्नोर करना। लाइव खत्म करने के बाद टाइटल चेंज कर दूंगा भाई, ठीक है। हाँ, ये मत सोचना कि भांग के पकौड़े खा के आ, ये टाइटल रख के आया हुआ, ये मत सोचना। आ, दो करो, दो करो, दो करो, दो करो, दो करो, एक करो, एक करो। यार ये तो बहुत ही मिक्स्ड जवाब आ रहे हैं। अबे एक ही करते हैं ना इस इस यार, अभी यार कम ऑन यार, Afghanistan की बैटिंग पे भी दो करेंगे, जीत ही ना जाए कहीं Afghanistan, इतना लाइटली मत लो Afghanistan को भाई साहब। एक ही करेंगे यार, एक ही करेंगे भाई, भाई एक ही करेंगे, अपना टाइम है ये, ये अपना टाइम है। साढ़े नौ बजे का लाइव अपना टाइम है, अभी चौंतीस मिनट का लाइव हुआ है, एक ही करते हैं भाई, एक करते हैं भाई, एक वाले आ जाओ यार, चलो आओ, एक ही करते हैं यार, एक ही ज्यादा सही रहेगा मेरे हिसाब से। अभी ट्विटर पे भी चलते हैं थोड़ी देर में, ठीक है, ट्विटर पे भी चलते हैं, देखते हैं वहां पे क्या क्या आ रहा है, स्टैट्स वगैरह आए होंगे बहुत अच्छे अच्छे, वैसे तो मैंने बता दिए हैं नॉर्मली आप लोगों को। आ, कमल श्रेष्ठा, अरे पा, पाजी कित्थे पाजी, आजकल गायब हो तुसी, कित्थे पाजी? पाजी रोहित खेला तो सबका मुंह बंद हो गया, रिंकू दी ग्रेट। भाई यार इमोशनल कर दिया Rohit Sharma ने यार, भाई यार कसम से यार भाई, मेरे ख्याल से इतनी गालियां रोहित को पड़ी हैं, इतनी मेरे को पड़ी हैं, लेकिन प्राउड है भाई, सही आदमी के साथ खड़ा था मैं। आज Rohit Sharma ने मेरा भी भाई यार मतलब आ, क्या बोलते हैं उसको, मेरी भी लाज रखी है Rohit Sharma ने आज, आज सीरियसली। भाई मैसेज आने दो, मैसेज आने दो, अब अब मैसेज आने दो मेरी जान, मैसेज आने दो, मैसेज आने दो। एक दो हो गया भाई, एक दो हो गया, एक ही लाइव करेंगे यार, साथ में देख लेते हैं। अच्छा सा इंट्रो बना रखा है, कितना बढ़िया इंट्रो बना रखा है, दोबारा कौन आएगा इंट्रो बना के। एक ही लाइव कर लेते हैं अपना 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 यार। वैसे भी मैं जब इंडिया की पहले बैटिंग होती है टी ट्वेंटी में, मैं एक ही लाइव करता हूं। अगर इंडिया पहले बॉलिंग कर रहा होता फिर मैं बाद में आता हूं, फिर मिड इनिंग में नहीं आता। हाँ भाई कमल भाई ये बात बिल्कुल सही बोली है, सबके मुंह बंद हो गए भाई, कंप्लीटली शट डाउन। रौनक भाई कह रहा भैया डायरी निकालो और टीम बी में रिंकू को ऐड करो, शीट में पहला नाम होना चाहिए इस प्लेयर का। लाइव देखने जाना चाहता था, डैड ने मना कर दिया। आज वाली पारी अगर किसी ने बाईस रनों पे चार विकेटें डाउन होने के बाद अगर मैच नहीं देखा, ये सोच लिया कि ये तो खत्म है, तो भाई बहुत गलत हो जाएगा। हमने टीम ए बनाई थी और टीम बी बनाई थी। उस टीम ए में और टीम बी में, एक्चुअली टीम बी में हमने Rohit, Jaiswal, Virat, KL Rahul wicket keeper, Sky, Hardik, Jadeja, Bishnoi, Arshdeep, Bumrah, Siraj ये रखा हुआ है, लेकिन उसमें हमने रिंकू को नहीं रखा हुआ। अब दिक्कत वही आ रही है कि रिंकू को किस तरीके से रखें। सिराज, बुमराह, अर्शदीप, बिश्नोई, एक दो तीन चार, ये बॉलिंग हो रही है। अब वहां हार्दिक चाहिए है भाई, मैं तो जडेजा की जगह पे बिश्नोई रख दूंगा भाई, मैं तो जडेजा की जगह पे बिश्नोई रख दूंगा भाई। जडेजा टी ट्वेंटी इतने टाइम से खेल नहीं रहा है, जो खेल रहा है तो कुछ कर भी नहीं रहा है, ठीक है। मैं हार्दिक, बिश्नोई, दो तीन चार पांच, मैं पांच बॉलिंग ऑप्शन के साथ चला जाऊंगा, ठीक है। मैं थोड़ा बहुत भाई विराट कोहली से बॉल डलवा लूंगा, मैं दो ओवर विराट से निकलवा लूंगा, मैं एक ओवर मैं एक ओवर जायसवाल से निकलवा लूंगा, मैं रोहित शर्मा से एक ओवर निकलवा लूंगा, लेकिन मैं रिंकू को नहीं छोड़ सकता। रिंकू को ग्यारह से छोड़ने का मतलब है अपने पैरों पे कुल्हाड़ी दे मारनी, सीधी सी बात है। अभिराज कह रहे हैं क्या एक समय सूर्या की कमी खली क्वेश्चन मार्क। सूर्या की कमी, क्या बात कर रहे हो यार? और क्या कोई सूर्या का रिप्लेसमेंट है? Sorry to say but if he is unfit भाई Surya underrated best fielder question mark, rare catches drop two और three, fielding effort always on top. Surya Kumar Yadav के बारे में मैं हमेशा एक बात बोलता हूं, वो टी ट्वेंटी का बादशाह प्लेयर है, टी ट्वेंटी का बादशाह प्लेयर है वो, बादशाह। ये देख लो भाई, हमने अपनी टीम में स्काई के ऊपर कोई कटिंग नहीं कर रखी है, सीधा नाम लिखा हुआ है स्काई का। स्काई के बगैर देखो कमी खलने की बात नहीं होती है, कमी तो यार पहले मैच में विराट नहीं था तब भी जीत गए थे। सवाल जीत का नहीं है, सवाल है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैचों में किस तरीके से आप खड़े रहोगे, सवाल उस चीज का है मेरे भाई। साढ़े तीन लाख सब्सक्राइबर से सिर्फ हम कितने 900 सब्सक्राइबर दूर हैं, सिर्फ 900। खींच के रख दो मीटर भाई। और जितने भी नए लोग हैं वेलकम, पुराने भाइयों का वेलकम। आ रहा हूं भाई, ढाई घंटे का लाइव करेंगे आराम से, तीन का भी हो सकता है, आराम से मैसेज पढ़ेंगे भाइयों के, ठीक है। और बिल्कुल बात ठीक कही है भाई, देखो अगर तो वो फिट है, और और सूर्य कुमार यादव अनफिट होता नहीं है ज्यादा, ये भी एक अच्छी चीज है, अनफिट होता नहीं है। और मस्त मोला आदमी है, माहौल जमा के रखता है सूर्या, दिल का साफ है, हरामी नहीं है वो, दिल का साफ है, हरामी प्लेयर नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है। साथ में कैचेज वैचेज भी बहुत ही रेयर ड्रॉप करता है, ये बिल्कुल बात ठीक है, और हमेशा हमेशा इन्वॉल्व रहता है, ये बहुत अच्छी बात है। और दूसरा उस या देखो सूर्या ने इस फॉर्मेट को इतना आसान बना रखा है कि यार क्या है, ऐसे ऐसे तो करना है, लेकिन ऐसा है नहीं ना। मैं सूर्या को देखता हूं, मुझे लगता है यार क्रिकेटर तो बनना बहुत ही आसान है, क्या करना, चिंगम चबा के यूं करना है। नहीं भाई, बाबर को देखो फटके हाथ में आ जाती है, ऐसा लगता है दुनिया का सबसे मुश्किल काम यही है।
अखिल कह रहे हैं भाई अभी स्टेडियम में हूं, ओ भाई साहब आपके लाइव का नोटिफिकेशन आ गया, मेरे पास शब्द नहीं है, मैंने आज सब देख लिया, बस आपको बाद में सुनाऊंगा। माहौल जम गया यहां भाई, रोहित आज हार्ट विनर है। यार तुमने पारी देखी है, ये ये ग्राउंड में देखी है भाई, लकी हैं वो लोग जिन्होंने इतनी बेहतरीन पारी देखी है। कुछ चिरकुट कुछ मंदबुद्धि ही Afghanistan है, तो बेशर्मो अगर तुम एक बाप की औलाद थे तो 22 पे जब चार थे तब ये क्यों कह रहे थे कि हे देखो Afghanistan से भी 22 पे चार हो गए। मैंने तो कुछ नहीं बोला था, मैं तो चुपचाप बैठा था। मैंने एक पोस्ट डाला विराट कोहली के लिए और उस पर जाके देखो क्या लिखा हुआ कि भाई अपने को पुराना विराट चाहिए, नंबर थ्री को सिर्फ रिस्पॉन्सिबल एंकर ही करना है भाई, छोड़ दो लोग क्या कह रहे हैं, छोड़ दो, लोग तो हरामजादे हैं यार, लोगों का क्या है यार, लोगों को तो स्वाद लेने हैं ना यार, लोगों को लॉजिक थोड़ी ना देखना है, लोगों को स्वाद देखने हैं कि हाँ ये चल रहा है ये चल रहा है ठीक है बस, लोगों का नहीं होता यार कुछ भी। कॉन्ग्रेचुलेशन भाई, बहुत जबरदस्त पारी देखी तुमने, और हमने घर पे देखी है भाई, और कहीं तो ऐसे हैं जिन्होंने टीवी पे भी नहीं देखी, बताओ उनका क्या करेंगे? दिक्कत तो उनके साथ है ना, दिक्कत उनके साथ है। एक सेकंड रुके जरा, मैं इधर मोबाइल में चला लेता हूं। क्रिकेट लवर कह रहे हैं ये पारी बहुत इंपॉर्टेंट थी लोगों का मुंह बंद करने के लिए। Rohit Sharma big fan AV भाई, लोगों का मुंह नहीं, लोगों का एक चीज और बंद कर दी है, दो सुराग और थे, हाँ दो दो छेद और थे, वो भी बंद कर दिए हेटर्स के। नाम भी बताऊं कौन कौन से थे? समझदार हो यार तुम, पता तो होगा ही तुमको यार। सब बंद कर दिया, अब मुंह से ही खाएंगे, मुंह से ही वो करेंगे। सोचो उनकी हालत कैसी हो गई है। ऐसे बेगैरत और ऐसे बेशर्म लोग हैं भाई। राधे वशिष्ठ भाई, एवरीथिंग is temporary but चौदह is permanent. ये तो है भाई, चौदह तो परमानेंट रहता है भाई। साहिल अग्रवाल, रोहित टू विराट, घर तेरा सेंचुरी मेरा। अरे मैंने ये डायलॉग मारा था पिछले मैच के बाद मारा था, टेंशन मत लो। अच्छा लोगों ने फिर भी मजाक उड़ाया, लोग तब भी सीरियस नहीं लेते यार भाई यार। One star gaming thank you भाई, लिखा कुछ नहीं है। सुमितव नायक भाई, आज उस्ताद अवेश खान के लिए दो शब्द। भाई मैंने टाइटल में नाम लिख रखा है उस्ताद जी का। हाँ, और उस्ताद जी के बारे में क्या बोलूं मैं, इससे ज्यादा क्या बोलवाना चाहते हो तुम मुझे उस्ताद जी के बारे में? तुम यार मुझे उस्ताद जी के बारे में गलत गलत चीजें बुलवा देते हो, हाँ बाद में भुगतना मुझे पड़ता है। ऐसे मत करा करो यार, तुम तुम सही आदमी नहीं हो। रुको मैं इधर जरा मैच लगा लेता हूं। हाँ मैच भी देखना जरूरी भाई, विकटे विकटे भी लेनी है कि नहीं लेनी? अरे अभी तक कोई भी आउट नहीं हुआ, आउट करो भाई, आउट करो।
गुलशन कुमार, क्या Rohit Sharma का रिवर्स स्वीप वर्ल्ड कप में दिख सकता है क्या? वर्ल्ड कप में दिख सकता है क्या? यार रिक्वायरमेंट होती है ना यार, रिक्वायरमेंट होती है ना। अगर रिक्वायरमेंट तो ठीक, ऐसा नहीं होता ना कि ग्लेन मैक्सवेल की तरह अंदर से सोच के आओ कि मैं तो, मैं तो मारूंगा चाहे जो मर्जी हो जाए, उसमें बोल्ड भी हो जाता है रिक्वायरमेंट की। और उसने ये तो बता दिया ना कि मैं कर सकता हूं, ये भी है मेरे पास। देखो घर में बंदूक होनी चाहिए, चले ना चले, सामने वाले को थोड़ी ना पता है कि खराब है, अगले की फटी तो पड़ी रहती है कि है भाई इसके पास। एग्जाम्पल समझ रहे हो? एग्जाम्पल पे ध्यान देना, उस पे मत ध्यान देना जो बोला है। साहिल शिरा, राम राम भाई, राम राम भाई। रोहित और रिंकू के लिए दो शब्द, दो शब्द भाई मैं ढाई घंटे का लाइव करने वाला हूं। पहले चौदह मिनट किसी को भी मिस नहीं करना है इस लाइव का, यह मेरी रिक्वेस्ट है सब भाइयों से। कमाल कर दिया यार, कमाल कर दिया, धोती फाड़ के रुमाल कर दिया और वो रुमाल सब में बांट दिया। इतनी बेहतरीन पारी। देखो ये दो तरीके से पारी आती है, एक तो जाते ही पावर प्ले में ठा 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 ठा, तब कितने बनते हैं? तब भी यही बनते हैं दो सौ पांच, दो सौ दस, दो सौ पंद्रह। आज ऐसा नहीं था। आज एक बार तो ये हो गया था यार चल क्या रहा है, हो क्या रहा है, ऐसे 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 किनारे पे खड़े थे कि अगर यहां से एक विकेट और गिरा तो गए। Afghanistan की यहां से जीत पता क्या है, अगर ये 180 रन कर गए, 180 कर गए, भाई जीत है यहां से Afghanistan की अगर 180 रन कर गए तो। और अगर कहीं 200 टच कर गए तो भाई ये फिर बहुत अच्छा मैच हो जाएगा। और मुझे लगता है उनको हारने के बावजूद भी एप्रिसिएशन मिलनी चाहिए उनको, Afghanistan को, ऐसा मुझे लगता है। Arjun Pandey, T twenty world cup से पहले लास्ट टी ट्वेंटी था, उसमें रोहित सौ मार दिया, अब ड्रॉप करके दिखाओ। अरे मैं यही तो चाहता था, यही तो हम चाहते थे, और यही तो वो लोग नहीं चाहते थे ना। आप एक बात देखो जरा, देखो जो होता है बहुत अच्छा होता है। पहले दो जीरो आए, लोगों ने जो जो मन में आया Rohit Sharma को वो बोला, अवा तवा ले यहां रोहित, जो वो आया मन में वो बोला। मैं Rohit Sharma को 2021 में 2022 में खुला क्रिटिसाइज कर चुका हूं, क्योंकि उसने काम ऐसा किया था। 2023 के वनडे वर्ल्ड कप में उसने मर्दों वाला गेम खेला। मैं बार बार ये शब्द वर्ड को यूज करता हूं, मर्दों की तरह। मर्दों की तरह खेलना क्या होता है, वो जाके कोई 2023 का वर्ल्ड कप देख लेना, पता लग जाएगा, याद भी होगा, अभी भूले भी नहीं होंगे। तो मैंने बार बार ये चीज बोली थी और यही चीज मैंने बोला यार ये बंदा वहां कर सकता है ना वनडे में, वनडे में टी ट्वेंटी खेल सकता है, टी ट्वेंटी में तो टी ट्वेंटी खेल ही देगा। दो जीरो आए और ये वो, अगर वो आज भी दस बारह पंद्रह पे आउट हो जाता, फेल हो जाता, आधा जनवरी, पूरा फरवरी और भाई पूरा मार्च और आधा अप्रैल Rohit Sharma पे जितने एजेंडे चलते ना, मैं बता भी नहीं सकता तुमको गिनती में। तीन साढ़े तीन महीने जो एजेंडे चलते ना, तुम लोग परेशान हो जाते। अब अगर कोई एजेंडा चलाएगा ना, जाके कमर में कोहनी मारना सीधी, मैं बता रहा हूं, गोडे के नीचे ले लेना अब जाके, क्योंकि अब भी अगर कोई कुछ कहता है ना भाई, समझ लो वो बहुत ही ज्यादा गंदा और जहरीला और कूते का बच्चा है। बस अब इससे ज्यादा मैं और कुछ नहीं कह सकता भाई, इससे ज्यादा मुझे बुलवाना भी मत कि यार भाई नहीं यार, नहीं भाई सच कह रहा हूं मैं, क्योंकि वो फिर बहुत बड़े वाला है, छोटे वाला नहीं है वो। ये चीज मैं आपको बता दूं। बाकी रोहित ने कमाल कर दिया यार भाई। चलो जी आगे बढ़ते हैं। अभी 8.3 में छियासठ रन हो गए हैं। गुरबाज ठीक खेल रहा है और गुरबाज को नोट आउट जाना पड़ेगा अगर ये मैच जीतना है तो, या पास जाना है तो। पास में तो खैर गड़बड़ हो जाएगी, बट गुरबाज को अच्छा खेलना पड़ेगा और अच्छा है मैच वन साइडेड नहीं होना चाहिए। कहां तक पढ़ लिए थे मैसेज? अर्जुन पांडे तक। दीपांश दीपांश मीना, संजू भारतीय क्रिकेट का राहुल गांधी बनकर रहेगा। राहुल गांधी बन चुका है। लोग आ जाते हैं संजू के लिए कुछ बोल दो, अरे क्या टट्टू बोलूं मैं, क्या बोलूं उसके लिए, जो अपने लिए नहीं खड़ा यार, जो अपने लिए नहीं खड़ा होता उसके लिए क्या बोले आदमी। रिंकू ने दो गेम प्ले किए हैं इस मैच में, एक तो एंकरिंग की है उसने और दूसरा फिनिश किया है। ये ये निकम्मा दोनों में से एक नहीं कर सकता था, एंकरिंग ही कर लेता, अरे सौ के स्ट्राइक रेट से खेल लेता, नहीं चले हैं ऊपर गुब्बारा उड़ाने। प्रतीक गुप्ता, कमबैक ऐसा करो कि एजेंडे वालों की फट जाए, रो इंपैक्टफुल शर्मा। बिल्कुल भाई बिल्कुल, नहीं नहीं आज रो इंपैक्ट कहां, आज तो रो मैक्सवेल शर्मा नजर आया भाई, वो रिवर्स भी मारा है, कमाल का शॉट था वो। दो दो तीन बार एक्चुअली वो छक्का मारने से पहले दो तीन बार ट्राई भी कर चुका था, उस टाइम पे लग नहीं रहा था, हालांकि वो सिंगल डबल के लिए देख रहा था उस टाइम पे स्पिनर को, जब स्टार्टिंग में जब स्पिनर लगा। यश याद एडिट लिखा कुछ नहीं भाई, thank you. Om Mittal, Rinku ने 69 बना, बनाए और रोहित ने 69 बॉल खेली हैं। हाँ, ये देखो AB Cricinfo को डेडिकेशन है, ये ये हमें डेडिकेट कर रहे हैं ये लोग। चौदह छक्के लग रहे हैं, 69 कोई बॉल खेल रहा है, कोई 69 रन बना रहा है। हाँ मैंने Rohit Sharma ने कितनी बॉल खेली है मैंने ध्यान नहीं दिया। हाँ 69 बॉल में 121 रन, 175 का स्ट्राइक रेट, भाई साहब क्या कर रहे हो यार। और भाई रिंकू का भी 177 का स्ट्राइक रेट है, 176.9 का स्ट्राइक रेट है। बहुत ही बढ़िया यार, मजा आ गया यार, दिन बन गया भाई।
आज जितनी मेहनत करी है, नींद कम ली है, खैर कम तो नहीं ली, दिन में हो गया है। सुबह सुबह साढ़े पांच बजे उठ के पाकिस्तान को पेल पूल दिया भाई। और आज जो हमारे ही कुछ हरामी थे जिनको जवाब देना जरूरी था, वो दे दिया रोहित ने, अब अच्छे से दे दिया, मतलब पूरा ही दे दिया। अब लेके घूमते रहो अगले तीन चार महीने तक। अब आराम से टेस्ट मैच की तैयारी करेंगे, नहीं आराम से मजा आएगा। अब आ, मनोज भट्टी, सेम ऐसा रितु खेला तो गलत, रोहित खेला तो वाओ। इधर ए बेटी चोद, ध्यान से सुन, ऋतुराज गायकवाड़ ना, उसकी हर मैच में फटी पड़ी रहती है, वो बीस में बाईस करता है हर मैच में। आज तेरा फूफा अकेला खड़ा था, चार आउट हो गए थे, उसको चार आउट से कोई लेना देना नहीं है। उसकी पारी हर मैच में, हर मैच में ऋतुराज गायकवाड़ की पारी अठारह सोलह ओवर खेलेगा तो जस्टिफाई होगी। तेरा फूफा Rohit Sharma के साथ ऐसा ना है बेटा, यकीन नहीं आ रहा अपनी बुआ से पूछ लियो, ठीक है। मैं तोड़ दूंगा आज, बता रहा हूं भाई साहब, Rohit Sharma के बराबर की गालियां खाई है मैंने, मैं तोड़, मैं छेद दूंगा आज, बता रहा हूं, दूर रही हो मेरे से आज, आज तो दूर ही रही हो, कल आ जाइयो बात करने, कल शायद आराम से बात कर लूंगा मैं, आज तो दूर रही हो मेरे से। कहां Rohit Sharma, कहां ऋतुराज गायकवाड़, झांट के बराबर नहीं है अभी वो, हद हो गई यार। उसकी हर मैच में फटी। और चाइना गए थे एशियन गेम्स के लिए, डिबिया जैसे ग्राउंड थे, वहां यशस्वी जायसवाल ने तोड़ ताड़ दिया, और ये लगा हुआ है वहां चौबीस पे पच्चीस करके खड़ा हुआ है। जय हो मेरा ऋतुराज गायकवाड़, मेरा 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 पीले कपड़ों वाला गोटिया। Prem Malviya, Rohit is my favourite player, आज आउट होना ही भूल गया था। <laughs> मुझे ना एक मैसेज आया था Rohit Sharma के फैन का, बहुत ही जबरदस्त, पिछले मैच में, कह रहे भैया हम भी तो डिजर्व करते हैं ना कि रोहित अच्छा खेले, बड़ी पारी खेले। मैंने कहा यार तुम डिजर्व करते हो, मैं मानता हूं, लेकिन हो जाता है यार, तुम अगले की नीयत तो देख लो, आगे बढ़ के शॉट, आगे बढ़ के ऋतुराज खेल ले पहली बॉल पे, मैं उसको सपोर्ट कर लूंगा। नहीं उसको तो बाईस में बीस करने, बीस में बाईस करने, हद हो गई यार।
अथर्वा, न्यू Rohit Sharma प्रेशर से डरता नहीं है, बिल्कुल सही बात है। हिमांशु पांडा, भाई वीके शायद टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की ओपनिंग स्पॉट का सोच रहा है। नंबर तीन अगर किसी टीम का हल्का होगा वो टीम कभी भी डोमिनेट नहीं कर सकती वर्ल्ड क्रिकेट में। अगर नहीं यकीन तो पिछले 10, 12, 15, 20 साल की आप वर्ल्ड क्रिकेट उठा के देख लो, जिसका भी नंबर तीन स्ट्रोंग रहा है, जिसका भी नंबर तीन ईमानदारी वाला रहा है, वो टीम अच्छा करी है। कुछ ऐसे भी हैं जो हरामी घूम रहे हैं मार्केट में, बॉर्डर के इधर उधर दाएं बाएं। हर नंबर तीन किंग नहीं होता है। वो एक डायलॉग बड़ा चलता है ना, हर धोती बांधने वाला गांधी नहीं होता, तो वैसा ही कुछ है भाई साहब। हुसैन के, रोहित ने सबका मुंह बंद कर दिया, अरे वो भी बंद कर दिया, मुझे तो चिंता हो रही है मुंह से कैसे हगेंगे अब। सस्ता पांडु, ए भी भाई गिरधारी की वजह से सौ से सौ से सोलह सौ बना लिए। आ, भाई साहब आज तो अमीर हो गया, आज तो लड़का पनीर खाएगा। ओ भाई मुझे ये गंदी गंदी फीलिंग आ रही है, क्या हो रहा है ये? मैं तो मैच पे ध्यान ही नहीं दे रहा, कौन कौन छित रहा है। अबे Rohit Sharma की सेंचुरी सेलिब्रेट कर ली हो तो आउट भी कर लो यार। Rohit Sharma आउट होना भूल गया, ये आउट करना भूल रहे हैं। दुबे को दो ओवरों में पच्चीस पड़ चुके। दुबे भाई आज तू घाटे में चल रहा है, आज आज कंपनी माइनस में चल रही है। अच्छा भाई सस्ते पांडु ने सौ रुपए से सोलह सौ बना लिए। हाँ सौ से सोलह सौ में याद आया भाई, Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लेना Match Prediction के लिए, और लाइक और सब्सक्राइब रुकने नहीं चाहिए भाई साहब। साढ़े तीन लाख सब्सक्राइबर से मात्र मात्र छह सौ सब्सक्राइबर दूर हैं, सिर्फ सिक्स हंड्रेड सब्सक्राइबर दूर हैं। एक ही बार में दबा दुबू के कर दो जरा इकट्ठे। हाँ आगे तुमने कहा मजा आ गया, दे छक्का दे छक्का। रिंकू, रिंकू तो भाई कमाल है, रिंकू कमाल है भाई, क्या टेम्परामेंट है इस लड़के का, जो भरोसा है ना यार इसके पास कि मैं उन्नीसवें बीसवें ओवर में ना मैं कुछ भी कर जाऊंगा। तुक्का एक बार लगता है भाई, तुक्के की खासियत ये होती है कि वो लगता एक ही बार है, लेकिन जब तुम्हारा भरोसा तुमको खुद को इतना हो जाए ना, फिर ये चौदह बॉलों में चौसठ रन आते हैं, और ये रोज रोज नहीं आते। तुम चाहे यार छत पे बैटिंग कर रहे हो, चौदह में चौसठ वहां पे भी नहीं आते भाई। बहुत ही जबरदस्त। गिल शांत बैठा है, नहीं गिल, गिल पीछे हो चुका है ना। गिल एक ही तरीके से टीम ग्यारह में जगह बनाएगा, मतलब अपनी इलेवन में जगह बनाएगा जब आपका यशस्वी जायसवाल खराब खेलेगा। सिंपल सी कहानी है, यही बात है।
मोहित जैन लिखा कुछ नहीं है भाई। ब्रांड एस एन, मूड खराब ऐसा वीके नहीं चाहिए, नींद नहीं आएगी। कोई बात नहीं, हो जाता है। विराट कोहली रोज रोज ऐसी गलती करता नहीं है, वो एक बार एक ही एक ही एक आध बार ही करता हो ऐसी गलती, वो साल छह महीने में एक ही बार करता है। उसका रोज रोज वाला थोड़ी ना है काम की फिर वो यही कर देगा। वो एक बार कर देता है, फिर वो बहुत लंबे टाइम तक वो चीज रिपीट नहीं करता होता, ये चीज समझ लेना। आयुष सिंह, रितु भी लाइक, मैं हर मैच में ऐसे खेलता हूं। हाँ घंटा, हाँ हर मैच में ऐसे ही खेलता है वो, ऐसे ही स्टार्ट लेता है, बिल्कुल सही बोला है तुमने। संदीप संदीप जाट, एबी भाई, this past two days I was quietly praying to Bhagwan Ram for Hitman century. Finally Ram ji listen and bless Hitman with a hundred. जय श्री राम, जय श्री राम भाई, मजा आ गया, मजा आ गया, तबियत खुश हो गई यार। तो मैं मैं तो कह रहा हूं, मे, मेरी तो खुद लाज रख ली हो भाई Rohit Sharma ने, मेरी तो मेरी तो खुद लाज रखी है। इतना भयंकर, इतना गजब की पारी। देखो अगर Rohit Sharma को स्टार्ट अच्छा मिलता और वो एक ही फ्लो में खेलते हुए निकल जाता तो शायद इतनी खुशी ना होती। सेंचुरी की वैल्यू तब भी होती है, लेकिन जो सिचुएशन बन गई थी ना यार, मैंने तो ये जो इंट्रो मैंने बनाया है ना, आप लोगों ने देखा होगा, ये मैंने सेंचुरी से पहले बना दिया था। मैंने तो सपने में भी नहीं सोचा कि सेंचुरी बन सकती है यहां पे। मतलब कहां से यार सेंचुरी का आप सोच भी नहीं सकते उस सिचुएशन से, लेकिन वहां से सेंचुरी बन गई भाई। माइंड फ्रीक एके, माइंड फ्रीक नहीं, माइंड फ्रीक ही है वो, एके नहीं है। आपने शायद गलती से बोला कि इंडिया का इंडिपेंडेंस डे चौदह अगस्त आता है, इनकी हरकतों की वजह से सब तुम्हें पाकिस्तानी बोलते हैं, शर्मा जी का लोंडा ओपी। अच्छा मैंने चौदह अगस्त बोल दिया, पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त, हाँ हाँ, अच्छा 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 ठीक है। अमित शाह, रिंकू, नहीं नहीं, मुझे बहुत लोग पाकिस्तानी समझते हैं, वो मैं करता हूं ना झांट अली खान टोपा टीवी, हाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं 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 घंटे का वर्ल्ड क्लास बोल रहा हूं, उसको देख देख के भी लोगों को डाउट हो जाता है। भाई ये गुरबाज को कर लो यार आउट उट, भाई विकेट चाहिए है यार, अब अच्छा लगेगा तुमको, दो सौ बारह रन चेंज हो गई, ये तो इंटरेस्टिंग मैच हो रहा है भाई। मैं तो इसलिए एक ही लाइव कर रहा था, मैंने कहा अभी इनको अभी कूट काट के भेज देंगे अभी। अब कुलदीप अपना टैलेंट दिखाएगा, कुलदीप भाई आउट कर ले, आउट जरूरी है भाई यहां पे, ये मजाक नहीं चल रहा है, अब बहुत हो गई लंबी पार्टनरशिप, इससे ज्यादा पार्टनरशिप नहीं झेल पाएंगे हम। अगर हम इतनी खराब सिचुएशन से निकल, ये यार गलत, ये नेगेटिव लाइन है, विकेटें लेने जाना यार, इतना बाहर बॉल क्या कर रहा है, और एम्पायर की तरफ तो देख भी मत, ये तो पता नहीं कहां से उठा के लाए हो इसको तो।
अमित शाह, रिंकू उसकी जगह के लिए सीरियस है अनलाइक अदर्स। ओ उसने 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 भाई एक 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 रोटी की लड़ाई देखी हुई है। उस लड़के ने सौ सौ रुपए के लिए लड़ाइयां देखी हैं अपने घर में। वैल्यू पता है उसको सौ रुपए की क्या होती है, उसको हर चीज की वैल्यू है। तड़फ तड़फ के उसको ये चीजें मिली हैं। और इस तरीके के लड़के ना बहुत सारा पैसा आने के बाद भी इनका दिमाग खराब होता नहीं होता है, तो उसको अपनी जगह की वैल्यू है बिल्कुल। वो वो जितनी वैल्यू करके चलता है, बहुत ही कम लड़के चलते हैं भाई इतनी वैल्यू करके। आउट हो गया? नहीं मेरे पास नहीं हुआ अभी तक, रुक जाओ रुक जाओ, मेरे पास नहीं हुआ, मेरे पास पीछे चल रहा है शायद एक एक बॉल। वो ये घंट ये घटिया ऐप है यार, मैं मैं तो ब्रॉडकास्टरों से ही खुश नहीं हूं, इससे घटिया इंग्लैंड की सीरीज भी जियो पे आ रही है। बताओ एक मिनट में देख लेता हूं। ओ वाह कैच यार भाई यार, किसने पकड़ी है? वाशिंगटन सुंदर ने कैच, बहुत अच्छा कैच पकड़ा यार भाई, बहुत अच्छा कैच पकड़ा। नहीं नहीं यार काफी हो गया मेरा, एक्चुअली तुम लोगों ने देखा मेरा ज्यादा ध्यान नहीं गया मैच पे, मेरा ज्यादा ध्यान नहीं था, मैंने तो अब देखा जब नब्बे इक्यानवे रन बन गए, मैंने तो तब देखा, मैंने कहा यार भाई ये ये ज्यादा हो रहा है, अब विकेट चाहिए यहां पे। और मैंने कहा कुलदीप भाई विकेट ले अब, बढ़िया कैच था यार, बढ़िया कैच था, बढ़िया कैच था। कृष्ण कांत शर्मा भैया विक्रांत खान पे कमेंट करो। हेलो हाँ दल्ले भाई, दल्ले भाई, दल्ले भाई कोई बात नहीं, हाँ नहीं नहीं हाँ नहीं नहीं एक बात बोलनी थी दल्ले भाई, बीसी एमसी बीएचडी के तेरी एम के बी, thank you. इतनी आती है भाई मुझे, जितनी आती थी सारी दे दी। अब कौन आ गया? ओ भाई ये बड़ा ये बड़ा खतरनाक आदमी है गुलबदीन भाई, ये बड़ा खतरनाक आदमी है, बहुत तेज मारता है ये सच में यार, मतलब इतनी इतनी हार्ड हिटिंग करता है ये बंदा, ओए होए होए क्या ही बताएं यार, बहुत बहुत हार्ड हिटिंग करता है भाई ये बंदा। ये टाइमिंग नहीं करता, टाइमिंग टूमिंग का कुछ नहीं लेना देना, ये तो जोर से मारता है, कुल्हाड़ा कुल्हाड़ा चलाता है तगड़े वाला। चलो जी आगे बढ़ते हैं, कहां तक मैसेज पढ़ लिए थे? अक्षय गनात्रा, thank you भाई, लिखा कुछ नहीं तुमने, पारिवारिक शायद सामाजिक दबाव में कुछ लिख नहीं पाए तुम, thank you so much. Harshal Jadhav, Mumbai Indians ने सबसे लेट डाला सेंचुरी पोस्ट। अरे कोई बात नहीं, मत डालने दो उनको, बोलो तुम ना ही डालो, तुम ना ही डालो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, तुम मत डालो।
के एस के क्रिएशन, खाना खाते हुए Rohit Sharma को देख रहा था, सच में सो देखकर आज आंसू आ गए। लास्ट टाइम भी रोहित का वर्ल्ड कप में आउट होने पर रोया था। I am a die hard fan of Rohit Sharma. यार देखो, मैं तो एक चीज में यकीन रखता हूं, जब लोग तुमको गिराने पे लगे हों, बिल्कुल नीच हरकतें कर रहे हों, और तुम्हारा जब सब कुछ दाव पे लगा होता है ना, मैं ये बार बार ज्ञान पेलता हूं क्योंकि मैं इन्हीं चीजों का बना हुआ हूं खुद भी। जब तुम्हारा सब कुछ दाव पे लगा होता है ना बॉस, तब तुम्हारा बेस्ट निकल के आता है। कहने को मानने को तो आज कोई ना मानो, लेकिन Rohit Sharma का एक्चुअल में बहुत कुछ दाव पे लगा हुआ था। नहीं यार ड्रॉप नहीं है यार, ड्रॉप नहीं है यार, कैरी नहीं हो पाया, ड्रॉप नहीं कह सकते, कैरी नहीं हो पाया, एफर्ट अच्छा था। कौन था, कौन है? विराट है। हाँ मेरे को अब बाद में दिखा, नहीं नहीं मुझे नहीं लगता कैरी हुआ, एक बार ही देखते हैं स्लो मोशन में। मुझे लगा एफर्ट अच्छा लगा मुझे, मैंने देखा नहीं फील्डर कौन था, अब दिखा विराट था। नहीं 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 कैरी नहीं हुआ यार, कैरी नहीं हुआ भाई, कैरी नहीं हुआ, अच्छा एफर्ट था। विदाउट फील्डर देखे मैंने बोल दिया, कैरी नहीं हो पाया था, अच्छा एफर्ट था। वो विराट था, पहुंच गया वहां तक, शायद दूसरा एक रिंकू पहुंच सकता था, अदरवाइज तो बहुत मुश्किल होता बाकियों का पहुंचना। प्रोंजल दत्ता, वर्ल्ड कप में फर्स्ट बैटिंग ठीक से करना पड़ेगा, फंस ना जाएं, फंस ना जाएं। अरे पहले विकेट, पहले बैटिंग में थोड़ा इशू रहता है इंडिया को, ये बात बिल्कुल सच है, लेकिन ऐसा नहीं है कि इंडिया को बैटिंग करनी नहीं आती, ये भी सच है। अनिमेश वर्मा, ऋतुराज की बस ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट सेंचुरी बढ़िया थी बस। और भाई देखो, सेंचुरी जब भी आएगी ना किसी की टी ट्वेंटी में, वो बढ़िया ही होती है। मैं बात ये कर रहा हूं, उसकी ऋतुराज गायकवाड़ की पारी, अगर तो वो नंबर तीन का प्लेयर है फिर तो ठीक है, फिर कोई दिक्कत नहीं, फिर तो वो, फिर तो वो उसको बना दो, कोई पदवी दे दो उसको। अगर वो ओपनर है, तुम्हारी रोजी फटी रहती है, मतलब यार तुम्हारी पारी तो हर मैच में तुम ऐसा स्टार्ट लेते हो, हर मैच तुम्हारी पारी जस्टिफाई होगी जब तुम अठारह ओवर खेल लोगे, तो ऐसा तो नहीं चलेगा ना यार। लेजेंड गेमिंग, भाई रोहित ये बत, बताना बता रहा था कि वो अभी भी 35 बॉल में 100 बना सकता है, and and none replacement for him in any format. यार देखो, ये लोग जब रिटायर होंगे ना तभी कोई रिप्लेस करेगा इनको। ये वो वाले प्लेयर तो है नहीं है कि कोई आ गया रिप्लेस हो गया चलो जी चलो जी, ऐसा तो नहीं हो सकता है। Loyal fan boy two K, thank you भाई, लिखा कुछ नहीं है तुमने, thank you. अब इधर से भी मैसेजेस लेना शुरू करते हैं। अब कौन खेल रहा है? इब्राहिम खेल रहा है भाई, उनतालीस में फोर्टी थ्री। ये लड़का मुझे अच्छा लगता है। हाँ देखो, कहते ही छक्का ही मार दिया बेशरम ने।
लिहाज ही नहीं है कोई छोटे बड़े की। अभी अभी तारीफ करी थी, अभी छक्का मार दिया, बताओ भाई साहब, कोई कोई छोटे बड़े की लिहाज नहीं है। कौन है ये? वाशिंगटन सुंदर। यार ड्यू तो आया नहीं है, ड्यू तो अभी तो मतलब वेदर तो ठीक है। Hasmukh gaming after watch Hitman hundred Chhapri take hundred pain killers. नहीं नहीं, छपरी का क्या लेना देना है, छपरी का क्या लेना देना है, छपरी वैसे भी अपनी कप्तानी खराब कर चुका है भाई। सच बात तो यह है, छपरी अपनी कप्तानी खराब कर चुका है। छपरी अब मुझे नहीं लगता इसमें और कप्तान होगा, आ, मतलब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में। हाँ पहले मुझे डाउट था, क्योंकि अगर मान लो अगर रोहित शर्मा यार अगर इस मैच में भी फेल हो जाता तो अब मान अब अब देखो ना क्या एजेंडा चलता। और यहां तो भाई एजेंडे के हिसाब से चलती है ना सारी चीजें। हाँ भाई मैं ट्विटर पे चलता हूं, बिल्कुल ट्विटर पे चलते हैं, देखते हैं क्या क्या चल रहा है, किस किस ने क्या क्या बोला है, क्या क्या खबरें चल रही हैं। ये लो आ जाओ जरा चलते हैं। विक्रांदु की फटी पड़ी है, सबसे पहले विक्रांदु का मैसेज पढ़ते हैं। विक्रांदु की घोंसला क्या लिख रहा है ये, तीन घंटे पहले क्या बकवास मारी है इसने। हालांकि ये मैच तो एक घंटे पहले शुरू हुआ है, मतलब ये खत्म हुआ है। So India were looking at Jitesh Sharma as wicket keeping option for World Cup and then bench him after two games to do to in Sanju Samson in. नहीं ये तो मैं पहले ही कह रहा था। अबे आउट हो गया वो, रिव्यू हो रहा है भाई। अरे यार इसको आउट नहीं करना, ये अपने लिए खेल रहा भाई, अपना लड़का है यार इब्राहिम। इकतालीस में पचास यार, अपना बंदा है यार। पर ठीक है यार पचास हो गया ना, सेट ना हो जाए कहीं। हाँ नहीं नहीं कर दो कर दो, हो गया हो गया। ये करा तो अच्छा है वैसे संजू ने, मैंने पूरा नहीं देखा, जो भी किया उसने अच्छा ही किया है। अरे मार दे माँ, हो गया हो गया हो गया हो गया, काम हो गया हो गया, बहुत बढ़िया भाई बहुत बढ़िया। संजू की नजर उसके बैट पे थी, क्रीज और बैट पे, उसका हाथ कहां जा रहा है उस पे नजर नहीं थी उसकी। चलो जी अब विकेटें गिरती रहनी चाहिए भाई साहब। हाँ मुंबई इंडियंस लिख रही है कुछ, fifth T twenty century most in the world that's hitman Rohit Sharma. बेगैर तो बेशर्मो तुम देखो, हमें तो पता है, हमें मत सिखाओ तुम। रोहित टू एम्पायर, ये कूट कूट देता आज एम्पायर को। अरे Veeru you gave it leg bye. हाँ वो जो स्टार्टिंग में दिया था वो वीरेंद्र शर्मा को कह रहा है वो। Virat Kohli is the standing captain of India. हाँ थोड़ी देर के लिए विराट कोहली ने कप्तानी करी है, वो स्टार्टिंग में मैंने बोला भी था आप लोगों को। आ, और ये विराट कोहली का ये एक यादगार इंटरव्यू आप लोगों को याद होगा। अबे आउट आउट क्यों लिखी जा रहे हो, हो तो गया, चला तो गया वो, बस हो गया, बथेरा हो गया यार। क्या कर रहे हो तुम यार, एक ही चीज को बार बार लिखते रहते हो यार, क्या करते हो यार तुम, मैसेज लिखो यार भाई यार। क्या मतलब तीन आउट हो गए क्या? ए, ए, अच्छा ये वाला गया।
और यार भाई यार ये कोई बढ़िया ऐप पे चलवाओ यार भाई यार। रुको रुको मैं भी करता हूं, रुको जरा। उमर जाई आ रहा है वाशिंगटन सुंदर, और ये बॉल पढ़ के बेहतरीन पहली बॉल पे 18 रन का शॉट मारने की ट्राई करी और ये निपट लिया भाई साहब, बहुत बढ़िया। अच्छा देखो इसका विक्रांदु का स्टैंडर्ड देखो, ये विक्रांदु ना किसी किसी को रिप्लाई करता रहता है। अब मैं इसके जाके देखता हूं कितने फॉलोवर हैं, देखना स्टैंडर्ड देखना विक्रांदु का, विक्रांदु का ना स्टैंडर्ड देखना। ये देखो ये दो दो ढाई ढाई हजार फॉलोअर्स वालों को रिप्लाई देता रहता है। ये ये स्टैंडर्ड है विक्रांदु का, देख लो तुम। ये है भारत के सबसे बड़े तत्तर पत्रकार, स्टैंडर्ड देख लो इनका। अबे तू काहे क्यों है काहे तू बीच में आई जा रहा भाई बिना मतलब के यार। हाँ ये अच्छा है, ये बढ़िया था, नॉट नॉट फिनिश्ड। ये बहुत बड़ी आ, आ, बड़ी पारी है भाई। और अच्छा सर्जरी डन हो चुकी है भाई सूर्य कुमार यादव की, आप लोगों को पता होगा सर्जरी होनी थी भाई की, तो अच्छी बात है यार। अब आईपीएल के कुछ मैचेस मिस कर सकता है स्टार्टिंग के, बट अच्छी बात यह है कि आधे से आधा आईपीएल खेल भी लेगा, आधे से ज्यादा ही खेल लेगा, और फिर वर्ल्ड कप के लिए फिट भी हो जाएगा, तो ये अच्छी बात है। आज बाकी सुबह सुबह यहां पे भी माहौल जम गया था भाई अलग से, जो कूटा है ना, मतलब आज हारिस टेपिए का ना <laughs> ये वाली ये वाले एक्सप्रेशन आ रहे थे, हंसने वाले भी और वो वाले भी। हैट्रिक नहीं, हैट्रिक नहीं है, हैट्रिक नहीं थे भाई, गरीब हैट्रिक नहीं थी, हैट्रिक थी पता नहीं जो भी था। चलो जी आगे बढ़ते हैं। और किसने क्या बोला देख लो, अभी भी अभी भी ट्विटर पे ट्रेंड हो रहा है चोकली। इतने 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 चिरकुट लोग हैं, इतने बेशरम लोग हैं। अब ये कौन कर रहा है? ये Rohit Sharma के कुछ फैंस होंगे जो एक्चुअली ये हर किसी का एक फैन बेस होता है जो कलंक होते हैं। ये हैं दो दो तीन तीन चार चार पांच पांच हजार लोग, ये अपने आप को कहते फैंस हैं, लेकिन ये है नहीं है, ये हैं कलंक। कितने सारे लोग थे जो रोहित और विराट को इकट्ठे बैटिंग करना चाहते थे ना, देखना चाहते थे। वो अलग बात है विराट आउट हो गया भाई, पहले दो मैचों में Rohit Sharma भी आउट हुआ है जीरो पे, यही तो बात बोल रहा हूं मैं पिछले इतने दिनों से। बड़े अजीब लोग हैं यार भाई यार, क्या बोले यार ऐसे लोगों को। चलो कोई बात नहीं, कर लेने दो, जिसको जो करना है कर लेने दो, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ संजू के लिए वो अपना क्या बोलते हैं, संजू के लिए भूलना नहीं है, संजू के लिए जस्टिस जरूर मांगते रहना है टाइम टू टाइम। चलो जी अब मैसेजेस पढ़ते हैं भाई आप लोगों के, और थोड़ा सा मैच के ऊपर भी फोकस रखेंगे, वो भी बहुत जरूरी है। हाँ जी साढ़े तीन लाख सब्सक्राइबर से कितने सब्सक्राइबर दूर हैं? ओ तुहाडी भैन, ओए ओ ओए ओए ओए, ओए ओए कितने ओए, और ज्यादा नहीं ओए, 300 सब्सक्राइबर दूर हैं बस, जल्दी जल्दी कर दो भाई लोगों। टाइटल लाइव खत्म होने के बाद तुरंत बाद ठीक कर देंगे, ठीक है। हाँ आज यार Afghanistan ने ना कैचेज अच्छी पकड़ी हैं, ये अप्रिशिएट करना पड़ेगा भाई उनको। चलिए जी अब यहां से मैसेज पढ़ता हूं भाई। ओम प्रकाश भाई मुंबई में ऐश कर रहे हो आप, मौज कर रहे हो, दे डोसे पे डोसा, दे भेलपूरी पे भेलपूरी, खींची चलो कम। हेलो एवी भाई, ऐसा लग रहा है रोहित ने कल वाली फोटो देख ली, आ, अपने घर मुंबई सीएसटी में पे नाम हिटमैन फोटो विराट का, इसलिए आज विराट के घर में बेंगलुरु में जाके बता दिया। बहुत जबरदस्त पारी, बहुत ही जबरदस्त पारी, बहुत ही ब्रिलियंट पारी थी यार। और ये आ, ये संजू सैमसन ने यार बहुत तगड़ा स्टंप किया है, स्टंप है, रनआउट है, जो भी काउंट होगा ये देख लो, बहुत ही बढ़िया। और वाशिंगटन सुंदर ने दोबारा फिर करके दिखा दिया कि वो एक अच्छा बॉलर है भाई। वाशिंगटन सुंदर बहुत ही अंडररेटेड सा प्लेयर है, लेकिन बहुत ब्रिलियंट, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है यार, वो बहुत ही आउटस्टैंडिंग प्लेयर है, बैटिंग में भी अच्छा है और उसके बाद बॉलिंग में भी। देखो यहां से ना Afghanistan अच्छा खेल रही है, चालीस बॉल बची हुई हैं, आप चालीस बॉल में मैक्सिमम करो, कितना करोगे आप मैक्सिमम भाई? अगर आप चालीस बॉल में यार ये हो सकता है चेज हो सकता है ये, नो डाउट। अगर आप चालीस में सत्तर अस्सी करने का दम रखते हो तो एक रिस्पेक्टेड रिस्पेक्टेड हार हारोगे, ठीक है ना। तरीका होता है ना, हारने का भी तरीका होता है। तो ये मेरे ख्याल से अच्छा अच्छा कर रहे हैं यहाँ लोग, और इनको ज्यादा सोचना नहीं चाहिए, ज्यादा पारी वारी नहीं बनानी चाहिए। हाँ ऐसे पेलो, हाँ ऐसे, बहुत बढ़िया शॉट है, बहुत बढ़िया शॉट है। नहीं नहीं मैं गिरवा दूंगा विकेट, टेंशन नहीं लो तुम। थोड़ा सा मजा करते हैं ना, थोड़ा ट्विस्ट लेके आते हैं मैच में। जैसे जरूरत पड़ेगी मुझे बता देना भैया आउट कराओ, मैं करा दूंगा, क्योंकि मेरे से बड़ी पनौती तो पैदा नहीं ना हुई अभी तक, समझा करो तुम बात को। आगे कौन है? साहिल गहलोत भाई, विराट और रोहित फैंस दोनों ही बेकार हैं, एक दूसरे को गाली देते हैं। अरे सारे नहीं हैं, कुछ होते हैं चिरकुट, जैसे कुछ AB Cricinfo को बहुत ही दिल से जो प्यार करते हैं। कुछ भाई लोग क्या करते हैं, मेरे बारे में किसी ने कुछ गलत बोला मान लो, ओए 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 ये ज्यादा हो रहा भाई, चार छह छह, ये ज्यादा हो रहा भाई, कौन पिल रहा है? ओहो हे उस्ताद जी, उस्ताद जी मैं रहम करो उस्ताद जी, उस्ताद जी पिल रहे हैं, उस्ताद जी अपने टैलेंट का जोहर दिखा रहे हैं। उस्ताद जी पता नहीं क्या सोच के खरीदा है इसको, किसने उन्हें खरीदा है इसको? लखनऊ वालों ने? नहीं, लखनऊ में तो पहले था ये, राजस्थान में चला गया अब ये। रुको भाई, आउट कराना पड़ेगा यार, ये तो गड़बड़ हो रही है।
रोहित भाई करो जरा कुछ यार, उस्ताद जी 36 रन पिलवा चुके हैं भाई। रिंकू का वो फिनिश देखो आप कितना इंपॉर्टेंट है अब, मतलब आखिरी ओवर की बात कर रहा हूं मैं पर्टिकुलरली, वैसे तो रोहित ने भी फिनिश ही किया मैच, बट वो इंपैक्ट आप समझ रहे हो। अगर मान लो वो 36 रन ना आके, 36 रन का ओवर ना आके वो सिर्फ 15 रनों का ओवर होता, ये जो 20, 22, 25 रन का जो ये मार्जिन क्रिएट करता है ना रिंकू, यही है, यही है सब कुछ। आप देखो अभी उनको 37 बॉल में 86 रन चाहिए। हम मान लेते हैं कि अभी उनको, उनको 6 ओवरों में 85 रन चाहिए, 85 चाहिए। अगर वहां से आप अगर वो 20-22 रन कम कर दो, कितने चाहिए? अब मान के चलो 60 चाहिए, 65 चाहिए। 6 ओवरों में 60-65 चिन्ना स्वामी में बिल्कुल पॉसिबल है। तो ये जो आखिरी में जो वो, वो, वो जो मार्जिन क्रिएट करता है ना रिंकू, ये इसी की मैं बात कर रहा हूं। ये जो हमने बार बार 2021 में सुना, 22 में सुना कि हम लोग जी 10-15 रन शॉर्ट थे, ये शॉर्ट कौन पूरा करेगा, ये कौन कमी पूरी करेगा? रिंकू जैसा बंदा पूरी करेगा। फिर छक्का मार दिया, ओ तुम्हारी ओए अंड मंड का टोला, इसके बाद कोई छक्का मारे उसकी अब नहीं आएगा, इसके बाद नहीं आएगा, टेंशन मत लो, दो इसके बाद विकेट ही आएगी भाई। रौनक अग्रवाल कह रहे हैं ये भी भाई युजवेंद्र चहल जरूरी है, क्रूशियल टाइम पे विकेट लेता है। नहीं वो नहीं आएगा ना यार, वो क्लियर कर चुकी है मैनेजमेंट, वो नहीं आएगा। क्रूशियल टाइम पे विकेट तो लेता है, बट इस मैनेजमेंट को, इस कप्तान को थोड़ा सा बैटिंग भी लंबी चाहिए है। तो अब ये मैं नहीं कह रहा भाई, वो ये कप्तान का सोच है यार, कप्तान की थॉट है ये। अब वो कितनी सही रहेगी कितनी गलत रहेगी आफ्टर वर्ल्ड कप आप लोग जज कर सकते हो उसको लेके, लेकिन पहले नहीं कर सकते हो मेरे भाई। जैसे सूर्य कुमार यादव को खिलाना क्या गलत फैसला था ओडीआई में, अब तो सारे बोलेंगे गलत है, अब तो सारे बोलेंगे गलत है, लेकिन उस टाइम पे गलत नहीं था, डिसीजन ठीक था, उसके पीछे की नीयत ठीक थी। चल भाई एक छक्का तो आ गया है। ओए नबी अंडमंड का टोला, अगर तूने फिर छक्का मारा तू वही वाला पक्का है यार। ये ये माहौल बिगड़ रहा है भाई। भाई साहब ये तो पॉसिबल लग रहा है मुझे, ये तो मुझे 10-12 रनों का ही मार्जिन लग रहा है जीत में, हो सकता 5-7 रन का ही मार्जिन रहे, हालांकि पता कुछ नहीं है, पता लगे यहां से भी 25 रनों से पिल जाएं, लेकिन अगर जो चल रहा है यहां से आंख बंद करके भी बल्ला घुमाया सबने, तो ये भाई साहब मुझे बहुत ही क्लोज लग रहा है जाते हुआ मामला।
Rohit Sharma कह रहा है यार कर लो यार, तुम थोड़ा नजदीक ले लो यार, कोई बात नहीं। कैच बहुत अच्छा पकड़ा था गुरबाज ने यार आज। चल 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 भाई, कोई नहीं कोई नहीं कुलदीप, कोई बात नहीं, अच्छा फील्डिंग है उस्ताद जी, खच के रखो मीटर, शाबाश उस्ताद जी शाबाश, आप पे ही भरोसा है। चलो जी मैसेजेस पे ध्यान रखेंगे, थोड़ा सा पेस बना के रखेंगे मैसेजेस का भी, जो कि जरूरी रहता है। हाँ अब तो मुझे भरोसा हो गया, साढ़े तीन लाख सब्सक्राइबर कर देंगे भाई पूरे, अब तो मुझे भरोसा हो गया तुम्हारे ऊपर सच में, वैसे भी है, ऐसी बात नहीं है। योगेश रावत कह रहे हैं लव you भाई, Rohit is my favourite player, आज बहुत खुशी हुई, और भाई रिंकू चाहिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, फिर रोहित वीके स्काई जस्सी आ, को छोड़ के किसी को भी ड्रॉप करना पड़े। बिल्कुल बात ठीक है, जस्सी मतलब जायसवाल, हाँ बिल्कुल बात ठीक है यार। देखो यशस्वी जायसवाल आपको ओपनिंग में चाहिए, वो पागल ओपनर है यार, वो पागल है, उस, सटका हुआ है वो, सटकेला है, और चाहिए ऐसा ही ओपनर चाहिए होता है आपको, तो वो बहुत ही जरूरी है यार। साथ में रिंकू, रिंकू के बगैर तो भाई, ओए भाई ओ ओए कर लो कैच कर लो, कहां गई, निकल गई। रिंकू के बगैर तो मैं इमेजिन भी नहीं कर सकता टीम इंडिया की ग्यारह टी ट्वेंटी में, इमेजिन भी नहीं कर सकता। आपको पांच ऑप्शन के साथ जाना है तो आप छठा बॉलिंग ऑप्शन अपना रेडी रखो, बनाओ, किसी न, कि, कोई बैट्समैन टॉप फोर में से किसी एक को बॉल डालना पड़ेगा, डलवाओ भाई डलवाओ, सीधी सी बात है। एक भाई कह रहा है गया मैच, और चुप रहो यार तुम, तुम्हें पता वता है नहीं कुछ, अच्छा भला मैच हो रहा है, इंटरेस्टिंग मैच हो रहा है, और क्या चाहिए। अबे वन साइडेड मैच में कोई मजा आता है? अच्छा मैच हो रहा है, मैं तो कह रहा हूं बिल्कुल आखिरी बॉल पे डिसीजन निकले तो कितना मजा आएगा यार। जस्सी, अच्छा जो वो बुमराह, हाँ हाँ नहीं नहीं बुम नहीं नहीं बॉलिंग की तरफ तो बॉलिंग तो यार क्लियर है, बॉलिंग को तो आप ऐसे ही बीच में ला रहे हो, बॉलिंग तो क्लियर है यार, बॉलिंग मतलब मैं तो इमेजिन भी नहीं कर सकता आप जसप्रीत बुमराह पे भी डिबेट करोगे। टॉप फोर फाइव पे बात करो मेरे भाई, बॉलिंग तो क्लियर है यार आपकी, बॉलिंग में तो कोई डाउट ही नहीं किसी को कुछ भी। तो भाई लोगों तीस बॉल में सिक्सटी एट चाहिए, बिल्कुल पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है। यहां से बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच हो गया है। देखो यहां से फील्डिंग अब अच्छी करनी पड़ेगी आपको। चार रन आ गया, संजू ने कैच छोड़ दिया भाई, मुश्किल था खैर। बिश्नोई इस ओवर में विकेट लेगा हंड्रेड परसेंट, मार खा जाएगा थोड़ा लेकिन विकेट जरूर लेगा। पहली बॉल पे चौका आ गया है, विकेट ले लेगा, विकेट लेगा वो हंड्रेड परसेंट विकेट लेगा। ऐसा मुझे लगता नहीं है कि बिना विकेट के चला जाएगा, क्योंकि इस ओवर में उसको मारना भी पड़ेगा ना उनको, तो अगर वो मारेंगे तो बॉल तो खड़ा होगा और उम्मीद है मुझे कि आउट होगा। एक और चौका आ गया, थोड़ा माहौल बिगड़ रहा है भाई अब।
Rohit Sharma की सेंचुरी खराब ना हो जाए। शॉर्ट है यार, खराब बॉल डाल रहा है यार, इतना फुल बॉल कौन डालता है यार। खड़े खड़े उसको पैरों में, उसको खड़े खड़े दे ही जा रहा है यार। हाँ हाँ इकट्ठे कर लो भाई, मैसेज आ रहा हूं मैं अभी। थोड़ा अभी थोड़ा मैच में माहौल थोड़ा गड़बड़ा गया है। 28 में 60 चाहिए, छक्का आ गया है, तुम लोग छक्का लिख रहे हो, क्या हो रहा है यार। 28 में 60 चाहिए, क्या 27 में 54 चाहिए? तो 12 का रिक्वायर्ड रन रेट आ गया है अब। यार ये बॉल तो ठीक ही था। नबी अंडमंड का टोला, विकेट लो भाई, विकेट लो, विकेट लो लड़को, विकेट लो। यहां से मैच नहीं हार सकते हैं बॉस, अफोर्ड नहीं कर सकते हारना। 27 में 54, मेरे पास एक बॉल पीछे चल रहा है, आप लोग बताते जाएं, एक दो बंदा ही बता दिया करो, ज्यादा लोग नहीं। 27 में 54, अच्छा बॉल, अच्छा विकेट कीपिंग, बॉल निकल सकता था पीछे। 26 में 53 चाहिए भाई, 26 में 53। नबी और गुलबदीन के बीच में पार्टनरशिप हो गई है 53 रन की 19 बॉल में सिर्फ। बहुत ही तगड़ी पार्टनरशिप हुई है। मैं अभी भी कह रहा हूं, वो रिंकू का आखिरी ओवर वही एक मार्जिन क्रिएट करता है। बढ़िया बढ़िया भाई, एक ही रन आना चाहिए। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, एक ओवर अच्छा डालना, एक ओवर अच्छा डालना चाहिए बस। एक ओवर अच्छा डाला और इंडिया मैच में आ गई। एक ओवर अच्छा चाहिए। वहीं Afghanistan सोच रही है कि हमको एक ओवर में वो 20-22 रन का, 25 रन का ओवर चाहिए एक। चलो जी, 4 ओवरों में 51 चाहिए, बिल्कुल पॉसिबल है जीतना Afghanistan का। अभी ओवर किस किस के रह गए हैं जरा वो देखते हैं। आ, मुकेश को ओवर नहीं दिया अभी तक, अब डालेगा शायद मुकेश, मुकेश अब डालेगा शायद ना। 2 ओवरों में 16 दिए उसने, ठीक है। अवेश खान को तो मेरे को लगता है अब देना बनता नहीं है, 3 में 38 दे चुका है। वाशी आ गया, अच्छा वाशी का रहता है अभी ओवर, अच्छा वाशी के 2 ओवर रहते हैं, वाशी के 2 ओवर रहते हैं भाई अभी। क्या आउट हो गया?
ऐसा घबरा जाते हो यार तुम। रुको भाई पहले मैं देख लूं, मैं देख लूं भाई पहले, तुम लोगों का भरोसा नहीं भाई। वाइड है यार, तुम लोग वाइड वाइड, तुम लोग आउट आउट बोली जा रहे हो यार। सुंदर को दिया है, वाशी को दिया है? सुंदर को दिया है मेरे हिसाब से तो, वाशी को दिया, हाँ वही सुंदर को ही दिया यार। ये वाइड यार, ये भाई यार ये बहुत पगलाता आदमी है यार, ये कहां से वाइड है यार ये। चौबीस में पचास चाहिए भाई, डॉट बॉल। तेईस में फिफ्टी, तेईस में पचास। भाई लोगों मैसेज अभी पढ़ता हूं थोड़ी देर में, अपने कर, छोड़ के रख लो, अभी थोड़ा वेट करो, हैं थोड़ा मैच को कर लें पहले, मेरे ख्याल से ठीक रहेगा। तेईस में पचास चाहिए भाई। वाशी ने अभी तक दो ओवरों में बहुत ही अच्छी बॉलिंग कराई है। अंडमंड का टोला, अंडमंड का टोला, उस्ताद जी ने, अवेश जी ने कैच पकड़ ली भाई साहब, बहुत बढ़िया। बाईस में पचास। मैं बार बार आपको बोल रहा हूं, जो रिंकू आखिरी ओवरों में जो तबाही मचाता है, हार और जीत का जो मार्जिन है ना एक, वो मार्जिन वही क्रिएट करके देता है भाई अपने को। चाहे आप 180 वाला मैच देख लो, चाहे आप 212 वाला मैच देख लो। इस मैच में तो रोहित शर्मा भी था, लेकिन मैं उस पर्टिकुलर एक ओवर की बात कर रहा हूं, आखिरी ओवर की, समझो बात को। चलो जी आउट हो गया जी, बहुत बढ़िया। वाशिंगटन सुंदर का बहुत अच्छा स्पेल जा रहा भाई, 2.2 में, मतलब उसने 14 ही बॉलें डाली हैं, 14 ही रन दिए हैं और 3 विकेटें ले चुका है वाशिंगटन सुंदर। ब्रिलियंट यार, आउटस्टैंडिंग, बहुत ही बढ़िया। तो भाई इसके बाद कौन ओवर डालेगा? आ, कितने हो गए, कौन सा ओवर चल रहा है? सेवनटीन ओवर चल रहा है। अठारह उन्नीसवां कौन डालेगा? अठारहवां ओवर किससे डलवा रहे हो? मुकेश से डलवाते हैं अठारहवां ओवर। अठारहवां ओवर मुकेश को डालना चाहिए मेरे ख्याल से, आ, वो उसने अच्छे डाले हैं दो ओवर। खैर जीतेगा तो इंडिया, लेकिन इंटरेस्टिंग कर दिया है मैच। अब यहां से एक विकेट चाहिए है गुलबदीन का। अगर गुलबदीन का विकेट मिल गया तो फिर आराम से जीत जाएंगे। अगर वो नोट आउट जाता है तो फिर वो एक कुछ ना कुछ करके रखेगा, वो आखिरी ओवर तक कुछ ना कुछ ऊपर नीचे करके रखेगा सांस, बस इतना सा फर्क है। मैसेज पढ़ता हूं तब तक। विधान भाई कह रहा है रिंकू का इंपैक्ट गेम हरवा या जिता सकता है। नहीं, हरवा नहीं सकता है यार, रिंकू का, रिंकू का इंपैक्ट मैच नहीं हरवाता होता है, रिंकू का इंपैक्ट हारा हुआ मैच जिता सकता है। ये करेक्ट लाइन है मेरे, मेरे भाई। रिंकू का इंपैक्ट हरवा सकता है तब सही होगा जब वो किसी मैच में बीस में बाईस करेगा, वो देखना पड़ेगा।
क्या कर दिया फील्डिंग में? अच्छा मैं देखता हूं, रुको रुको रुको, देखता हूं देखता हूं, रुक जाओ थोड़ा, अरे रुक जाओ भाई, बहुत बहुत क्रांतिकारी जनता है भाई साहब। 20 में 48 चाहिए मेरे पास। तुम लोग बोल रहे हो भैया कोहली ने कोई फील्डिंग कर दी, मैं देखता हूं क्या करा है। ओबे भाई छक्का बचाया है, ये देखना पड़ेगा बॉस, ये देखना पड़ेगा कि बचा पाया है कि विराट नहीं बचा पाया है, ये देखना पड़ेगा बॉस। बच गया है क्या? मैंने अब स्क्रीन पे चला लिया है मैच जरा, बच गया बच गया। ओ भाई यार कमाल है यार भाई, तगड़ी एफर्ट है भाई, छक्का बचा दिया भाई बंदे ने। ओए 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 क्या कर रहा है? बच गया भाई, बच गया बच गया छक्का। 19 में 47, अच्छा हो गया यार मैच, इंटरेस्टिंग है, अभी भी पॉसिबल है भाई, गुलबदीन के ऊपर पॉसिबल है। सिंगल लिया है गुलबदीन ने, जानबूझ के सिंगल लिया। 18 में 46 है बॉस, 18 में 46। अब मेरे ख्याल से मुकेश को आना चाहिए, बहुत अच्छा ओवर डाला है यार। वाशी एक ओवर और डाल, डाल सकता है, बहुत आराम से डाल सकता है एक ओवर और। 3 ओवरों में 18 रन दिए हैं वाशी ने और 3 विकेटें ली हैं। और यार ये रेगुलर नहीं खिलाते यार, वाशिंगटन सुंदर को रेगुलर नहीं खिलाते ये लोग, और यही प्रॉब्लम आती है। वो लड़का रेगुलर खेलने वाला है, मतलब खेलने वालों में से है, बट जगह नहीं बन पाती। यहां बार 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 जडेजा को डाल लेते हैं जो मैच ही नहीं खत्म करके दे रहा है पिछले 2-2.5 साल से। उसकी सिर्फ उसकी टेस्ट में भी ऑन एंड ऑफ है, बहुत ज्यादा ऑन एंड ऑफ परफॉर्मेंस है उसकी टेस्ट में भी। ये दीदी बाल खोल के क्यों डरा रही है ऐसे, इतनी खतरनाक। दूर हो जा दीदी, दूर हो जा, मामला बहुत गंभीर हो चुका है। 18 में 46। एक ये बीच में आदमी बैठा हुआ है, अलग अलग उंगलियां दिखा रहा है। अबे कुछ दिखा दो यार, विराट कोहली का दोबारा दिखा दो वो एफर्ट। हद होगी यार, दोबारा दिखा दो विराट कोहली वाला वो एफर्ट। मैंने कैप्चर नहीं किया ना यार। आउट हो गया, क्या बात कर लो। रुको रुको देखता हूं मैं, नहीं मेरे को रिस्क नहीं लेना है, मैं देखता हूं। देश का मुकेश, टांगे कांप जाती हैं देश के मुकेश को देख के। बहुत बढ़िया संजू सैमसन, जेब्बा <laughs> डायरेक्ट हिट हो गया। करीम जन्नत कह रहा है भाई यार ये तूने क्या करा यार भाई, ऐसे कौन कटवाता है। बहुत ही बढ़िया यार, जो मर्जी कहो यार, ये मैच में आया मजा है भाई, नहीं मजा आया भाई इस मैच में। Afghanistan ने भाई पूरी एफर्ट लगाई भाई पूरी, पहले बॉलिंग में 22 पे 4 विकेटें और उसके बाद अब आउटस्टैंडिंग यार। ओह भाई साहब कट गया। ये इनके साथ कोई दिक्कत है क्या? ये सारे के सारे क्या मतलब इनको कोई तकलीफ है? ये सारे के सारे बिना बैठ के बहुत भागते हैं। इशारा मेरा समझ गए होगे तुम लोग।
क्या यहां पे देखो गुलबदीन यहां से क्लोज कर सकता है मैच। गुलबदीन अगर कोई रिंकू वाला काम कर दे तो बॉस कर दे, अदरवाइज तो मैच इंटरेस्टिंग तो किया भाई Afghanistan ने, मैच तो इंटरेस्टिंग किया, ये तो बधाई जाती है उनको। हाँ जी, आगे कौन है? विनसेंजो। भाई बार बार ये सुंदर महिला क्यों दिखा रहे हो? हाँ, देख लो भाई इसमें क्या दिक्कत है यार भाई यार। अमन ओजी, चिन्ना स्वामी में आईपीएल टाइम जो लोग वड़ा पाव के नारे लगा रहे थे वहां आज हिटमैन के नारे। तो यही तो होता है ना, यही तो टाइम होता है, इसीलिए तो बोला जाता है समय सबसे बलवान होता है, सबसे ताकतवर समय होता है। इंसान ताकतवर नहीं होता, उसका समय कमजोर या ताकत होता है, ताकतवर होता है। इंसान तो वही होता है यार, समय ताकतवर या कमजोर होता है। ये वाइड नहीं देनी चाहिए क्योंकि बैट्समैन जो है वो इधर मूव कर रहा है और नहीं दी है, शायद नहीं दी है, गुलबदीन को यकीन नहीं हो रहा है। अमन धाकड़, सर रिंकू सिंह का टी ट्वेंटी एवरेज 89 का है, 89 का हो गया है, वो नोट आउट जाता है ना ये, वो भाई बहुत ज्यादा, मेरे ख्याल से दुनिया में सबसे ज्यादा होगा, इतना एवरेज कहां होता है टी ट्वेंटी में यार। चलिए जी, 16 में 46 चाहिए भाई लोगों। ये वाइड नहीं था, वो मूव कर रहा है यार। वो बहुत बढ़िया बॉल यार, क्या बात है यार। मुकेश की ना ये खासियत है, आ, लास्ट में आके ना बिल्कुल जकड़ देता है यार। तेजस कह रहा है, तेजस कह रहा है, तेजस, तेजस जगताप, आज एग्जाम खत्म और ऊपर से रोहित की इनिंग देख के मैंने अपनी बियर की बाटली खोल ली, मस्त आपकी लाइफ देख के एंजॉय कर रहा हूं। चलो बहुत बहुत बढ़िया यार, चलो बहुत बढ़िया, खींच के रखो भाई, खींच के रखो काम। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और Telegram चैनल को ज्वाइन करके रखो। विराट कोहली की स्माइल जीरो, देखो विराट कोहली का जीरो भी मैच जिता देता है लोगों। <laughs> जो लोग कह रहे हैं ना विराट कोहली जीरो पे आउट हो गया, उसका जीरो भी मैच जिता देता है भाई। और यहां कुछ प्लास्टिक के किंग हैं जिनका लगातार 50 आता है, दुनिया में पहले बल्लेबाज बन गए हैं जिनका इतनी बार 50 आया हो और वो मैच हार गए हो। वाह भाई, अब आ रहा है विराट कोहली का वो रिएक्शन। हाँ, ये मेरे को नोट करना था। बहुत ही बढ़िया यार, ये है भाई फील्डिंग। इसीलिए बोला जाता है यार विराट कोहली की ना 110% कमिटमेंट होती है, 110% कमिटमेंट होती है विराट कोहली की। जीरो पे आउट हो जाए कोई दिक्कत नहीं, फील्डिंग में अपना सब कुछ झोंक देता है ये आदमी। ये अच्छा शॉट है, 4 रन है, अच्छा शॉट है।
देखो अभी भी एक Afghanistan को एक ओवर चाहिए जिसमें 25 रन वो ले सकें, अग, और अगले ओवर में उनको 25 रन लेने पड़ेंगे, तब जाके आखिरी ओवर तक पॉसिबल हो पाएगा। या फिर आखिरी ओवर में कुछ ऐसा आ जाए जो हमारे रिंकू, देख लो रिंकू, रिंकू है भाई मार्जन, हाँ जीत का मार्जन, वो हार और जीत में रिंकू का वो एफर्ट खड़ा रहता है बॉस, ये बहुत बड़ी बात है यार। हालांकि ये मैच तो यार मतलब सीधा सीधा यार, देखो Rohit Sharma ने जस्ट सेंचुरी बनाई है, लेकिन वो जो आखिरी ओवर खेला है रिंकू ने, अबे यार कौन था ये, ये पक्का आवेश होगा। शिवम दुबे यार, दुबे यार भाई क्या कर रहा है यार, अच्छा फील्डर है यार, क्या करता है, लंबा बहुत है ना, मुड़ने में टाइम लगता है। चलो कोई नहीं, कितना चाहिए भाई आखिरी ओवर में? सॉरी बारह बॉल में छत्तीस चाहिए। पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है, लेकिन ये दो बॉल में दो चौके आ गए हैं आखिरी के, ये थोड़ा सा इशू है, लेकिन let's see क्या होता है अभी। एक मिनट, विराट कोहली के पिक्चर्स डाल दूं मैं पीछे। अच्छा हो गया हम लोग दोबारा लाइव नहीं आ रहे, एक ही लाइव बहुत है यार। खींच के रखो मीटर, खींच के रखो। साढ़े तीन लाख सब्सक्राइबर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सब भाइयों का और सब महिला मित्रों का। साढ़े तीन लाख सब्सक्राइबर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने मजाक में कल बोला था, कल शाम को ही बोला था, क्या हम कर सकते हैं, ऐसे ही बोला था, मजाक में बोला था बिल्कुल। और मजाक तो एक्चुअली बनाया है रिंकू ने और रोहित ने, और उसके बाद तुम लोगों ने भाई उसको जस्टिफाई कर दिया। Thank you so much. चलो जी, अवेश खान गलत दे दिया यार, गलत दे दिया, गलत दे दिया, गलत दे दिया, गलत ओवर दे दिया यार, गलत ओवर दे दिया। एक ओवर वाशी से डलवा देते यार उन्नीस में यार, बहुत अच्छा बॉल डाल रहा था, बहुत अच्छा बॉल डाल रहा था। क्या बोलती है जनता? ग्यारह में बत्तीस, बिल्कुल पॉसिबल है बॉस। उस्ताद से डलवा सकते थे यार, उस्ताद से कह रहा हूं, वाशी से डलवा सकते थे एक ओवर। मैच तो बहुत ही कमाल का जा रहा है, बस मुझे तो इस चीज की खुशी हो रही है। उस्ताद जी वाइड नहीं, उस्ताद जी ग्यारह में इकतीस, मैच खत्म हो जाए भाई फिर मैसेज पढ़ते हैं, ठीक है। अभी कितनी देर का लाइव हुआ है? डेढ़ घंटे का। अरे सही है, डेढ़ घंटे का अच्छा हुआ, हमने ढाई का ही करना होता है लाइव, अच्छा हो गया। वाशिंगटन सुंदर ने कैच पकड़ी है जबरदस्त, और उसके बाद स्टंपिंग बहुत जबरदस्त करी थी संजू ने, और बॉलिंग भी अच्छी कराई। आउट हो गया बॉल, बॉल बहुत ऊपर गई है भाई, कैच हो गया, ये हो गया। ओ क्या बात है, काफी भाग के मतलब जाना पड़ा यार, इजी बनाया है उसने आखिरी में बिल्कुल। चले जी, Rohit Sharma का और विराट कोहली का हक भी हो गया है, जो वायरल होती है पिक्चर अक्सर, तो वो भी एक आ गया है लास्ट में फाइनली। अभी स्लो मोशन में आएगा बाद में, फिर डालेंगे हम लोग बैकग्राउंड में। अब देखते हैं रियल टाइम में, देख स्लो मोशन में देखते हैं कितना भागा है वो। बहुत भागा है भाई, बहुत भागा है भाई, काफी भागा है भाई, काफी भागा है भाई। अरे भाई, अरे भाई साहब, भाई साहब बहुत ही ज्यादा भागना पड़ा है। वो देखते हैं कितने मीटर भागा है, वो बाद में पता लगेगा। चलो जी, जादरान आउट हो गया। ये जादरान भी ना काफी टाइम से ना बहुत अंडररेटेड, बहुत ही अंडररेट परफॉर्म कर रहा है ये भी, मतलब बहुत ही जबरदस्त प्लेयर है यार ये। मैसेज पढ़ लेते हैं जब तक यहाँ, फिर बाद में वहां चलता हूं। सुपर चैट रुकी हुई है कुछ भाइयों की। दाशु तनुष कह रहा है भी भाई यार अच्छा खासा प्लेयर को खराब करके छोड़ेंगे ये मैनेजमेंट। मैंने कभी विराट कोहली को, और नहीं नहीं वो आ जाएगा, वापस आ जाएगा, टेंशन मत लो, टेंशन मत लो, वो वापस आ जाएगा यार, वो वापस आ जाएगा। वो समझदार प्लेयर है, वो नलायक नहीं है यार, वो इंटेलिजेंट प्लेयर है यार। वो कोई वो वो कोई ऐसा प्लेयर थोड़ी ना लोगों की बातों में आके अपना करियर खराब कर लेगा। अगर उसने लोगों की बातों में आना होता वो 2014 में अपना करियर खराब कर चुका होता। 10 में 31 चाहिए भाई, और चौका आ गया है। अवेश से बचा लो बस भगवान जी किसी तरीके से। क्या घटिया बॉल डाल रहा है यार ये, किससे चौका खा रहा है ये? 8 नंबर वाले से चौका खा रहा है ये, बता। अशरफ 9 में 27। उस आखिरी ओवर की इंपॉर्टेंस समझ में आ रही है अब लोगों को। इसी इसी इसीलिए मैं बात करता हूं रिंकू की। जो रिंकू का वो मार्जिन है ना, जो मार्जिन क्रिएट करके देता है आपको। टी ट्वेंटी में आप जीतते हो 8 रनों से, 12 रनों से, वहां पता लगता है रिंकू 22 रन एक्स्ट्रा करके गया था। कैच नहीं, मार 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 जल्दी मार। सिंगल लिया भाई, सिंगल ही लिया, सिंगल ही लिया, वैसे डबल था यहां पे। इंडिया का इस टाइम पे 169 टोटल था, सोचो जरा भाई। तगड़ा मैच हुआ है यार, जो मर्जी कहो यार। Afghanistan ने यार भाई लड़ाई करी है यार आज, कमाल यार, मजा आ गया भाई। टक्कर दी है भाई बंदे ने, पूरी टक्कर दी है। 38 मीटर भागा है, 38 मीटर भागा है विराट कोहली, 38 मीटर। छोटा छोटा टाइम नहीं था। और 6 आ गया यार भाई, ये मरवा बैठा भाई, 20 रन। ये अवेश से बचा लो यार भाई कोई। 8 में 26 चाहिए भाई, बहुत लंबा खा गया यार, बहुत लंबा पिल गया।
सात में बीस, सात में बीस, ये मैच मुकेश पे आ गया भाई। अब इंटरेस्टिंग ये है, गुलबदीन क्या क्या गुलबदीन सिंगल लेगा या गुलबदीन छह के लिए जाएगा? अब ये चीज देखनी है भाई, क्योंकि अगर उसके पास स्ट्राइक रहती है आखिरी ओवर में छह की छह बोले तो ये पॉसिबल है बॉस। देखो दो तीन बोले अच्छी डाल सकता है मुकेश, एक आध बॉल तो वो भी खराब डली जाएगी यार। आखिरी बॉल कैसी डालेगा? 54 रन पिल गए हैं अवेश को, सिंगल आया भाई, 19 रन चाहिए भाई लोगों। कौन जीत रहा है कमेंट करो जल्दी जल्दी। इंडिया एएफजी, इंडिया या एएफजी, जल्दी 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 जल्दी। क्या मैच हुआ यार भाई यार, क्या मैच हुआ यार। अगर वो आखिरी ओवर ना आता इंडिया का, छत्तीस रन ना आते, क्या बोले यार वो आखिरी ओवर की इंपॉर्टेंस, वो रिंकू का वो दे दनादन। चलिए जी, गुलबदीन स्ट्राइक पे भैया, मुकेश कुमार आखिरी ओवर। मुझे लगता है अगर वाशिंगटन सुंदर 19वां ओवर डाल लेता तो ज्यादा बेटर था, क्योंकि वो अवेश से ज्यादा पिटाई ना खाता, बट रिस्क रहता है 19वें ओवर में स्पिनर को देना, ये भी बात ठीक है। इंडिया का इस टाइम पे टोटल था 176 और Afghanistan का है 194। सोचो आखिरी ओवर की तबाही, आखिरी ओवर की इंपॉर्टेंस, उस रिंकू सिंह का वो ला, लास्ट ओवर, उसमें वो नो बॉल, नो बॉल के बाद वो छक्का, सोचेगी Afghanistan. Wide ball, wide ball, pressure है भैया, 18 रन। गुलबदीन को अब बैक करना है अपने आप को, उसको बैक करना है कि यार मैं तीन बॉलें ढूंढूंगा, मेरे को दो बॉल ढूंढनी है, अगली चार बॉल में मुझे दो बॉल ढूंढनी है जिन पे छह मारूं मैं, फिर बाद की दो में छक्का मारना इतना मुश्किल नहीं होगा। छह पे अठारह, चलो भाई चलो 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 चलो, खिंच के रखो मीटर। अवेश खान उस्ताद जी ने लगवा दिए भाई, बहुत पिल के गया है वो। ये मुझे लगता है एम्पायर पिटेंगे आज Rohit Sharma से। क्या दिक्कत हो रही है पता नहीं है, क्योंकि मैंने हेडफोन नहीं लगाए हुए हैं, मतलब मैं सुन नहीं रहा हूं कमेंट्री।
वाइड को लेके चीज हो रही है। इसमें भी अगर देखें तो काफी आ, मतलब चौका आ गया। भरोसा रखो, भरोसा रखो मुकेश पे यार, करेगा वो, वो करके देगा। उसने पहले भी दिया मैच जिता के यार। पहली बॉल वाइड डाल के प्रेशर दिखा दिया ना, गलत बॉल, खराब बॉल, बेसिक ठीक रखो यार भाई, बेसिक तो ठीक रखो यार। Rohit Sharma की सेंचुरी खराब हो जाएगी boss. Rohit Sharma Ben Stokes Ben Stokes बोल रहा है नीचे नीचे। भरोसा रखो, मुझे मुझे भरोसा है मुकेश पे, मुकेश कर देगा यार। उसको जाके थोड़ा समझाओ, तू अच्छा, तू बढ़िया बॉल डालना, तू बॉल अच्छा डालना, बाकी छोड़ दे। फुल टॉस डालोगे तो कैसे चलेगा यार। यहां पे मुकेश को सोचना है, नो बॉल नहीं डालनी है कोई भी, तू बॉल ठीक डाल, बेसिक ठीक रख, छक्का मारता है मारने दे, कोई दिक्कत नहीं है। बढ़िया है, बढ़िया, अच्छा अच्छा। चार में चौदह, चार में चौदह चाहिए बॉस। कोई वाइड मत डालियो, नो बॉल तो बिल्कुल भी मत डाल दियो गलती से। बॉल शायद गीला नहीं हो रहा है। आते हैं भाई मैसेज पे बाद में बात करते हैं, अभी तो सांस रुकी हुई है। मैं आपको बोल रहा था गुलबदीन कर सकता है आखिरी में, अगर लेके गया मैच तो, अगर कोई क्लोज लेके जा सकता है गुलबदीन लेके जा सकता है। चालीस बॉल में कितने चाहिए थे इनको? इनको 99 चाहिए थे चालीस में, चालीस में 99 के आसपास चाहिए थे। भाई लोगों बीस हजार लाइक करेंगे, खींच के रखो मीटर, लेकिन उससे बहुत इंपॉर्टेंट है कि मैच जीतना है अपने को। कोई बात नहीं यार, वाइड वाइड वो देखो, वो डाल, वो डॉट डालने के चक्कर में वाइड डाल रहा है। देखता हूं क्या डाली है, मैंने देखा नहीं है। अब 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 भागा है मेरी मेरे पास। नहीं नहीं ठीक है, उसकी नीयत ठीक है, नीयत ठीक है उसकी, वो वो जो करना चाह रहा है, लेकिन ये मैच फंस जाएगा ऐसे। देखो दो बॉल अच्छी डालनी है हमको, दो बॉल ढूंढ रहा है गुलबदीन, तो कहानी कुल मिला के दो बॉल की है, चार बॉल टोटल बची हुई हैं।
अगर जड़ में यॉर्कर डालेगा तो ज्यादा बढ़िया रहेगा। जड़ में डाल दे भैया, यॉर्कर डाल दे, जड़ में डाल। अगर मिस करेगा, क्योंकि वो जोर से मारने जाएगा, मिस करेगा तो बोल्ड होने का चांस है, एलबीडब्ल्यू का चांस है। वाइड यॉर्कर से मिस कर जाएगा तो वो फिर भी नोट आउट खड़ा रहेगा। ये फिर फुल टॉस डाल दिया, फिर घटिया बॉल डाला है। शाबाश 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 रिंकू, दो रन है भाई, तीन में ग्यारह। एक बॉल अच्छा चाहिए है, एक बॉल अच्छा चाहिए यहां पे। ये भी खराब बॉल डाला था यार, फुल टॉस नहीं डालनी है, पहले चौका पड़ चुका है फुल टॉस पे। वो यॉर्कर लाना, जो यॉर्कर डालता है रिंकू तो ये मुकेश तो डालता है यॉर्कर यार। पर क्या मैच हुआ है यार भाई, क्या मैच हुआ है। छक्का नहीं यार, मत करो यार, मत करो मुकेश। दो में पांच, इक्कीस में इक्कीस में इक्यावन कर दिया है भाई गुलबदीन ने। या वाइड यॉर्कर इतना प्रेडिक्टेबल हो रखा है, वो उसी के लिए तैयार खड़ा था भाई, उसी के लिए तैयार खड़ा था वो। बिल्कुल स्लॉट में बॉल डाला, जड़ में बॉल डाल दे यार भाई, अभी भी डाल दे। अब तो ऐसी सिचुएशन हो गई है ना, मिस हिट में भी कहीं, मिस हिट में भी अगर कोई एज वेज लग के पीछे चला गया, चौका चला जाएगा। और इस टाइम पे अक्सर ऐसा होता है। बातचीत चल रही है, क्या आ गया, डबल आ गया। और डबल में भी प्रॉब्लम एक है ना कि वो स्ट्राइक पे है। एक मिनट, शॉट अच्छा था यार। फील्डिंग पे कौन था, वाशिंगटन सुंदर। नहीं, not out, run का आउट तो कोई चांस नहीं था। एक में तीन, एक में तीन, डबल अगर भागा तो सुपर ओवर होगा भाई, सुपर ओवर। डबल अगर भागा तो सुपर ओवर होगा। अब यहां पे वाइड नहीं डालनी है, मुझे लगता है यार यॉर्कर पे जा, जड़ में डाल, मिडल में डाल, यॉर्कर पे जा, वही मैच निकाल सकती, वही मैच जिता सकती है भाई।
सारे फील्डर्स अलर्ट रहे यहां पे, क्योंकि दूसरा रन भागेगा और यहां दूसरा रन मेरे ख्याल से विकेट कीपर की तरफ ही थ्रो आना चाहिए। विकेट कीपर की तरफ अगर थ्रो आएगा तो ज्यादा बढ़िया रहेगा, क्योंकि वो शॉट खेलेगा, थोड़ा लेट स्टार्ट लेगा, पहुंचेगा भी लेट। एक में तीन क्या होगा? वो एक फुलटॉस पे चौका बहुत गलत खा गया मुकेश, और वो अवेश जाते जाते जो छक्का खा के गया है, उसका तो यही रहता है भाई, वो हमेशा छक्का ही खाता जाते जाते इंपॉर्टेंट टाइम पे। देखो ये वाइड यॉर्कर को जाएगा और ये क्रॉस खेलेगा, ये इतना क्रॉस चला जाएगा कि ये स्क्वायर बाउंड्री देखेगा। टाई हो गया, टाई हो गया। अबे क्या हो रहा है ये? वो पहले ही भाग गया है। रिंकू जल्दी, कम ऑन यार, थ्रो अच्छा नहीं था। Super over. तो यही नहीं खत्म हुआ है मजा। <laughs> मुकेश एंड कंपनी हंस रही है। मुकेश कह रहा भाई देखो मैच नहीं हरवाया मैंने। हाँ भाई जी मैच नहीं हरवाया मैंने, मैं पहले बता रहा हूं। तो भाई लोगों ये सुपर ओवर होगा अब। ये किसको क्या कह रहा है रोहित? संजू को समझा रहा है। थ्रो अच्छा नहीं था, थ्रो अच्छा नहीं था भाई। क्या मैच हुआ है यार भाई, क्या मैच हुआ है। चलो अच्छा है यार, हारे तो नहीं है ना कम से कम, इतना बड़ा टोटल करके भी। और Afghanistan की तो जीत है बॉस इसमें, Afghanistan की तो जीत है इसमें। चलिए जी let's see अब क्या होता है बॉस। मैच वैसे यार क्या बात है, गुलबदीन ने जान लगा दी भाई पूरी, गुलबदीन ने पूरी जान लगा दी। लड़का कमा दम है भाई लड़के में, इस लड़के में दम है बॉस, लड़के में दम है भाई। इसने दूसरे मैच में भी करके दिखाया था कि यार मैं इस तरीके से हार नहीं मानता हूं, और इसने इस मैच में भी करके दिखाया। दम है भाई लड़के में दम है। तो क्या होगा, हमारी पहले बॉलिंग आ रही है क्या? एक मिनट चेक कर लेते हैं भाई, हम पहले बॉलिंग कराएंगे क्या करेंगे?
आ, अभी पता नहीं भाई, मैं सुन नहीं पा रहा हूं भाई। आप लोग कमेंट्री अगर सुन रहे हो तो बता देना पहले बॉलिंग कौन कर रहा है, क्योंकि हमारे बॉलर्स वहीं बैठ गए हैं सारे के सारे ग्राउंड में ही, मतलब उसके पिच के आसपास ही बैठे हुए हैं। तो let's see क्या होता है। चलो मैं मैसेज पढ़ लेता हूं जब तक आप लोगों के, ठीक है। सुपर ओवर हो गया है भाई, कितने, एक घंटा पचास मिनट पे। क्या मैच हुआ है यार, ये क्या ड्रामा चल रहा है यार। चलो जी, कौन कौन है? तेजस भाई का मैसेज हो गया था। प्रेम the game, Radhe Radhe, समझ गए इशारा पाजी, सुबह रिजवान पे है। हाँ हाँ बिल्कुल। डॉक्टर घोष भाई करें भाई आज जो मजा आएगा, पहली बबरी जलील गया, फिर हिटमैन ने तीन मैच का एक में कर दिया, और रिंकू का क्या कहना, कोहिनूर है। रिंकू का वो आखिरी जो बॉल है ना, आखिरी जो ओवर है ना, देखो मैच जीतना चाहिए था लेकिन Afghanistan ने दम लगाया भाई। आखिरी की 40 बॉल में 99 चाहिए था करीब करीब, 97 99, टाई कर दिया उन लोगों ने। इंडिया बॉलिंग कर रहा है पहले, हाँ बॉलिंग ही कर रहा है इंडिया, क्योंकि बॉलर्स वहीं बैठ गए थे, लग रहा था ऐसा ही देख के। अनबीटेबल प्लेस कह रहा है ब्रो, एक पाकिस्तानी बोल रहे हैं था, मैंने कहा कि आ, ये पीपल अंडर से वो बोल रहे हैं, अरे छोड़ो यार, तुम कहां पाकिस्तानियों की लेके बैठ गए, ये बेगैरत लोग हैं, बेशरम लोग हैं, इनको छोड़ो तुम यार। चले जी, अब राहुल द्रविड़ वगैरह आ गए भाई। अब क्या हो रहा है, क्या प्लानिंग हो रही है? विक्रम राठौर साहब का जरूर सुन लेना प्रोग्राम, क्योंकि विक्रम राठौर साहब अगर जो प्लानिंग आपको दे रहे हैं, अगर वो आप लोगों ने प्लानिंग नहीं मानी तो मुझे लगता है आप लोग स्ट्रगल करेंगे। Rohit Sharma अकेला खड़ा हुआ है वहां पे इस टाइम पे, और राहुल द्रविड़ वगैरह सब बात कर रहे हैं, विराट कोहली वगैरह उधर दूर खड़े हुए हैं और वो मजे ले रहे हैं। हाँ सुपर ओवर हो गया भाई लोगों, और गुलबदीन नहीं आएगा उधर से बैटिंग करने, उधर से गुलबदीन नहीं आएगा। क्या मैच हुआ यार, मजा आ गया यार मैच में, लेकिन इस मजे मजे में पिल ना जाए कहीं, ठीक है, जीतना है भाई अपने को। वितेश कह रहा भैया अवेश उस्ताद जी फिनिशर हैं भाई बॉलिंग से। भाई ये मुकेश ने पता नहीं हरवाया है, मतलब मुकेश ने ये जितवाने से रह गया या बचा लिया, कुछ कह नहीं सकते। हार भी सकते थे हम लोग यार, आखिरी बॉल पे छक्का भी पड़ सकता था, चौका भी पड़ सकता था। डॉक्टर घोष भाई कह रहे हैं भाई पांच लाख सब्सक्राइबर पे पार्टी करते हैं सब मिलके। हाँ हाँ भाई, नंगा नाच नाचेंगे एकदम सारे भाई मिलके, बिल्कुल एकदम पक्की बात है। पीयूष कतियाल भाई हम समझ आ रहा है गलती आरसीबी या कोहली की नहीं है, ये ग्राउंड ही ऐसा है। सही बात है, यहां जितने मर्जी रन कर लो, जो मर्जी कर लो, ये ग्राउंड ही ऐसा है भाई।
चलो गोल्ड मेडलिस्ट दोनों ने मिलके टाई तो करा दिया, ऐसे ही थोड़ी गोल्ड मेडलिस्ट है। बिल्कुल देखो जो मर्जी कहो आप, गोल्ड मेडलिस्ट ने मैच बचा लिया भाई, नहीं तो कितना बुरा लगता। अभी एटलीस्ट अभी भी चांस तो है। पर मैं तो यहां यार Afghanistan की तारीफ कर रहा हूं। Afghanistan ने जिस तरीके से दम लगाया ना भाई इस मैच में, ये यार अपने आप में मतलब यार काबिल काबिल तारीफ बात है। जितनी तारीफ करो उतनी कम है यार, ये छो, छोटी बात नहीं है। 212 रनों में यार अच्छे अच्छों के अच्छे अच्छों के पैर हिल जाते हैं जिस तरीके से। और आखिरी की 40 बॉल में 97, 90 समथिंग चाहिए था, 90 प्लस चाहिए था। मुकेश ही डालेगा आखिरी ओवर। पर मुझे लगता है एक Rohit Sharma से एक मिस्टेक जरूर हुई है कि उन्नीसवां ओवर मैं अगर होता तो मतलब जितना अच्छा बॉल डाल रहा था ना सुंदर, वो सुंदर को ही देना चाहिए था बॉल। सुंदर उससे ज्यादा पिटाई ना खाता आवेश से, ये पक्की बात है। चलिए जी, अब कितने पे शुरू हो रहा है ये ये बाद में भाई कोई भाई ना ये जरा टाइम लिख देना यार, मैं पिन कर दूंगा आपका मैसेज, ठीक है? पूरा पूरा मेन मेन लिख देना यार भाई, इतना काम तुम भी कर दिया करो मेरे लिए यार। हम हमने मिलके ही चलाते हैं यार, अपन क्या करें हम। तो गुलबदीन और गुरबाज ये आ गए भैया बैटिंग करने। और आखिरी बयालीस, बारह में बयालीस चाहिए थे। हाँ बहुत बड़ी बात है यार। तीन ओवरों में कितने चाहिए थे? छियालीस। तीन ओवरों में छियालीस, नहीं बारह में बयालीस नहीं था यार। और वो विराट कोहली ने जो वो बचाया, विराट कोहली ने वो जो बचाया वो भी बहुत बड़ा रीजन है। ये कहां गया वो एफर्ट, दिखाता हूं अभी। ये ये वाला, ये देखो, ये विराट कोहली ने पांच रन जो बचाए, तो भाई ये मैच तो जाता भी ना, आखिरी में भी ना जाता, ये मैच आखिरी बॉल पे भी ना जाता, तो ये भी एक बड़ा रीजन था। चलिए जी, देश का मुकेश, पहली बॉल, डायरी निकाल लो भाई साहब, पूरा ब्यौरा लिखेंगे पहली बॉल पे क्या हो रहा है। जिस जिस भाई के मैसेज हम बाद में पढ़ेंगे भाई साहब। चलिए जी, खींच के रखो मीटर, ढील नहीं देनी है। साढ़े तीन लाख सब्सक्राइबर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। स्पेशल डे है, मैच जरूर जीतेंगे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, एक रन ले लिया है, दूसरे रन के लिए मुड़ गया है। विराट कोहली से पंगा नहीं लेना था, बेस्ट फील्डर है, रन आउट। पहली बॉल एक रन, साथ में आउट भी है भाई साहब, रन आउट भी है। बहुत बढ़िया। अबे विराट को हल्के में ले लो यार तुम, यार कमाल कर लो यार, थोड़ी सी लिहाज शर्मी कर लिया करो बेटा। विराट कोहली से और क्या बोलते हैं उसको, रविंद्र जडेजा से कभी भी सिंगल नहीं चुराते। गुलबदीन का कट गया भाई। विराट कोहली का एकदम stunning throw, outstanding throw. Coach बाहर खड़े होके कह रहा है यार ये नहीं करना था भाई तुम लोगों ने। चलिए जी, आंखों देखा हाल पीछे पीछे मैं लगाता रहता हूं आप लोगों के लिए।
अच्छा थ्रो था विराट कोहली का। विराट कोहली की यही मुझे खास अच्छी बात लगती है, जब वो रन आउट हो जाता है, जब वो जल्दी आउट हो जाता है तो उसकी एक खास बात है कि वो हंड्रेड परसेंट मतलब हंड्रेड से भी ज्यादा इन्वॉल्व हो जाता है वो मैच में। ये चीज उसकी सबसे खास चीज है। बाद में लगाते हैं, मैच खत्म हो जाए बाद में लगाते हैं, ऐसे अच्छा सा नहीं लगता। कितने रन बनाएगी Afghanistan बताओ जरा। मेरे हिसाब से Afghanistan बनाएगी दस रन का टारगेट देगी, मुझे लगता है दस रन का टारगेट मिलेगा, ठीक है। और एक ही विकेट बची हुई है, हाँ ये भी ये भी गौर तलब बात है, एक ही विकेट बची हुई है। चलिए जी नबी, बहुत अच्छा यार, क्या यॉर्क अब डाल रहा है यॉर्कर, उस टाइम पे वाइड यॉर्कर लगा हुआ था करने, अबे यही तो करना था यार। चलिए जी दूसरी बॉल पे भी एक रन आया भाई, दूसरी बॉल पे भी एक रन आया है। Rohit Sharma कह रहा है ये खेला मैं पहले खेल चुका हूं भाईजान, हाँ तुम टेंशन मत लो। कुछ भाई लोग कह रहे हैं भैया छह रन का टारगेट होगा, कुछ दस, कुछ बारह, कुछ नौ, कुछ सात। ओके, अगर आउट हो गया तो दो रन का ही टारगेट मिलेगा, लेकिन छक्का चौका तो पड़ेगा भाई, ऐसा भी मुझे लगता है। चल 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 चल, देश के मुकेश गोल्ड मेडलिस्ट, चल। चौका आ गया क्या? चौका पड़ गया मुझे लगता है, मुझे गड़बड़ लग रही है, चौका पड़ गया है। ओ यार नहीं, बॉल अच्छा था, बॉल अच्छा था भाई। चलिए जी चार रन आगे, आंख बंद करके मारा था भाई, स्लिप ले ही लेते यार। कोई ना कोई ना कोई ना, छह रन हो गए, तीन बॉलें बची हैं भाई। बारह रनों से ऊपर नहीं जाना चाहिए है मामला, बारह रनों से ऊपर नहीं जाना चाहिए है। हमारी तरफ से कौन आएगा बैटिंग करने, जरा नाम लिख दो दो के। मुझे लगता है रिंकू सिंह तो मस्ट है, रिंकू को तो हंड्रेड परसेंट भेजना है, एक लेफ्ट हैंड ऑप्शन भी हो जाएगा। और साथ में विराट को भेज दो, रोहित को भेज दो, क्योंकि कॉन्फिडेंस नाम की भी एक चीज होती है ना यार। और उमर जाई बॉल डालेगा, ये मैं पहले ही बता रहा हूं यार। ये फिर घटिया बॉल डाला है यार, ये क्या करते हो यार। सिंगल लिया है, डबल था, एक रन, दो बॉलें बची हैं भाई, सात रन बन चुके हैं। विराट एंड रिंकू, नहीं नहीं रोहित और रिंकू यार, सेंस नहीं बनता है ना, कॉन्फिडेंस देखो जीरो बना है और विराट का, आपको पंगा नहीं लेना चाहिए, इमोशन अलग बात है, पंगा नहीं लेना चाहिए। वन डाउन आ जाएगा ना विराट। छक्का पड़ गया, अरे भाई अब पंगा पड़ गया। फुल टॉस तो नहीं डाला था? अगर मैं देखता हूं, बॉल देखता हूं, एक मिनट रुको। नहीं बॉल तो ठीक ही था यार। तेरह भाई, अब मामला सीरियस हो गया है।
यार भाई हार मानने को तैयार नहीं है Afghanistan, ये बात तो भाई साहब कहनी पड़ेगी। माहौल ही जम गया यार, हार मानने को तैयार नहीं है भाई। राहुल द्रविड़ कह रहा है यार मेरी हंसी निकली जा रही है बार बार। राशिद मियां बैठ के एंजॉय कर रहा है, राशिद कह रहा है मजा आ रहा है, खींच के रखो मीटर। चलिए जी लास्ट बॉल है। Rohit Sharma के चेहरे तो बिगड़ गए हैं। लास्ट बॉल, लास्ट बॉल, अरे ये नो बॉल है क्या? पैर का नो बॉल लग रहा है मुझे भाई। ये चीटिंग है, ये हराम हराम जादगी है ये। तीन रन भाग गए हो तुम यार, ये पैर पे लगा है बॉल यार, ये रन थोड़ी ना भागोगे यार, पैर पे लगा है। ये बाय दे दिया इसने, ये तो बहुत हरामी है यार एम्पायर, पैर पे लग के भागा है यार, ये गलत बात है यार। ये ये तो अच्छी चीज नहीं है यार, पैर पे लग के भागा है, ऐसे तो रन छोड़ देते हो आप। मैं इसी चीज की तो बात करता हूं ना, ये जो स्पिरिट की बात करते हो ना, ये ये सब ढकोसला है, ये कुछ नहीं है। अगर यही चीज बाद में होती तो फिर कोई दिक्कत नहीं थी, अगर यही चीज बाद में होती, नॉर्मल होती, मैच हार रहे होते, फिर कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अब कोई नहीं छोड़ेगा। सत्रह रनों का टारगेट है भाई, आखिरी बॉल में तीन रन आ गए हैं, ठीक है। एम्पायर चेक कर रहे हैं, रन तो हो गया है वो कंप्लीट, तीन रन बाईस के आए हैं। ये देखो यार, मतलब बॉल लगा है यार वहां पे। Rohit Sharma ने काफी मतलब बहसबाजी भी करी है, लेकिन क्या फायदा, अब कोई फायदा नहीं है। पैर पे बॉल लग के गया यार भाई, यार वो देखो पैर पे बॉल लग के गया। चलो कोई बात नहीं, क्या हो गया यार, रिस्क हो गया यार, सत्रह रन थोड़े ज्यादा हो गए हैं। बारह तेरह तक ठीक था यार, बारह तेरह तक का मतलब था दो बड़ी हिट, सत्रह का मतलब है तीन बड़ी हिट। वो देखो विराट कोहली बॉल भी नहीं उठा रहा था जानबूझ के। नबी ने औकात दिखा दी भाई फाइनली। Rohit Sharma कह रहा कम ऑन यार, क्या करी जा रहे हो ये।
विराट कोहली ने भी ऑब्जेक्शन उठाया, रोहित ने भी ऑब्जेक्शन उठाया। मुझे लगता है राशिद अगर होता ना, राशिद ये रन ना भागता। राशिद शायद बात भी कर रहा है नबी से, राशिद अभी बात भी कर रहा है नबी से, कुछ ऐसा ही कुछ डिस्कशन चल रहा है। पैर पे बॉल लग के भागा है, भागे हो यार तुम यार, क्या करते हो, चीटिंग कर रहे हो यार सरेआम। चलो कोई बात नहीं यार, कोई बात नहीं, लेट्स सी क्या होता है। आ, देखते हैं भाई कौन आता है अपनी तरफ से बैटिंग करने। मैं कमेंट्री सुन नहीं रहा हूं, आप लोग सुन रहे हैं तो आप लोग लिख देना जैसे ही आप लोगों को पता लगे तो। गलत किया ये नबी ने, गलत किया ये, मतलब हारने को हो सकता है हम शायद तेरह में भी हार जाते हैं, बट ये थोड़ा सा गलत हुआ, अच्छा सा नहीं लगा ये इंप्रेशन देख के। आ, मैं हमेशा बात करता हूं, फिर ये ड्रामा नहीं करना चाहिए, ये खेल भावना का, ये नौटंकी, ये नौटंकी बाजी नहीं करनी चाहिए हमेशा, ये ड्रामा है खाम खा का, इसलिए मैं बात करता हूं। इसलिए कभी भी दानवन, ये दानवीर मत बनो खाम खा का, फिर यही होता है। फिर जब जब टाइम इंपॉर्टेंस देखी जाती है हमेशा, अगर यही चीज बाद में होती नबी कह देता ओके, फिर फिर यहां आ जाते दिल जीत लिया, खेल भावना जीत गई, पता नहीं क्या क्या जीत गया। तो ये चीजें बाद में बड़ी होती हैं, लेकिन जब इंपॉर्टेंस है उस चीज की, जब वैल्यू है, जब आपके वो खिलाफ जा सकती है, तब खेल भावना हेल्प पे रख लेते हैं सब। ये गलत बात है, ये बहुत ही गलत बात है। नबी के ऊपर कैमरा है तब से। चले जी, उमर अजाई बॉल डालेगा, वो मैंने पहले ही बता दिया था आप लोगों को। चले जी, मैसेज पढ़ लेते हैं। ये मजाक मजाक में काफी लंबा खिंच गया है मैच। पीयूष भाई का भी हो गया था मैसेज। नील भाई कह रहा है कोई नहीं भाई, रिंकू भाई तीन बॉल में खत्म कर देगा। यार आसान नहीं है ना, आसान नहीं है। देखो बारह तेरह रन का मतलब था सिर्फ आपको एक दो हिट मारनी है और खत्म हो जाएगा। जायसवाल भेजा है यार, आप विदाउट रिंकू के आ रहे हो, ये मेरी सेंस में नहीं, मेरे मेरे लिए तो मैच हार गई है इंडिया, मेरे लिए इंडिया मैच हार गई है। जैस रिंकू को आप भेज नहीं रहे हो यार। कौन कौन चाहता था रिंकू आए यार? पहली पारी में जो र, मतलब जो रन बनाए होते हैं ना, उसका कॉन्फिडेंस अलग होता है यार। रोहित को रिंकू को आना चाहिए था सिंपल।
चलो let's see, जायसवाल भी अब जिताना तो पड़ेगा ही, अब क्या करें। बट जो देखो जिताने को रिंकू जायसवाल जिता दे, जिताने को तो यहाँ आवेश को भेज दो, वो भी जिता देगा जिताने को तो। लेकिन जो बेसिक कहता था, जो सेंस कहता था, वो यही कहता था रोहित को और रोहित को और रिंकू को भेजो। कौन, जायसवाल और रिंकू आ रहा है, देखते हैं कौन आता है साथ में। अभी जायसवाल खड़ा हुआ है अकेला। नबी ने ठीक नहीं किया हरामी ने, वैसे सच बताऊं तो नबी ने बड़ी चिरकुट हरकत करी है। ये तीन रन महंगे पड़ते हुए दिख रहे हैं मेरे को। चलो जी, रोहित और जायसवाल ही आ रहे हैं। रिंकू का आना बहुत जरूरी था यार, रिंकू का आना बहुत जरूरी था, रिंकू का बहुत जरूरी था आना यार। कॉन्फिडेंस की बात होती है यार। चलो देखते हैं यार क्या करता है अब। ये ठीक डिसीजन नहीं है, हालांकि जरूरी नहीं है कि आपका डिसीजन ठीक ना हो तो आप हार ही जाओगे। कई बार डिसीजन ठीक नहीं होता फिर भी आप जीत जाते हो, बट ये डिसीजन ठीक नहीं है मेरे हिसाब से। उन्होंने भी तो अपने बेस्ट भेजे ना दो। गुरबाज ने रन बनाए थे पहली उसमें, जो मतलब पहली पारी होगी अब वो एक तरीके से। गुरबाज ने रन बनाए थे, गुलबदीन ने बनाए थे, वो दोनों आ गए। उसके बाद उनका तीसरा कौन था बेस्ट? नबी था, नबी आ गया। तो ये चीज मेरी समझ में आई नहीं है अभी तक बिल्कुल भी। वन डाउन आएगा, अरे उसके बाद जो मर्जी हो जाए वन डाउन। यहां अगर दो बोले खराब हो गई तो उस चीज को देखना चाहिए। चलो रोहित शर्मा इस सीरीज में हाईएस्ट रन स्कोरर तो बन जाएगा। वो 122 था ना, तो 121 पे है वो, ये तो हो जाएगा कम से कम। चलिए जी, पहली बॉल उनका, पहली बॉल पे एक रन आया था और रन आउट हो गया था, दूसरे रन पे रन आउट हो गया था। करो भाई करो, खेला चालू करो भाई। एक रन आया है। देखो जब Afghanistan आया है वो सत्रह रन की सोच के नहीं आया था, वो बारह तेरह रन की ही सोच के आया था। सच्चाई तो ये है, देखो फुल टॉस बॉल मिस हो गई है, रन आउट भी बच गया है। फुल टॉस बॉल मिस हो गई है रोहित से और रन आउट भी मिस हो गया है। एक रन।
दो बॉलों में अगर ग्यारह चाहिए होंगे और तब रिंकू आएगा, उसका क्या फायदा है? मैं, मेरे तो समझ में नहीं आ रहा यार, रिंकू को आप कैसे रोक सकते हो यार आने से यार? ऐसी क्या मजबूरी थी जो रिंकू को रोक रोक के बैठी है? मेरे तो समझ में नहीं आया। पहला बॉल रिंकू को खेलना बनता था, वन डाउन पे आपने खड़ा कर रखा है रिंकू को, कोई सेंस समझ में आ रही है? बस ये गिर लो पढ़ लो ये कर लो, ये गिर लो पढ़ लो ही तो बात होती है ना। रिंकू सीधा खड़ा रहता है, इतना फोकस रहता है उसका, वो अपने पैर वहीं जमा के खड़ा रहता है, वो हिलता डुलता नहीं है, वो आखिरी टाइम तक बॉल देखता है। दूसरी पे दो रन, चार में पंद्रह चाहिए। ये बहुत गलत डिसीजन है ये, रिंकू को ना भेजना बहुत गलत डिसीजन है ये। अब जो करना है यहां से रोहित को करना पड़ेगा। रोहित शर्मा रिंकू का आना बनता था यहां। ओबे भाई छक्का हो गया भाई फाइनली। नौ रन चाहिए, तीन पे नौ चाहिए। जो करना है रोहित को करना पड़ेगा, क्योंकि रिंकू बाहर खड़ा हुआ है यार, रिंकू बाहर खड़ा हुआ है। वो जायसवाल के पहले शॉट शॉट से पता लग गया आपको, जायसवाल के पहले शॉट से पता लग गया था आपको वो कॉन्फिडेंट नहीं है। तीन पे नौ चाहिए भाई लोगों, तीन पे नौ। खिंच के रख मीटर, खिंच के रख मीटर रोहित, मार एक और, यस, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। बेसिक ठीक नहीं रखोगे तो मार पड़ेगी बॉस। तीन रन, दो बोले तीन रन। पहला फुल टॉस मिस हो गया था रोहित से, डाउन द लेग था। रोहित ने कुछ ऐसा ही एक मैच निकाला था, मुझे याद आ रहा है न्यूजीलैंड में भी शायद, मुझे मालूम नहीं है वो सीरीज वही थी क्या फाइव जीरो वाली, एक ऐसा ही था, टीम सऊदी के लगाए थे, बहुत लंबे लगाए थे। क्या बोलती है जनता? दो में तीन, दो बॉल में तीन चाहिए बॉस। रोहित खत्म करना पड़ेगा भाई तेरे को। गैप में मार डबल भाग, गैप में मार डबल भाग।
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। सिंगल नहीं लेना भाई, सिंगल नहीं लेना लड़को, सिंगल नहीं यार, सिंगल नहीं चाहिए था यार भाई। ओ नहीं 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 नहीं, गलती हो गई, गलती हो गई, गलती हो गई यार। एक में दो, गलती हो गई भाई, गलती हो गई रोहित से यार। जायसवाल कहीं अब दूसरा सुपर ओवर ना आ जाए कहीं। एक में दो चाहिए भाई। रोहित को रेडी रहना है भाई, कहीं बॉल मिस ना हो जाए, पीछे ना चली जाए। रेडी रहना है भागने के लिए, थोड़ा लंबा पैर करके रखे पहले ही अपना। दूसरा सुपर ओवर नहीं चाहिए बॉस, दूसरा नहीं चाहिए भाई, प्लीज यार नहीं चाहिए दूसरा भाई, एक बहुत है यार। रोहित क्या बातें कर रहा है, शायद सुपर ओवर की बात कर रहा है। सारे फील्डर बाउंड्री पे खड़े हुए हैं, ये क्या हो रहा है? रोहित बाहर जा रहा है, रोहित बाहर जा रहा है, रोहित बाहर जा रहा है, परमिशन ले ली है क्योंकि लास्ट बॉल खेलनी रिंकू उसने है। रनर आ रहा है, रनर आ रहा है, रिंकू आ रहा है ताकि तेज भागे थोड़ा। ये अच्छा, ये अच्छा डिसीजन है मेरे हिसाब से, ये बढ़िया किया है क्योंकि देखो अल्टीमेटली बॉल खेलनी है जायसवाल ने, बॉल जायसवाल ने खेलनी है, नॉन स्ट्राइकर एंड पे खड़ा होना है रिंकू ने, तो मेरे ख्याल से ये ठीक डिसीजन है, मेरे को लगता है ये बढ़िया डिसीजन है क्योंकि सिर्फ भागना है ना आपको, तो अगर कहीं एक आध कदम पीछे रह जाए तो मुझे लगता है रोहित ने ये ठीक डिसीजन लिया। अबे हरामियों, गेम खेल गया रोहित, गेम खेल गया भाई, रोहित गेम खेल गया और वो हंस रहे हैं सारे बाहर जब गया, टीम मैनेजमेंट हंस रही है बाहर, कह रही है भाई ये ये तेरे दिमाग में कैसे आया। मुझे लगता है ये गेम खेल गया और ये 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 ठीक है, ये बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अरे तुम हरामियों, तुम नबी नबी कैसे भागा है तीन रन लास्ट, वो देखो जरा, हमें बता रहे हो यार, कमाल है यार भाई। चल वो बाहर बैठ के हंस रहा है भाई, जायसवाल बेटे कुछ कर लियो, फिर टाई नहीं यार मत करो यार, एक ओवर और टाई यार भाई, झूठ लिख रहे हो यार तुम। अबे तेरी तो यही मुझे लग रहा था, एक और सुपर ओवर भाई साहब, लो भाई साहब एक सुपर ओवर और, एक सुपर ओवर और।
ये मैच खत्म काहे नहीं होता है बे? <laughs> भाई मैं बता रहा हूं, रिंकू को भेजना चाहिए था। यशस्वी जायसवाल फॉर्म में नहीं है, यशस्वी जायसवाल का कोई लेना देना था नहीं, और सॉरी यशस्वी जायसवाल फॉर्म में तो है, इस मैच में वो टच में नहीं है। तो मुझे ये डिसीजन बिल्कुल ठीक लगा नहीं है, बिल्कुल भी। क्या बोलती है जनता, ठीक बोल रहा हूं गलत बोल रहा हूं? यशस्वी जायसवाल को नहीं भेजना चाहिए था, वो मिस हिट कर चुका है। Rohit Sharma की स्माइल देखो, उसने गेम तो ठीक खेला था, देखो गेम तो ठीक खेला था, लेकिन वो पड़ उल्टा गया है। पहली बॉल पे जो मिस हो गया ना, और देखो इसने, ये जायसवाल ने अच्छा नहीं किया। Rohit Sharma तो अपना काम करके चला गया था, Rohit Sharma तो अपना काम करके चला गया भाई, दो छक्के मार गया वो। पीयूष कह रहा अब रिंकू दोबारा नहीं खेल पाएगा भाई, बताओ फिर ये क्या, ये तो नुकसान करवा बैठे हो। अरे ये मर, ये मैच मरवाया इसने बिना मतलब के, ये टाई होना बनता ही नहीं था। दो छक्के मार दिए, दो छक्के मार दिए थे उसने रोहित ने। यशस्वी जायसवाल ने बिना मतलब टच में नहीं है ना वो, ये फैसला ही गलत है। अब देखो इसने इतना जोर से मारने की कोशिश की है जायसवाल ने, अरे थोड़ा सा पुश करता ना गैप में, गैप में पुश करता कमाल हो जाता, डबल भाग लेता। अब कौन करेगा पहले, क्या चल रहा है भाई बता दो जरा। अबे जगराता हो गया, मैच नहीं हो गया, जगराता हो गया यार। अच्छा हुआ लाइव ही हैं हम लोग, नहीं तो बार बार कैसे लाइव आते। क्या यार जायसवाल यार भाई यार, वो याद है तुमको श्रीलंका में एशिया कप था, वो आखिरी में ऐसे पुश करके भाग गया था कि चलो यार आखिरी में पुश करके भाग जाते हैं। आ गया रिंकू, रिंकू आ गया, ठीक है ठीक है ठीक है, फिर बढ़िया है, फिर बढ़िया रिंकू आ गया तो वाह भाई वाह, मजे ही हो गए यार। <laughs> डबल Super Over, डबल धमाका, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है। चलो जी अब आया मेरा असली पेयर, अब मेरा पेयर आया भाई, अब मेरा पेयर आया है जो मैं कह रहा था। भगवान का लाख लाख शुक्र है हम बच गए, ठीक है। रोहित शर्मा एंड रिंकू वापिस आ रहे हैं जी। प्रशांत पीयूष, रोहित ने गेम मरवा दिया, धन्य हो भाई का, वाह रे कप्तानी वाह, रिंकू को पूरा वेस्ट कर दिया। ओ भाई नहीं, डिसीजन गलत था, रोहित का डिसीजन गलत था। रोहित ने गेम मरवा दिया तब होता जब वो दोनों छक्के भी ना मार के जाता। हाँ ये डिसीजन गलत था कि रिंकू को आप यार, रिंकू को पहला बॉल खिलाते यार आप, या at least non striker end पे तो रखते।
और आखिरी आखिरी बॉल पे ना जायसवाल को ये दिमाग लगाना चाहिए था कि बेटा तू बस टच करके पुश करके भाग जा, बहुत बड़ा गैप था। आप मिड विकेट पे देखो कितना बड़ा गैप है, गैप ही गैप नजर आ रहा, कोई बंदा नजर ही नहीं आ रहा था। पीयूष कह रहा है लगता है पीछे से छोटू ने रूल चेंज करवा दिया। छो, छोटू का काम बढ़ गया काफी। छोटू कह रहा भाई स्क्रिप्ट लिखो जल्दी, लिखो जल्दी। पहला सुपर ओवर टाई, दूसरा ओवर सुपर, दूसरा सुपर ओवर अब खेला जा रहा है भाई। पहले मैच टाई, पहले मैच टाई, उसके बाद सुपर ओवर टाई। अब देखते हैं भाई क्या बनता है। चलो जी, रोहित शर्मा फिर आ गया। <laughs> ये मैच है, खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा यार। राहुल द्रविड़ को देखो कितना काम हो रखा है, हैं? काम देखो, जैसे शादी में मेन बंदा नहीं होता जिसको बहुत काम होता है, वही बना हुआ है इस टाइम पे। कभी भाग रहा है, कभी इधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है। करा दो यार, करा दो, मैच खत्म करा दो यार। देखो कन्याएं बेचारी वेट कर रही हैं, ऐसे नहीं होता है यार। कितने रन चाहिए इंडिया से? साढ़े तीन सौ सब्सक्राइबर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सब भाइयों का, उसको बढ़ाते चले जाएं आगे। Thank you so much. Match नहीं हो गया यार आज तो, कमाल ही हो गया, मतलब यार कमाल ही हो गया। कितने रन चाहिए भाई? रोहित शर्मा कह रहा मेरे दो मैच खराब हुए थे, मैं आज ही तीन तीन बार बैटिंग लेके जाऊंगा, दो मैच खराब हुए थे मेरे। आ, देखो यार चौदह पंद्रह रन तो चाहिए एटलीस्ट, चौदह पंद्रह रन चाहिए आपको। आ, नहीं नहीं मैं तो प्रैक्टिकल कह रहा हूं, मैं मिनिमम कहता हूं हमेशा, मैं मिनिमम की डिमांड रखता हूं। चौदह पंद्रह रन तो आपको मिनिमम चाहिए, क्योंकि यार हमारे वाले भी फुल टॉस डाल रहे हैं ना, ये चीज समझनी चाहिए। चलिए जी, पहला बॉल रोहित शर्मा, छह रन। अबे यार भाई क्या फ्लैट छक्का मारा है भाई, भाई बंदा टच में आ गया। रोहित शर्मा ने भाई कमाल कर दिया। संदीप जाट भाई कह रहे हैं अभी भाई मैंने फर्स्ट मैच के बाद आपको बोला था कि छोटू को कॉल करके बोलो अच्छी सी स्क्रिप्ट लिखे। <laughs> अबे इतनी अच्छी कौन लिखता है भाई। आ, छोटू दिल पे ले गया, छोटू बहुत जगह पे ले गया। छोटू कह रहा मैं सारी कसर निकाल दूंगा। क्या चौका आ गया फिर? और नहीं सच में, एक मिनट यार मैंने तो लिखा ही नहीं अभी छक्का भी। मारो तुम्हारी, मारो मारो, खींच के रखो। रोहित शर्मा को हर्ट किया भाई इन लोगों ने, इन लोगों ने रोहित शर्मा को हर्ट किया। वो तीन रन नहीं भागने चाहिए थे नबी को, चीटिंग की है यार उसने, एक रन था वहां पे। चले जी दो बॉल में दो आ, दस रन आ गए भाई, खींच के रखो मीटर। आज तो रोहित शर्मा का एक हाथ से भी चौका जा रहा है।
बढ़िया बढ़िया। जायसवाल को नहीं बनता था लाना यार, जायसवाल को नहीं बनता था आज। होता है कई बार आपका दिन नहीं होता है, टच नहीं होता है आपका, बिना मतलब के ओपन करा दिया। ये तो शुक्र करो, भगवान का शुक्र करो, Rohit Sharma ने दो छक्के मार दिए जाते जाते, नहीं तो मैच तो लग गया था। 212 रन करके आप टाई करके फिर सुपर ओवर में मैच लग गया, सिंगल आया है। चलिए जी, रिंकू स्ट्राइक पे आ गया। ठीक है ठीक है ठीक है, नहीं बॉल अच्छा था, बॉल अच्छा था, बॉल अच्छा था। चलो जी, कितने रन हो गए? 11 हो गए भाई, तीन में 11। एक छक्का चाहिए भाई, इन बाकी बची हुई तीन बॉलों में एक छक्का चाहिए, बाकी सिंगल डबल सिंगल डबल से भी काम चल जाएगा। ठीक है, एक छक्का चाहिए, मिनिमम छक्का चाहिए एक। भाई भाई पैसे पूरे हो गए भाई बेंगलुरु के, बेंगलुरु में जो लोग गए हुए हैं ना, हमारे तो खुद के कितने सारे लोग गए हुए हैं वहां पे, फुल पैसा वसूल भाई साहब। तीन तीन मैच देखो, तीन तीन बार बैटिंग करते हुए देखो। अबे मुझे भूख लग रही है, इतनी देर से बोल रहा हूं मैं, दो घंटे इक्कीस मिनट हो गए। ये मैच एक घंटा चौंतीस मिनट लाइव हुआ था, तब खत्म हो जाना चाहिए था। चलिए जी, रिंकू स्ट्राइक पे, मिस हो गया, ये कैसे हो गया, ये अन्याय कैसे हो गया, ये अन्याय कैसे हो गया रिंकू? एक छक्का चाहिए भाई बची हुई बाकी दो बॉलों में, अगर ये मिस हुआ है तो। और रिव्यू हुआ है, मिस हो गया भाई, मिस हो गया। रिंकू तो जा रहा है, रिंकू आउट लग रहा है मुझे, बॉडी लैंग्वेज से आउट लग रहा है रिंकू, रिंकू आउट लग रहा है भाई बॉडी लैंग्वेज से, आउट है, आउट लग रहा है, जा रहा है वो, आउट लग रहा है, आउट ही लग रहा था, पहले ही लग रहा था आउट। क्या कर दिया यार रिंकू, हम यहां रिंकू रिंकू चिल्ला रहे हैं इतनी देर से, रिंकू भाई बेइज्जती करके चला गया यार। आउट है भाई, आउट है, आउट है, आउट है, आउट है भाई। एक छक्का चाहिए आज तो, पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है रोहित शर्मा को सिंगल ही नहीं लेना चाहिए यार। रोहित शर्मा अगर खुद खेलेगा ना तो रोहित शर्मा टांग टूंग देगा, रोहित शर्मा को सिंगल ही नहीं लेना चाहिए, आज ऐसा माहौल लग रहा है। देखो बारह तेरह में मैच बनेगा नहीं, दो बॉल बची हुई हैं। किसको भेज रहे हो भाई अब? आ, कौन अच्छी हिट करेगा यार आज तो भाई किसी ने करी नहीं है। विराट नहीं आएगा, विराट तो, विराट तो रेडी भी नहीं है, विराट तो खड़ा हुआ है वैसे, विराट नहीं आ रहा है, विराट तो आएगा भी नहीं।
आउट है, आउट है, रिंकू चला जा मेरे भाई, इतना टाइम लगाते हैं डीआरएस में ये। चले जी, पहली बॉल छक्का, दूसरी बॉल चौका, तीसरी बॉल सिंगल, चौथी बॉल विकेट, पांचवी और छठी बॉल पे क्या आएगा उसी चीज को लेके हम वेट कर रहे हैं। I think Dubai better है फिर तो, दुबई बेटर है। संजू आया है, संजू आया है, चलो ठीक है जी, भेज दो आज। आज दुबे रिंकू सब, रिंकू दुबे संजू फेल ही हैं आज, कोई बात नहीं। चलो जी, हो सकता है भाई मैंने आज संजू को थोड़ा पेला है, पता लगे वो कहे जस्टिस तो मैं इसी मैच में लेके जाऊंगा। बेटे जस्टिस तो आज ही लूंगा मैं, टेंशन मत लो तुम लोग। <laughs> यार यार अगर मान लो ये भी टाई हो गया तो <laughs> मतलब फिर तो मुझे लगता है फिर तो एक काम करो, कल रख लो मैच, दोबारा ही करा लो, ऐसा ऐसा रूल होना चाहिए। अगर एक सुपर ओवर टाई हो जाए, पहले मैच टाई हो जाए, फिर सुपर ओवर भी टाई हो जाए, फिर दूसरा सुपर ओवर भी टाई हो जाए, फिर तो एक काम करो, आउट हो गया तो हम तो बॉल भी खराब कर बैठे, तो हार गए हम मैच, हम हार गए मैच। रोहित को सिंगल ही नहीं लेना चाहिए था फिर, आज रोहित को किसी पे यकीन ही नहीं करना चाहिए। ये लो करा दी बेइज्जती, इनसे बॉल ही नहीं टच होती यार। गया मैच यार, बारह रन कहां डिफेंड कर लेंगे, कहां बारह रन डिफेंड करेंगे बताओ। मैंने बोला मिनिमम चौदह रन चाहिए थे, आउट हो गया। इनसे बॉल ही ना टच होती, एक बॉल वेस्ट होगी हमारी, एक बॉल खराब हो गई हमारी, बताओ। ये चाहिए इसको जस्टिस चाहिए इसको, स्टेडियम से बाहर फेंकने आया बॉल ये। गया भाई मैच गया, गया भाई गया मैच गया। यहां से तो Afghanistan नहीं छोड़ता मैच। हमारे पास कौन सा जसप्रीत बुमराह है जो मैच बचा लेंगे। कितने सही शॉट मारे Rohit Sharma ne पहली बॉल पे, दूसरी बॉल पे। मतलब इन इन बेशर्मों को सिंगल भी ना दे अब वो।
चलो रिंकू आउट हो गया, संजू कम से कम टच कर ले यार तू। रिंकू ने चलो पहली पहली उसमें पारी में कुछ तो कुछ क्या, उसने तो बहुत कुछ करा। तू यहां पे भी भाग गया यार, तेरे को यहां से भी बॉल नहीं टच हो रही, फुल टॉस नहीं टच हो रही इनसे। इतना जोर से मारने जा रहे हैं कि बॉल बाहर फेंकने जा रहे हैं। अवेश खान घंटा ये करे मेरा अवेश खान, अवेश खान तीन बॉल में मैच खत्म कर देगा। अवेश खान तो छक्का चौका खा के उसको समझ में आता है करना क्या है। अवेश खान कुछ नहीं करता भाई। गया मैच यार, मैं मेरी तो उम्मीद खत्म हो गई है। क्या लगता है भाई कौन जीत रहा है, तुम बता दो यार। बारह रन कहां से डिफेंड हो जाएंगे यार यहां? एक ही बॉलर बारह रन डिफेंड कर सकता है, वो कर सकता है आपका मुकेश। मुकेश बॉल नहीं करा सकता। बिश्नोई, हाँ बिश्नोई विकेट ले सकता है, बट यार मार्जिन क्या है, एक एक छक्का चौके का मार्जिन नहीं है आपके पास। नहीं बिश्नोई को देख के थोड़ी उम्मीद फिर भी जागी है, बट अवेश को देख के तो बिल्कुल भी नहीं। पाजी उस्ताद जी ही अब कमाल करेंगे। नहीं पाजी उस्ताद जी नहीं कर सकते, उस्ताद जी नहीं कर सकते यार, दिल तोड़ दिया भाई इन लोगों ने। बिश्नोई के पास ये है कि विकेट टेकिंग बॉल तो है, कि विकेट टेकिंग बॉल तो डाल सकता है वो। लो जी अवेश ही कराएगा बॉल, अब बिश्नोई से बॉल ले लिया वापस। ये गुरबाज फिर आ रहा बैटिंग करने। हाँ ये आउट थोड़ी ना हुआ था। अजीब ही लेवल के प्राणी है भाई यार, क्या यार। रोहित रोहित को भरोसा ही नहीं करना चाहिए था इनके ऊपर, रोहित को सिंगल ही नहीं लेना चाहिए था। टेक जूनियर कह रहा है भाई रोहित की सेंचुरी खराब कराने में लगे हुए हैं। कर दी खराब है। यहां से अवेश नहीं जिता, अवेश मैंने तो नहीं देखा अवेश कभी भी ऐसा मैच जिता सकता है यहां से। मेरे लिए तो एक ही जीत है, अवेश पहली दो तीन बॉल अच्छी डाल दे, वो पहली दो तीन बॉल में ही चौका छक्का खाने खाने का दम रखता है भाई। कौन डाल रहा है, ये कर क्या रहे हैं? एक बारी बिश्नोई को दे देते हैं बॉल, फिर बिश्नोई कैप पहन लेता है, फिर ये ले लेते हैं, फिर ये फिर वो आ जाता है। सत्यन भाई कह रहा है ये मैच खत्म होगा जब आपके साढ़े तीन सौ सब्सक्राइबर होंगे। मेरी जान साढ़े तीन सौ तो हो चुके हैं, लेकिन मेरे को साढ़े तीन सौ के साथ साथ मेरी जान इंडिया की जीत भी चाहिए ना। चले जी बिश्नोई डाल रहा है।
बिश्नोई डाल रहा है भाई फाइनली। कमल श्रेष्ठा भाई पाजी क्या कह रहे हैं, पाजी का मैसेज हो गया था। क्रेजी फिजिक्स, ये बीकेएल द्रविड़ का डिसीजन लगता है जायसवाल को भेजना, वो गलत था, तभी हमारे पास मौका था। हैसनबर्ग, रोहित संजू को कह रहा था लास्ट पे फालतू का थ्रो करा उसने जिसमें थर्ड रन आ सकता था सुपर ओवर की। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, खाम खा का थ्रो था बिल्कुल। चलिए जी पहली बॉल, बारह रन डिफेंड करने। अवेश को देख के मेरे को उम्मीद नहीं है, बिश्नोई को देख के थोड़ी उम्मीद जागी है। मोए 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 नबी मोए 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 मोए। <laughs> पहली बॉल विकेट, छोटा बॉल डाला था लेकिन बिश्नोई के पास विकेट टेकिंग बॉल है भाई। अभी हिम्मत बना के रखनी है, अभी हिम्मत बना के रखनी है। अच्छा कैच पकड़ा रिंकू ने, अच्छा कैच पकड़ा। बारह रन डिफेंड करने बहुत ही मुश्किल है चिन्ना स्वामी में, बारह रन डिफेंड करने यार बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट होते हैं। एक विकेट और लेना है ना, एक विकेट और लेना है ना। चल चल चल, बैक कर, बैक कर भाई, बैक कर, बैक कर अपने आप को बिश्नोई, बैक कर यार। शाबाश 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 शाबाश। बेसिक ठीक रखो, फुल टॉस मत डालो, वाइड मत डालो, नो मत डालो बस। बाकी अगर सामने वाला अच्छा शॉट मारता है तो ठीक है। करीम जन्नत आ गया है, गुरबाज को स्ट्राइक पे मत आने दो। ओ बॉल अच्छा था लेकिन गुरबाज स्ट्राइक पे मत आने दे यार, क्या कर रहा है यार दुबे यार भाई, थोड़ा आगे भाग के बॉल पकड़ना यार, थ्रो मार। चार में ग्यारह चाहिए भाई, एक रन आ गया भाई। Rohit Sharma वहां से एमकेसी कर रहा है, कह रहे तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा, मैं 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 जूता लेके भागूंगा तुम्हारे सबके पीछे, रोहित को विराट को छोड़ के। सुन नहीं रहे हो तुम मेरी बातें। ओ जीत गए, क्या बात कर रहे हो यार तुम, ये बात हो गई। यस, <laughs> ओ भराओ, ओ भराओ, ओ फाइनली क्लेश खत्म हुआ।
जीत गए यार भाई यार। ओ भाई यार सेंचुरी खराब होने से बच गई रोहित की यार भाई यार। भाई साहब कमेंट बॉक्स में चलेगा बिश्नोई, ये बहुत अच्छा डिसीजन हो गया। आप लोगों ने देखा मैं लाइव में यही बोल रहा था, अवेश को बॉल देने का मतलब है गया मैच। जब बिश्नोई ने बॉल पकड़ा मैंने कहा यार बिश्नोई को देख के फिर भी थोड़ी उम्मीद जागी है, क्योंकि ये विकेट लेने के लिए जाएगा, ठीक है। फाइनली भाई मैच जीत गए, लेकिन what a match यार, what a match, what a match, what a century by. अब भाई भाई सा, साढ़े तीन लाख सब्सक्राइबर ना भाई अब हुए वसूल, अब आएगा भाई मजा। अब एक काम करेंगे, साढ़े तीन लाख नहीं तीन लाख इक्यावन हजार करेंगे भाई। हाँ इक्यावन का थोड़ा शगुन होता है ना अपने यहां, तुम समझा करो यार बात को। बहुत ही बढ़िया यार, मजा आ गया यार भाई, बिश्नोई ने कमाल कर दिया भाई। बारह रन डिफेंड। देखो भाई एक चीज आज बोलनी पड़ेगी, चलो जी अब थोड़ा लाइव लंबा हो जाएगा, दो घंटे चौंतीस मिनट से आगे चलते हैं। तो भाई लोगों बात कुछ इस तरीके से है कि मतलब ये मैच फाइनली खत्म हो गया। सबसे पहले तो यही खुशी की बात है, एक रन आया उसके बाद अगली बॉल पे आउट हो गया। ये है भाई साहब इसका, ये सुपर ओवर का हाल है, ये देख लो। हाँ ऐसे लिखता हूं मैं सुपर ओवर में, क्योंकि मुझे पता था बाद में कौन जाएगा, कौन देखेगा स्कोर कार्ड, कौन नोट करेगा। चले जी, नबी और रोहित शर्मा अब हंस रहे हैं, नबी रोहित शर्मा अब हंस रहे हैं। पहले काफी गर्मा गर्मी हो गई थी, वो ठीक नहीं था, वो गलत था, बट चलो जो भी है जैसा भी है, फाइनली मैच खत्म हुआ है, जरूरी है। लेकिन एक चीज जरूरी है यार यहां पे बोलनी, आप ये देखो आज रिंकू को छोड़ के, रोहित को छोड़ के विराट ने फील्डिंग में सब कुछ झोंक दिया। विराट ने वो जो एफर्ट लगाया है बाउंड्री लाइन पे, जो पांच रन रोके थे उसने, छक्का रोका, उसमें एक रन चलो भाग के ले लिया जब तक बॉल उठाई, लेकिन वहां पे पांच रन सेव किए। अगर वो ना होता तो वो सुपर ओवर ही ना आता। सुपर ओवर में जिस तरीके से रोहित शर्मा ने दो छक्के लगाए, फिर एक सिंगल लिया, आखिरी बॉल पे दो रन चाहिए थे, लेकिन जायसवाल भैया वो भी ना कर पाए, वो भी टाई हो गया। मतलब आज रोहित शर्मा की सेंचुरी खराब कराने के लिए हर किसी ने एफर्ट लगाई है कि खराब कर दो, खराब कर दो, लेकिन फाइनली, और अभी भी देख लो इस, इस सुपर ओवर का भी जब स्टार्ट हुआ, रोहित ने छक्का मारा, चौका मारा, तीसरी पे सिंगल लिया, चौथी पे वो, अ, रिंकू आउट हो गया, पांचवी पे भाई साहब रन आउट करा के चले गए संजू, एक फुल टॉस को भी टच नहीं कर पाए। लेकिन यार मजा आ गया भाई ये मैच देख के, फुल पैसा वसूल हुआ है, एक्चुअली फुल पैसा वसूल हुआ। कमाल की सेंचुरी, आउटस्टैंडिंग सेंचुरी रोहित की। और रोहित शर्मा कह रहा था भाई मैं दो मैच खराब कर चुका हूं अपने, लेकिन बेटे मैं यहां पे अब कितनी बार बैटिंग लूंगा, पहले मैच में बैटिंग ली, फिर सुपर ओवर में बैटिंग ली, फिर दोबारा तीन बार, आज तीन बार बैटिंग करी है। कह रहा मैं तीन बार, और 121 रन थे रोहित के, वो बाद में और रन भी बना दिए। कह रहे हाईएस्ट रन स्कोरर तो इस सीरीज का मैं ही रहूंगा, तुम्हारा भाई रहेगा। मजा आ गया यार भाई, क्या मैच हुआ है। अब रोहित शर्मा क्या बोलता है, रोहित शर्मा ने क्या बोला है, इंटरव्यू देगा, उस पर बात करते हैं। सब भाइयों का वेलकम। हम लोग तो यार दो घंटे छत्तीस मिनट से लाइव बैठे हुए हैं। मैंने नहीं सोचा था ये मैच इतना क्लोज चला जाएगा, लेकिन यार रवि बिश्नोई ने कमाल कर दिया। रवि बिश्नोई ने जिस तरीके से मैच में विकेट टेकिंग बॉल है भाई इस लड़के के पास, और ये अच्छा हो गया कि यार इन्होंने अवेश से बॉल ले लिया, क्योंकि अवेश नहीं जिता सकता था यार। अवेश पहले दो तीन बॉल में ही मैच खत्म करवा देता, ये यकीन करो आप लोग। वो पहले चौका खाता, फिर छक्का खाता, उसके बाद वो मीटिंग करता कप्तान से। तो ये उसकी खासियत है, ये मतलब हमारे उस्ताद जी की ये खासियत है, वो ऐसा ही करते हैं। मैं बिश्नोई को लेके आ रहा हूं और नबी काफी टूट चुका है, नबी काफी नाराज हो चुका है, काफी सैड है, लेकिन नबी ने वो जो तीन रन भागे बाईस के, वो थोड़े से गलत थे। रोहित शर्मा ने गुस्सा भी किया, रोहित शर्मा ने पर बाद में जाके स्लो स्माइल कर ली। वो रोहित का नेचर ही ऐसा है। ये देखो, ये खड़ा, ये बैठा हुआ है नबी, अभी की लेटेस्ट पिक्चर है ये, ठीक है। और यार फुल पैसा वसूल क्राउड का। डबल सुपर ओवर बहुत ही इंटरनेशनल क्रिकेट में ज्यादा नहीं हुए हैं, बहुत ही कम हुए हैं। आईपीएल में मुझे याद है एक पंजाब का भी हुआ था ऐसे ही, तो कम हुए हैं ऐसे, ऐसे ज्यादा नहीं हुए हैं। रवि बिश्नोई काम कर गया भाई, रवि बिश्नोई, ये वाला थंबनेल आना चाहिए। हाँ ये थोड़ी नीचे कर लो, हाँ थोड़ा प्राइवेट चीजें दिख जाती है, हाँ, ऐसे कर दो भाई साहब, बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार, कमाल कर दिए हो लल्ला, मजा आ गया भाई साहब। क्योंकि यार देखो यहां पे ना लोग वेट कर रहे थे, आप लोग एग्री करोगे इस बात से, यहां लोग वेट कर रहे थे किसी तरीके से रोहित शर्मा की सेंचुरी खराब हो जाए और हम रोहित शर्मा की कप्तानी पे गालियां निकालनी चालू कर दें। यहां पे सुपर ओवर में गलती हुई है, मैं तो खुद कह रहा हूं गलती हुई है भाई, बहुत बड़ी गलती हुई है। सबसे पहले तुमने बड़ी गलती करी है कि तुम जायसवाल को लेके आ गए। टच कई बार नहीं होता यार, किसी मैच में टच नहीं होता है आपका। भाई आप विराट को भी तो नहीं लाए ना, क्यों नहीं लाए? नहीं तो फिर विराट को ले आते। रिंकू को ही पहले ही सुपर ओवर में लाना चाहिए था, बट चलो रिंकू जब आया आ, दूसरे सुपर ओवर में बैटिंग करने, वो चलो आउट हो गया पहली बॉल पे। लेकिन संजू ने कसम खा रखी भाई, संजू कहता है ना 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 ना, मैं नहीं करके दूंगा, मैंने अगर मैच जिता दिया तो कैसे। रोहित शर्मा ने आप ये देखो पावर प्ले में, सॉरी सुपर ओवर में कितनी बॉलें खेली हैं, मैंने डायरी में लिखी है, मैं बताता हूं उसने कितने रन बनाए हैं।
पहला बॉल खेला था Rohit Sharma ने, है ना, पहला बॉल खेला रोहित ने, वो पता नहीं लेग बाय का था या क्या था, चलो एक रन लगा लेते हैं। फिर दो छक्के लगाए रोहित ने, बारह और एक तेरह, तेरह रन बनाए पहले उसमें, वो मेरे ख्याल से लेग बाय था या को, को, कुछ था, चलो चौदह लगा लेते हैं। चौदह रन बनाए पहले सुपर ओवर में रोहित ने। दूसरे सुपर ओवर में रोहित ने बनाए दस और एक ग्यारह, ग्यारह रन बनाए दूसरे सुपर ओवर में। तो वो बंदा चौदह और ग्यारह कितने, पंद्रह और पच्चीस, चौबीस पच्चीस रन, चौबीस पच्चीस रन वो वो सुपर ओवर में बना के गया। बाकियों ने क्या किया? बाकियों ने कुछ नहीं किया। बाकियों ने बता देता हूं क्या किया है। बाकियों ने एक, एक, दो, एक, दो, दो, दो रन और इधर से तीन। यार कितनी हैरानी की बात है, Rohit Sharma ne 24-25 रन बनाए पावर प्ले सुपर ओवर में और बाकियों ने किए हैं सिर्फ तीन सिंगल। यकीन करोगे, तीन सिंगल। ये तो भगवान का लाख लाख शुक्र है, ये बिश्नोई कर गया भाई, बिश्नोई बचा गया इज्जत। और उससे पहले मुकेश ने भी ठीक ठाक ही बॉल डाला है, मुकेश ने भी अच्छा बॉल डाला है, मुकेश ने खराब नहीं बॉल डाला, मुकेश भी अच्छा काम कर गया। और मतलब ये नबी का चलो ठीक है, वो उनका बातचीत हो गई आपस में रोहित की और उसकी। और ये रन आउट, विराट कोहली की फील्डिंग भाई स्टनिंग फील्डिंग थी। कैचेस देख लो, भाग के कैच पकड़ना देख लो, वो छक्का देख लो किस तरीके से बचाया उसने। फिर ये पहले सुपर सुपर ओवर की पहली बॉल पे जो रन आउट किया, ये भी आउटस्टैंडिंग था, ये भी कमाल था। और और मजा आ गया यार भाई। चलो चलो जी, अब मैच, अब क्या बात करेंगे, अब तुम्हारी बात करेंगे। जितने भी भाई लोग हैं सबका thank you. पिछले दो घंटे इकतालीस मिनट से मैं बोले जा रहा हूं, ज्यादा नहीं, अगले बीस पच्चीस मिनट का लाइव करेंगे जब तक तुम्हारे मैसेज आ रहे हैं बढ़िया बढ़िया। और नहीं मैसेज करते हैं, मैसेज कम पड़े हैं, कर लेते हैं, कोई नहीं, तीन सवा तीन घंटे का लाइव कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें जितने भी नए भाई बंधु हैं, ठीक है। चलिए जी, मैसेजेस पढ़ना चालू करते हैं। कहां तक मैसेज पढ़ लिए थे हमने? हेसनबर्ग तक मैसेज पढ़ लिए थे। रोहित ने संजू को कह रहा था बोल फालतू में। यार देखो वो जो आख, जो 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 वो था ना पहला जो सुपर ओवर था, उसमें जो आखिरी बॉल फेंकी है उसने संजू सैमसन ने, वो ठीक है, ठीक फेंकी थी, लेकिन सीधी शायद मुकेश की तरफ, मुकेश को भी थ्रो हो सकती थी, बट वो चालू क्या था, वो नबी जो था ना वो बीच में भाग रहा था। ऐसे बॉल अपने लग जाती है, कोई नहीं भागता रन यार। और उसमें भी देखो मुकेश ने अच्छा सुपर ओवर डाला था पहला, एक रन, फिर एक रन, चार एक, आखिरी की दो बॉल में नौ रन पड़ गए थे, छक्का और तीन रन। तो वहां से थोड़ा मैच भाई निकल गया था, पर thanks to Bishnoi, Bishnoi ले आया भाई मैच खींच के, दोबारा ले आया। विकेट टेक, विकेट टेकर एक ही था, और मैं इसलिए कह रहा था कि यार देखो बिश्नोई को सुपर ओवर कराया, हम लोग ना वाशिंगटन सुंदर को मैच में ही उन्नीसवां ओवर करा सकते थे, वहां अवेश को जरूरत ही नहीं थी बॉल डालने की। वाशिंगटन सुंदर ने कमाल का बॉल डाला है भाई इस मैच में। धीरज भाई कह रहा है रोहित आउट ही नहीं हुआ पूरे मैच में, रिस्पेक्ट। यार रोहित कुछ और सोच के आया हुआ था आज, रोहित कुछ और प्लान करके आया हुआ था भाई आज। दक्षित बंसल thank you भाई, लिखा कुछ नहीं है। कमल श्रेष्ठा भाई बोला था साढ़े तीन सौ सब्सक्राइबर, साढ़े तीन सौ के सब्सक्राइबर Afghanistan की सीरीज के साथ बधाई हो, इंडिया विन टू। यार इंडिया जीत गया और इतना बढ़िया मैच, देखो इतना अच्छा मैच खेल के, इतनी अच्छी पार्टनरशिप आके, इतनी अच्छी सेंचुरी आके अगर मैच हार जाते तो यार Rohit Sharma के लिए पर्सनली बहुत बुरा लगता। सीरीज तो चलो हम जीत रहे थे, सीरीज तो हार नहीं रहे थे, लेकिन रोहित के लिए पर्सनली बुरा लगता। और जो एजेंडा चमकाने वाले थे उनको एक छोटा सा पॉइंट मिल जाता, उनको आज महसूस भी हुआ होगा दो तीन बार कि नहीं नहीं यार अभी देखना रोहित को अभी बर्बाद करेंगे, अभी देखना ये मैच हारेगा, फिर हम इसकी कप्तानी पे, क्योंकि आज बैटिंग पे तो उसकी कमी नहीं निकाल सकते, आप बैटिंग में कुछ नहीं बोल सकते, आप कप्तानी में अब उन्होंने भौंकना था, अब उनको कप्तानी में भी भौंकने का मौका नहीं मिला। तो ये चीज समझो जरा। और thank you so much. S gaming कह रहे हैं इनको लगता है विराट छह नहीं मार पाएगा, पर ऐसे सिचुएशन में वो भी आ, कर सकता है, विराट को जायसवाल से ऊपर रखना चाहिए। अरे यार भाई विराट कोहली, चलो ये अगर ये सोच रहे हैं ना कि वो छक्का नहीं मारेगा, पहली बात तो वो इस ग्राउंड पे बहुत अच्छे से खेला, यहीं तो खेला है यार वो अपना क्रिकेट यार, कि आईपीएल इतने साल से यहीं खेल रहा है वो। सेकंड चीज, ये जो संजू सैमसन और यशस्वी जायसवाल, ये जो सिंगल भी नहीं निकाल पा रहे अच्छे से, अरे भाई वो गैप में खेल के वो डबल डबल भाग जाता इतनी देर में। तो ये जो इन्होंने ग्यारह रन किए ना, वो डबल डबल करके इसको सोलह सत्रह कर देता रोहित के साथ। आखिरी बॉल जो थी सुपर ओवर की, पहले सुपर ओवर की, जहां दो रन चाहिए थे आखिरी बॉल पे, अबे गैप में देख वो वो स्टेडियम से बाहर मारने की सोच रहा है। आप संजू को देख लो, आप जायसवाल को देख लो, स्टेडियम से बाहर मारने की सोच रहे हैं। जायसवाल एज ओपनर जब आएगा ना तब तू मार भाई पहली बॉल पे, अरे कम से कम यहां सिचुएशन तो रीड कर ले, आराम से पुचक करके भाग जाता। मुझे वो श्रीलंका वाले बैट्समैन की याद आ रही है, उसमें फाइनल में, उस फाइनल में नहीं, पाकिस्तान के खिलाफ जो मैच था एशिया कप का, वो ऐसे ही टुच करके भाग गया, पूरी फील्ड खोली हुई है, दो रन भाग गए वो। तो वैसा ही करना चाहिए था, लेकिन नहीं, हमें तो स्टेडियम से बाहर बॉल फेंकना है। ओम मित्तल कह रहा Bishnoi the match winner, Rinku take important catches, yes बिल्कुल।
शुभ शमिन गेमिंग करें मैं गलत था, Afghanistan लड़ना जानती है, रोहित ने तीनों मैच की पारी खेल दी, आ, मैं दुआ मांग रहा था अवेश ना करे बॉलिंग। हाँ हाँ शुभ गेमिंग भाई, तुम्हारा पहला मैसेज जो था इस लाइव में सबसे पहला मैसेज तुम्हारा ही रीड किया था और सबसे घटिया मैसेज किया तुमने कि इन इस टीम के खिलाफ थ्री जीरो क्या करके करोगे। अगर कहीं खुदा ना खास्ता मैच हार जाते तो ये Afghanistan को तुम ही अप्रिशिएट, तुमको तुम तुम फिर ये बोलते कि देखो मैच हार गए इनके खिलाफ। मुझे लगता है सबसे परफेक्ट जवाब तुम्हें ही मिला है इस लाइव में और Afghanistan ने दे दिया। बॉस, Afghanistan को हल्के में लेने की गलती कभी मत कर देना। इस वर्ल्ड कप में तीन चार टीमों ने हल्के में लिया था, Afghanistan नोच के खा गया उनको, ये चीज याद रखना। शिवे मल्होत्रा कह रहे हैं आज सिर्फ रोहित का दिमाग से जीते हैं हम, वरना कब के हार चुके होते, बहुत पहले के। लेकिन यार आखिरी ओवर में आपको बिश्नोई को क्रेडिट देना पड़ेगा, वो बॉलर दिलेर है यार। देखो मुकेश के साथ एक दिक्कत हो रही थी जब वो फाइनल ओवर डाल रहा था मैच का, सुपर ओवर नहीं फाइनल ओवर, उसमें मैं बार बार यही सोचे जा यार वाइड यॉर्कर क्यों डाल रहा है, ये वाइड यॉर्कर डालने वाले मुझे समझ में नहीं आते भाई। अगर मान लो तुम्हें बॉल मिस हो गई, तुमने एक डॉट करवा दी, मान लो करवाई भी थी, अरे वो बैट्समैन नॉट आउट ही खड़ा है, जड़ में बॉल डालो, एलबीडब्ल्यू करो, बोल्ड करो, चांस तो लो, अल्टीमेटली वो मार तो देगा ही तुमको, वैसे भी मार देगा चौका छक्का, तो वो नेगेटिव बॉलिंग होती है, बाकी तो पता नहीं यार। और Rohit Sharma ने भाई जान लगाई आज पावर सुपर ओवर में भी और मैच में भी, बहुत तगड़ा मैच हुआ। क्या क्या एंड हुआ है सीरीज का यार, लाजवाब, बहुत ही बढ़िया। अब अच्छे से टेस्ट क्रिकेट को एंजॉय करेंगे India versus England. लक्ष्य परमार कह रहे हैं GOAT batter, GOAT six hitter, GOAT captain Rohit Sharma. आज बेचारे हेटर्स का क्या हाल होगा, तुम लोग हेटर्स की नहीं समझ रहे हो, हेटर्स की सोचो जरा। हाँ सब्सक्राइबर भाई एकदम मीटर चला दो भाई, सब्सक्राइब जितने भी नए लोग हैं मीटर चला दो। टाइटल हम लोग लाइव के बाद चेंज कर देते करते होते हैं, हमारा थोड़ा टाइटल का इशू रहता है भाई लोगों, थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना उसको लेके। राजेश बिश्नोई, अरे बिश्नोई भाई अभी बिश्नोई के ही गुण गा रहे थे हम यार। देखो रिंकू, रिंकू के बगैर मैं कल्पना भी नहीं कर सकता कि टीम इंडिया वर्ल्ड कप में ग्यारह में उसको ना रखे। मैं ये इमेजिनेशन में भी नहीं, मतलब मैं इमेजिन भी नहीं कर सकता। साथ में बिश्नोई, लड़का विकेट टेकर है भाई। बिश्नोई को लेके मैं हमेशा वकाल, वक, वकालत करता हूं बिश्नोई की। यशस्वी जायसवाल जैसा पागल ओपनर चाहिए होता है, लेकिन यहां सुपर ओवर में वो कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, कुछ आउटस्टैंडिंग, जरूरत से ज्यादा ट्राई कर रहा था। Rohit Sharma ने जो छक्के मारे हैं, Rohit Sharma ने जो सुपर ओवर में छक्के मारे हैं, अरे वो खड़े खड़े मारे हैं उसने, वो खड़े खड़े करा मेरे एल पे बैठता है सुपर ओवर, मैं नहीं, मैं नहीं कोई डरता डरता किसी से, खड़े खड़े मार दिए उसने। ये तो शुक्र करो रिंकू आउट हो गया पहली बॉल पे, नहीं तो रिंकू ने तो वहीं पे चमका देना था इनको।
अक्षय गायत्रा कह रहा है Bishnoi OP, at least Rohit and Rinku की मेहनत तो खराब नहीं होने दी। बिल्कुल, सबसे बहुत ही खराब लगता, इतना ज्यादा माहौल अच्छा था, लेकिन अगर मैच हार जाते ना सुपर ओवर में, स्पेशली दूसरे सुपर ओवर में, बहुत ही खराब लगता, नींद नहीं आनी थी फिर, एक्चुअली नींद ना आती। कृष्णा भैया चाह के भी Afghanistan के लिए खराब नहीं लग रहा। नहीं नहीं यार, अफगानि भाई एक बार Afghanistan के लिए तालियां हो जाएं यार, दिल से रिस्पेक्ट है भाई इस टीम की। ये, ये लड़के ना लड़ते हैं भाई। नबी ने थोड़ा सा चिरकुट सा काम करा था, जो कि मुझे लगता है कि ऐस, ये करते नहीं है अक्सर ऐसा, बट उसने छोटा सा चिरकुट काम करा है, वो नहीं करना चाहिए था, बट लड़ी है भाई ये टीम। मैं तो Afghanistan को हमेशा एशिया में बहुत ही ज्यादा, मतलब इंडिया के बाद मैं इनको बहुत ही ज्यादा रेट करता हूं इस टीम को। क्यों करता हूं इनको बहुत ज्यादा रेट? क्योंकि पाकिस्तान दो कौड़ी की टीम है यार। पाकिस्तान की टीम का बिना मतलब के इंडियन मीडिया, यहां की जो दोगली मीडिया है, ये जिन्होंने अपना बाप बना रखा है पाकिस्तान को, अरे ये अप्रिशिएट करते हैं पाकिस्तान को, कह के आउट करता है, कह के आउट करता है, कौन कह के आउट करता है? कह के आउट करने वाले को कह कह के छक्के मार रहे हैं वो। बाकी थ्री जीरो हो चुका है न्यूजीलैंड में, जाके देखो। Afghanistan भाई साहब लड़ती है टीम, और अगली टीम होगी एशिया में नेपाल की, जो इसी तरीके से लड़के लड़ती है भाई वो टीम। Afghanistan, नेपाल भी बहुत तगड़ी टीम है, देखना वो लड़के भी बड़ी बड़े ही मतलब पक्के आए हैं, वो भी पक्के आए हैं वहां से नीचे से। हाँ बिल्कुल बुरा नहीं लग रहा है। आगे कृष्णा कह रहा है मुजीबुर रहमान पे मैक्सवेल का कैच छोड़ दिया था ऑस्ट्रेलिया मैच में, एंड उसी दिन हुआ वर्ल्ड कप हार गए थे। अब ऑस्ट्रेलिया को भी हरा दिया था भाई दिवे Afghanistan ने। जो लोग बाद में वर्ल्ड कप जीते ना, उस चैंपियन टीम को भी Afghanistan ने हरा दिया था। अब अगर तुम कैच नहीं पकड़ोगे बिल्कुल हाथों वाला भाई, फिर मैक्सवेल कहां छोड़ता है? मैक्सवेल नहीं छोड़ता, वार्नर नहीं छोड़ता, ये तो लोग छोड़ते नहीं है फिर तो। ये तो बात है। Kritraj Karan Singh, best T twenty ever, एक सौ नब्बे की partnership plus super over twice, बिल्कुल। और उस, उस कप्तान की सेंचुरी आई है जिसको लोग कह रहे थे ये तो टी ट्वेंटी में बर्बाद हो चुका है, इसका तो कोई लेना देना ही नहीं है। आज आ नहीं रहे वो लोग। भाई मैं तो लाइव के स्टार्टिंग में रो दिया था भाई, गालियां इतनी खाई हैं मैंने रोहित के लिए, क्या करूं, बट कोई दिक्कत नहीं, आज रोहित ने लाज रख ली भाई मेरी, सीरियसली। हेसनबर्ग, जस्टिस को संजू मिल गया है, जस्टिस को संजू मिल गया पाजी, सही बात है। संजू सैमसन को जस्टिस नहीं मिला है, संजू को जस्टिस, संजू को जस्टिस नहीं मिला है, जस्टिस को संजू मिल गया है। ये अच्छा पॉइंट है भाई तेरा, ये बहुत अच्छा पॉइंट है।
चलिए जी, मैं रोहित के इंटरव्यू की वेट कर रहा हूं, एक बार रोहित का इंटरव्यू आता है उसके बाद देखते हैं क्या बोलता है भाई, क्या बोलेगा, हंसेगा ही और क्या। जब पहला ओवर सुपर, जब सुपर ओवर टाई हो गया ना, सुपर ओवर भी टाई हो गया, वहां पे आप लोगों ने देखा होगा राहुल द्रविड़ एंड कंपनी सारी हंस रही थी, सारे लोग हंस रहे थे। आज मैंने पहली बार विक्रम राठौर को भी हंसते हुए देखे, इसके दांत सड़े हुए, मैंने तो आज देखा इसके विक्रम राठौर के। अलादीन गेमिंग 125, ये लोग जो सिर्फ चैट में संजू को ट्रोल कर रहे हैं, तुम लोग महान हो, बाकी लोग भी आउट हुए हैं रोहित और रिंकू के अलावा, पर ट्रोल सिर्फ संजू हो रहा है। नहीं नहीं, मैं जवाब देता हूं उनकी तरफ से, ट्रोलिंग अलग होती है। संजू के लिए जितना शोर मचता है ना भाई, क्या नाम है तुम्हारा, अलादीन गेमिंग, संजू के लिए जितना शोर मचता है ना, संजू के लिए मैं भी हमेशा आवाज उठाता हूं कि यार लड़के के साथ गलत होता है, बट जब सामने से लड़का अपने लिए कुछ ना करे ना, ऐसी निकम्मी औलाद को तो बाप भी छोड़ देगा एक टाइम पे कि है ही निकम्मा, छोड़ो इसको। ये गलत है भाई, अपने आप के लिए भी लड़ना होता है। अभी उसकी वनडे में बहुत अच्छी पारी आई है, बहुत बढ़िया, मैंने क्रेडिट देता हूं मैं उसको, हम साउथ अफ्रीका में जीते हैं। लेकिन संजू सैमसन ना तो ये आईपीएल में बड़ा धमाका करता है, कोई 700-800 रन बनाता है, नहीं, जस्टिस मांगने के लिए फौज आ जाती है। अरे पहले वो खुद तो करे, खुद तो अच्छा करे ना यार। क्या वो, चलो मैच में आउट हो गया, क्या वो यहां पे सिंगल भी नहीं ले सकता था? दोबारा मौका मिल गया था, हो सकता है भाई वो दो छक्के मार देता, हम सारा क्रेडिट हो सकता है बिश्नोई को ना देके संजू को ही दे देते। अपने लिए नहीं लड़ता है वो, अपने लिए वो जस्टिस नहीं मांगता है। जस्टिस को संजू मिल गया, संजू को जस्टिस नहीं मिला है। नंदीश कुमार कह रहे हैं एमआई पोस्ट देखो भाई, देखेंगे भाई, अभी ट्विटर पे चलेंगे, थोड़ी देर में चलेंगे अभी, ठीक है। अंशु टेन, भैया अब जाकर सुसु किया है, आराम मिला है। भाई मैं भी रोक के बैठा हुआ हूं, दो घंटे तिरपन मिनट से रोक के बैठा हुआ हूं। सुसु भी भाई मुझे लगता वापस चढ़ गया, ऊपर ही आ गया कहीं ना कहीं। अंशु टेन, अच्छा तुम ही थे क्या? सोमिष्ठा श्रीवास्तव, भाई रोहित से बुरा कोई नहीं पेलता क्रिकेट में आज की डेट में, लेकिन Afghanistan फाइटिंग फोर्स बनता जा रहा है। राशिद नूर के आने के बाद ये वर्ल्ड कप में खतरनाक होंगे। खतरनाक क्या होंगे? Afghanistan के हाथों एक बार फिर पाकिस्तान को जलील करा देंगे। और बताओ तुम, भाई को तुम ऑर्डर दिया करो, भाई ने तो तपस्या पे बैठना, भाई ने तो मंत्रों पे बैठना, भाई काम कर देगा।
देखो मैं सुबह सुबह साढ़े पांच बजे मंत्रों पे, पांच बजे मंत्रों पे बैठ गया था, अपना हल्का फुल्का टोस्ट वगैरह खा के मैं पांच बजे मंत्रों पे बैठ गया था। पहले पाकिस्तान को जलील कराया, उसके बाद मैंने कहा भाई Rohit Sharma के तो रन चाहिए। आज Rohit Sharma से ज्यादा मैं प्रेशर में था। भाई को बताया करो तुम, टेंशन नहीं लेनी है तुम लोगों ने। और Afghanistan भाई बिल्कुल टीम है भाई, Afghanistan मानना पड़ेगा। आज मुझे लगता है Afghanistan को ज्यादा नाराज नहीं होना चाहिए, बहुत पॉजिटिव है उनके लिए, सीरियस में पॉजिटिव है। बहुत अच्छा खेले हैं यार वो लोग, बहुत अच्छा खेले। दो सौ बारह में यार बड़ी बड़ी टीमें घुटने टेक देखती हैं, वो लोग दो सुपर ओवर खेल के गए। Afghanistan को एक चीज का बुरा लग रहा है कि यार भाई हम लोग ना, हम लोग बारह रन चेज नहीं कर पाए। देखो बारह रन तो उनके बनते थे, पर बिश्नोई को ओवर दे के पूरा गेम घुमा दिया। पीयूष राठौर, ए भी भाई अगर यही छपरी होता तो, अगर यहां छपरी होता तो कहां, किसकी जगह पे, बॉलिंग में? नहीं बॉलिंग में कर सकता था यार, हार्दिक भी जिता सकता था, ऐसी बात नहीं है, जिता सकता था हार्दिक। हार्दिक नहीं यार देखो प्लेयर तो अच्छा है वो, प्लेयर पे कभी मैं सवाल नहीं उठाता, प्लेयर ठीक है वो, एक सौ चालीस प्लस डालता है, बैटिंग प्रॉपर करता है, बकैती ज्यादा करता है ना, छपरी हरकतें चिरकुट हैं, और कोई लक्षण माड़े हैं बस, और कोई दिक्कत नहीं है। Gaganjeet Singh Vaid, Rohit Sharma you beauty bro, मजा आ गया, दिन बन गया, आराम से रिलैक्स होके कल शाम को लाइव आएंगे साढ़े नौ बजे, सब भाइयों से दोबारा आज के बारे में चर्चा करेंगे। आराम से मस्त टांगे चौड़ी करके आराम से सो जाओ आज, टेंशन नहीं लेनी है, माहौल जम गया भाई साहब। अब टेस्ट क्रिकेट की आराम से तैयारी करेंगे, ठीक है, आराम से। कोबरा भाई, MI versus Punjab IPL दो हज़ार बीस, India vs Afghanistan जनवरी दो हज़ार चौबीस, इतिहास के दो महान मुकाबले। <laughs> अच्छा हाँ, वो डबल डबल हुआ था ना, सुपर ओवर डबल हुआ था उसमें भी। चलो पाजी, किसी इतिहास में तो पंजाब का नाम है, बाकी नेक्स्ट लेवल मैच, क्या स्वाद आया है। <laughs> मजा आया यार मैच में, रियली बहुत ही मजा आया, स्वाद आ गया मैच में। आ, संजू के जितने फैंस हैं अब तो चुप हो जाओ, उसमें टैलेंट नहीं है, एक्सेप्ट it. नहीं नहीं यार देखो वो वो अपने साथ जस्ट, वो अपने साथ अच्छा नहीं करता। संजू को सोचना पड़ेगा यार, वो अपने साथ अच्छा नहीं करता। अब आप कहोगे भैया उसके साथ भी तो लोग अच्छा नहीं करते, मैं मानता हूं, आपने एक मैच में मौका दिया, एक मैच में क्या ही उखाड़ लेगा वो यार, दो बार मौके मिल गए थे ना आज तो बैटिंग में। Rohit Sharma भी तो यही चीज कह सकता था ना कि भाई मैंने तो मैच में रन बना दिए, अब मैं सुपर ओवर में मैं क्यों बनाऊं। सुपर ओवर में पच्चीस चौबीस पच्चीस रन पेल के चला गया वो अकेला, और बाकी लोगों ने कितने बनाए, तीन रन बनाए बाकी लोगों ने, सोचो जरा। इसीलिए डायरी पे लिख रहा था मैं एक एक करके। एस गेमिंग लिखा कुछ नहीं है, thank you भाई।
प्लेयर ऑफ द सीरीज किसको मिला है? प्लेयर ऑफ द सीरीज है जी शुभम दुबे, शिवम दुबे, और प्लेयर ऑफ द मैच है Rohit Sharma. और क्या मैच हुआ है यार, क्या मैच हुआ है यार भाई, क्या मैच हुआ है यार, मजा आ गया। अच्छा हो गया यार, हम लोग एक ही लाइव किया हम लोगों ने, हम लाइव थे आराम से, ठीक है थोड़ा लंबा हो गया बट मजा आया अपने को, तो मजा आया। बार बार कौन आता यार, मैं तो इंट्रो बना बना के ही परेशान हो जाता, नहीं मजा ही आ गया यार। बाकी स्टार्टिंग में इमोशन आप लोग चेक कर लीजिएगा भाई यार, मैं तो इमोशनल हो गया यार, मेरे गिरधारी भाई ने rula diya यार, भाई यार क्या करता है यार ये, मजा आ गया। आज हेटर्स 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 Rohit Sharma के जितने हेटर्स हैं और जो मुझे भी गालियां निकाल रहे थे, अरे तुझे क्या पता, तुझे क्या पता, लग गया पता बेटे, हम गलत आदमी के साथ, नकली आदमी के साथ खड़े ही नहीं होते हैं। हां वो लोगों को बुरा लग रहा होता है, लोगों को खराब लग रहा होता है, लेकिन हमें पता होता है बंदा ठीक है। और मेरी तो एक ही, मेरी पहली, मेरी फर्स्ट रिक्वायरमेंट क्या होती है किसी के साथ दोस्ती करने में, किसी के साथ बातचीत करने में, कि क्या वो हरामी तो नहीं है? अगर नहीं है वो अपना दोस्त है। क्या वो, वो तो नहीं है कि हम बात करें दिल से और वो बात करे ऊपर ऊपर से, तो ये भी हरामीपंती होती है ना। तो Rohit Sharma हरामी नहीं है, इसलिए मैं उसके साथ रहता हूं। राजेश बरवाल, यंगस्टर्स यंगस्टर्स लगे रहते हैं, ये जितवाएंगे वर्ल्ड कप, सही बात है। आज कौन से यंगस्टर ने साथ दिया भाई? रिंकू, रिंकू, रिंकू को आप यंगस्टर बोलें, जो मर्जी बोलें, पर रिंकू तो भाई अपनी, रिंकू ने तो यार पंद्रह टी ट्वेंटी खेले, पंद्रह के पंद्रह टी ट्वेंटी में वो बंदे ने यार भाई भरोसा जीता उस लड़के ने। उसका काम है मैच खत्म करना, उसका काम ये नहीं है पांचवें ओवर में खड़े कर दो उसको बैटिंग के लिए, लेकिन वो लड़का वो काम भी करता है, तो ये तारीफ होनी चाहिए भाई उस लड़के की। कोबरा भाई आगे कह रहे हैं, अलादीन भाई तू रहन दे, आईपीएल में उसने तीन सौ साढ़े तीन सौ रन से, यही तो मैं बोल रहा हूं, मैं संजू के लिए स्टैंड लूंगा, हम सब लेंगे। क्या संजू सैमसन सात सौ आठ सौ रन का आ, सीजन खेलेगा? क्यों नहीं खेल सकता? टॉप थ्री में बैटिंग करता है, नहीं, नहीं करेगा। तीन सौ साढ़े तीन सौ रन बनाता है भाई, ज्यादा रन नहीं बनाता और जस्टिस चाहिए इस हिसाब से। तो प्रभ सिमरन ने साढ़े तीन सौ किया, फिर तो पाजी को भी धरने पे बिठवाएंगे, बिल्कुल सही बात है भाई। आंखें खोल लो, इतना अंध, नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, नहीं संजू को पहले अपने साथ जस्टिस करना पड़ेगा भाई। शर्मिष्ठा मुखर्जी, रिंकू के हाथ में सोफे, रिंकू के हाथ में सोफे की कुटाई देखनी है। अच्छा रिंकू के हाथों से सोफे को कुटते हुए देखना है। रिंकू नहीं छोड़ता किसी को, रिंकू सोफा, ये टेपिया, ये, ये, ये सच में ये पैरों में ले आएगा।
रिंकू नहीं छोड़ता किसी को। अगर रिंकू अठारहवें, उन्नीसवें, बीसवें ओवर में खड़ा है ना, ये आदमी क्या कर बैठेगा इसको खुद नहीं पता रिंकू को। और इससे बात करो ना यार, तूने क्या किया, बात पता कैसे करता है भैया, बस हो जाता है, कर देता हूं, है ना, कर लेता हूं मैं। अरे भाई कर देता हूं मतलब ऐसे कैसे कर देता हूं यार, वही तो पूछना है तेरे से, बता नहीं पाता वो, शर्मिला सा है ना, थोड़ा शर्मा जाता है बेचारा। एफ एफ फोर कुछ करके आईडी है, India versus New Zealand, Bangladesh Afghanistan, these are the best T twenty matches, India versus New Zealand. यार नहीं मुझको याद नहीं आ रहा कौन कौन से मैचेस कह रहे हो तुम, बट चलो जी रिंकू को ट्रॉफी दे दी है, रिंकू और जायसवाल को। आ, तो रोहित शर्मा, लेकिन रोहित शर्मा बहुत ही प्लीज्ड है, बहुत ही रिलैक्स है, क्योंकि जो मर्जी को हो भार था भाई, उसके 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 सिर के ऊपर भार था, बोझ था उसके सिर के ऊपर, क्योंकि प्रेशर था भाई, जो मर्जी कहो वहां प्रेशर था, क्योंकि बीसीसीआई ने सबका फुद्दू बना रखा है। बीसीसीआई ने किसी को भी ये भरोसा नहीं दे रखा है, चाहे वो रोहित है चाहे वो कोई भी है, ऐसा भरोसा नहीं दे रखा है कि तुम हमारे ये हो, कप्तान हो, नहीं, इन्होंने सबका बेवकूफ बना रखा है। तो ये कब क्या कर दें, मुकर जाएं, क्या करें, कुछ नहीं। तो अल्टीमेटली आपको बस परफॉर्म तो करना ही पड़ेगा। तो ये एक अच्छी चीज है। कोबरा भाई कह रहे हैं आज अर्शदीप को किस किसने याद किया? भाई देखो आ, भाई देखो अवेश खान के आगे तो मैं याद करूंगा, सीधी सी बात है। सोहम सूर्यवंशी लिखा कुछ नहीं है भाई, thank you so much. R R R S gaming भाई मेरे पास सुपर चैट के लिए पैसे नहीं है भाई। मैं देखो आज थोड़ा मैच है, इस वजह से आज नॉर्मल मैसेज थोड़े से कम पड़े गए हैं, लेकिन तीन घंटे से लाइव कर रहा हूं, कोई टेंशन नहीं लेनी है आप लोगों ने, घबराना बिल्कुल नहीं है। कल साढ़े नौ बजे लाइव आएंगे, मैं अपना कंटेंट तीस पैंतीस मिनट का रखूंगा, बाकी के दो घंटे जो बच जाएंगे, ढाई घंटे में से जो एक घंटा पचास मिनट बच जाएगा वो तुम लोगों पे ही लगाऊंगा। सो टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। आज थोड़ी एडजस्टमेंट करनी है, बाकी टेंशन नहीं लेनी है तुम लोगों ने, ठीक है। ये वो चैनल नहीं है जो पैंतालीस मिनट लाइव करे, उसमें पैंतीस मिनट सुपर चैट पड़े और लव you all बोल के चला जाए, नहीं, वो वाला नहीं हो। ये बहुत ही ऑर्गेनिक सा, ये पागल आदमी है। हाँ ये देखो ना, रोहित शर्मा को आधा हिंदुस्तान कह रहा है ये खराब हो गया, मैं कह रहा हूं यार इस बंदे में अभी ये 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 कहर मचाएगा, यकीन ही नहीं कर रहे। तो भरोसा रखो मेरे ऊपर, टेंशन नहीं लेनी है तुमने। पैसा नहीं है तो क्या हो गया भाई, तुम्हारा खड़ा है तुम्हारे साथ यार, हद हो गया।
रोहित शर्मा इंटरव्यू दे रहा है अभी, उस इंटरव्यू में अच्छी अच्छी चीजें निकल के आएंगी। आ, लेकिन रोहित शर्मा ने क्या बोला है, मैं जरा हिंदी रूपांतरण कर देता हूं रोहित शर्मा के इंटरव्यू का जल्दी जल्दी, ठीक है, क्योंकि वो बहुत जरूरी है। और तुम लोगों को तो पता है मेरी अंग्रेजी बहुत ही ज्यादा हार्ड है, काफी स्ट्रोंग अंग्रेजी है मेरी। हाँ, तो ये हिंदी रूपांतरण सुन लो। मुझे याद नहीं है, रोहित शर्मा कह रहा है मुझे याद नहीं है कि आखिरी बार ऐसा कब हुआ था। मुझे लगता है कि मैंने आईपीएल के एक मैच में तीन बार बल्लेबाजी की थी। साझेदारी बनाना महत्वपूर्ण था और रिंकू और मैं बड़े मैचों में उस इरादे को न खोने के लिए एक दूसरे के बात करते रहे। अच्छा, हम एक दूसरे से बात कर रहे थे, ऐसा कुछ। हमारे लिए ये एक अच्छा खेल था, दबाव था, लंबी और गहरी बल्लेबाजी करना महत्वपूर्ण था और हम जो इरादा आ, मतलब जो हमारा इंटेंशन था आ, उससे समझौता नहीं किया हमने, मतलब उससे हमने कॉम्प्रोमाइज नहीं करा, तो अच्छी बात है। आगे कह रहा है बहुत शांत और अपनी ताकत को अच्छी तरह से जान जानता है रिंकू, रिंकू जानता है अपनी ताकत को। वह उम्र वह उम्र के बाद आ, जिसकी अच्छा टीम के आगे बढ़ने के लिए शुभ संकेत बैक एंड पर ऐसा कोई व्यक्ति चाहता था और हम जानते हैं कि उसने आईपीएल में क्या किया है और उसके लिए भारतीय रंग में भी लाया है। हाँ, बिश्नोई की भी हल्की सी तारीफ की है, तो ये भी एक अच्छी बात है। बाकी अभी रोहित शर्मा का एक इंटरव्यू चल रहा है, वो आप लोग जरूर सुन लें, कोई एक भाई सुन ले जाके, उसमें से मेन पांच पॉइंट बता देना, क्योंकि वो इंटरव्यू बाद में वायरल होगा, वो वायरल होगा, क्लिप वायरल होती है बाद में, और ये इंटरव्यू बाद में मिलता नहीं है। चलो अब जो भी है वो चल रहा है, जैसा भी है, मैं इसको रोक लेता हूं, मैं यहीं से दोबारा सुन लूंगा, ठीक है ना। चलो जी, अब मैसेज पढ़ते हैं जी। सोहम का मैसेज हो गया था, नीतीश कुमार, गुरबाज विराट भाई से thank you, मेरे ऊपर से बबरी की बला हटा दी, मेरी फॉर्म भी आ गई। मैंने पिछले मैच में बोला था, ये विराट के साथ खड़ा था, मैंने कहा चलो इसकी तो फॉर्म आ जाएगी अब। आ, बबरी कब सो मारेगी, नेपाल के साथ ही मार लेगी। कौन है ये? आ, है, है, हैंड रूल्स करके कुछ है। हाँ हाँ भाई, और नेपाल से बातचीत चल रही है बबरी की। हेलो हेलो जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं घंटे का वर्ल्ड क्लास नंबर वन बोल रहा हूं जी। भाईजान, भाईजान नेपाल से बोल रहे हो यार? भाई खेल लो यार तीन मैच। नहीं नहीं, अरे भाई मैं दिखता खतरनाक हूं, हूं नहीं हूं। नहीं नहीं भाईजान, मैं वही वाला बोल रहा हूं जो अपने पचास करता है और मैच हार जाता है। हाँ भाईजान, तो भाईजान इसका इसका मोरल ऑफ the story ये है कि मैच तो तुम ही जीतोगे, मेरे बस अपने रन बन जाएंगे भाईजान।
किसकी माँ की? भाईजान ये तो दोस्ती, ये तो गद्दारी करे बे। नहीं नहीं भाईजान, तुम जैसे लोग पहले उम्मीदें जगाते हैं और बाद में उनको चकनाचूर कर देते हैं। हाँ चलो मैं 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 बात मैं फिर उनसे बात कर रहा हूं जिम्बाब्वे से। हाँ चलिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह। दिव्यांश जायसवाल कह रहे हैं एक मैच में रोहित सर ने तीन बार कमबैक करके सेलेक्टर के साथ साथ मुंबई इंडियंस की मैनेजमेंट को औकात दिखा दी है। यह मैच Rohit Sharma ने खींचा है। इस मैच के तीन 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 से चार बड़े फैक्टर हैं। रोहित शर्मा झुका नहीं, रोहित शर्मा थका नहीं, रोहित शर्मा हारा नहीं। मैच में बैटिंग करते हुए, पावर प्ले में बैटिंग करते हुए। रिंकू सिंह दो दो रोल प्ले करता है ये लड़का, फिनिशर का भी और पारी भी बिल्ड करता है। तीसरा सबसे बड़ा फैक्टर, विराट कोहली का वो छक्का रोका भाई विराट कोहली ने, वो आउट उसके लिए बहुत लंबी और बहुत बड़ी, मतलब बहुत लंबे टाइम तक आप फिटनेस पे काम करते हो तब ऐसा रिजल्ट आता है। अगर मेरे जैसा आदमी ऐसी एफर्ट मार, मारेगा ना, आधी कमर नीचे गिरी मिलेगी, ऊपर उठे उठते हुए कूले खाले सारे साइड में गिरेंगे। और तीसरा तीसरा और चौथा एक्चुअली तीसरा सबसे बड़ा फैक्टर, मुकेश ने ठीक ठाक यॉर्कर लगाई है, मैच हार सकते थे भाई उसकी एक और गलती से। बिश्नोई ने आके जिस तरीके से Super Over में बॉल डाली वो आउटस्टैंडिंग था यार, अनबिलीवेबल था। आगे आपने कहा congratulation for three fifty K sir, many more to come, hashtag AB forever, और ऊपर आपने लिखा hashtag forever hitman fan. यार आप लोगों ने उनको जाके नहीं रगड़ा आज, आज उनको जाके गालियां नहीं दे रहे तुम लोग जो रोहित का मजाक उड़ा रहे थे। दो उनके जरा बंबू जाके, उन उन बेशर्मों को थोड़ी शर्म तो आए उनको, पता ही नहीं शर्माते भाई, ऐसे बेशर्म लोग हैं भाई सच में। हाँ भाई क्या चल रहा है फिर, मजे आ गए कि नहीं आ गए? ये वीडियो को स्टार्टिंग से जरूर देखना है, ठीक है, और 25-30 मिनट का वीडियो तो प्लीज देखना ही है आप लोगों ने, ये मेरी रिक्वेस्ट है। और एक वीडियो और देखना है आप लोगों ने, आ, याद है आप लोगों को कौन सा वीडियो देखना है? आ, जो मैंने सुबह सुबह अपलोड करा था, हाँ पोरकियो पे, वो वीडियो जरूर देखना है। उस पर कितने व्यूज हो गए हैं मैं बताता हूं। हाँ हाँ मैं भी बताता हूं यार आप लोगों को। भाईजान पाकिस्तान पिल गया भाईजान, उस पर 96 के व्यूज हैं, उसको एक लाख करा दो। हाँ एक लाख करा दो, डिजर्व करती है वो वीडियो एक लाख, जाके एंजॉय करो, मजा ना आए तो पैसा वापस।
अब इधर से कुछ मैसेज लेते हैं, एक काम करते हैं, इसको तीन घंटे पच्चीस मिनट का लाइव करते हैं। अभी तीन घंटे नौ मिनट हुए हैं, तो इसको चौदह पंद्रह मिनट का और करते हैं लाइव, फिर चौदह आ गया, पंद्रह मिनट का लाइव और करते हैं, ठीक है, क्योंकि मेरी भी कमर भाई बोल चुकी है, इसी एनर्जी से बात कर रहा हूं पिछले साढ़े तीन घंटे, तीन घंटे से, तो मेरे ख्याल से काफी होगा। और उसके बाद कल शाम को साढ़े नौ बजे, कल नहीं, हाँ मतलब अठारह तारीख को शाम को साढ़े नौ बजे विदाउट एनी मैचेस, जितने नए लोग हैं उनको टाइमिंग बता रहा हूं, पुराने तो पंटर भाई लोगों को पता ही है अपना टाइमिंग का, साढ़े नौ अपना टाइम है, तो कल जरूर आ जाना, और ताकि मैसेज भी पढ़ सकूं आप लोगों के, है ना, बिना बिना सुपर चैट वाले, तो ये जरूरी है। हाँ अभी जितने पढ़ सकता हूं पंद्रह मिनट में पढ़ के दिखाता हूं। डार्क हाउसेस, धोनी और रोहित के बराबर टी ट्वेंटी मैच विन, इस पर कुछ बोलो। हाँ यार thank you, तुमने याद दिला दिया। <clears throat> नहीं नहीं, रोहित शर्मा आगे निकल गया, महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा का रिकॉर्ड बराबर हो चुका था। आज रोहित शर्मा ये जो रिकॉर्ड है इसकी, इसको आगे निकल चुका है। अब हिन, हिन, इंडिया के लिए सबसे ज्यादा मैचेस जीतने वाला कप्तान जो है वो रोहित शर्मा बन चुका है। <clears throat> अगर मैं गलत नहीं हूं तो बराबरी तो पिछले मैच में हो चुकी थी मेरे भाई। <clears throat> उज्जवल मिश्रा कह रहा भाई बट कुछ भी कहो लेकिन नबी ने अपनी लाइन नहीं चेंज की थी, आप रिप्ले देख लो। नहीं, लाइन नहीं चेंज की थी उसने, लाइन मैं ये नहीं कह रहा जानबूझ के वो आया था आगे, उसने लाइन नहीं चेंज की थी, वो तो रिप्ले देख लो मतलब। अबे भांग के पकोड़े खा के मैच थोड़ी ना देख रहा हूं मैं, सारा मैच तो तुम लोगों के साथ देखा है। लाइन नहीं चेंज की थी उसने, बट इस तरीके से जब बॉल लग जाता है ना भाई, देखो ये सारा ड्रामेबाजी ना, ये स्पोर्ट्स भा, खेल भावना, ये वो, ये सब कुछ नहीं है, ये बिना ये बकवासबाजी है। मैंने हमेशा आप लोगों को बोला है, अगर यही कोई नॉर्मल मैच होता, सुपर ओवर ना होता, ये नॉर्मल सिचुएशन चल रही होती, अगर Afghanistan आराम से मैच हार रहा होता तो नबी ने नहीं भागना था। आगे दिखा दूंगा, आगे भी करेगा ये कुछ, आगे नहीं भागेगा ये। ये सब इंपॉर्टेंस होती है, जब आपको पता लगता है कि यार मेरे खिलाफ जा सकती है चीजें, तो आप ये चीजें नहीं कर, ये आप चीजें कर लेते हो, फिर आपको रूल याद आ जाते हैं। जब आपको पता है मैं मैच हार रहा हूं, तो एक काम करते हैं ना, हीरो बन जाते हैं। वो एक हेडलाइन नहीं लगाते ये सस्ते यूट्यूबर कि नबी नबी ने जीता दिल, हार्ट हार्ट वार्मिंग मोमेंट, तो ये सब बकवासबाजी है भाई, कुछ नहीं लेना देना इनका। परवीन कुमार कह रहे केएल राहुल अगर वर्ल्ड कप नहीं खेलेगा तो हमारे गांव में कोई मैच नहीं देखेगा। गांव वासियों खेलेगा, केएल राहुल खेलेगा। संजू सैमसन को सिर्फ वैसे इन्होंने लिया है विकेट कीपर, ठीक है। और संजू सैमसन, ये ये भी संजू सैमसन को मजबूरी में लेते हैं और संजू सैमसन भी मजबूरी में खेलता है। ये ये लाजवाब मतलब एक तरीके का वो है, आ, क्या बोलते हैं इसको, एक लाजवाब कॉम्बिनेशन है कि तेरे को लिया भी मजबूरी में है, वो खेलता भी मजबूरी में है।
एस गेमिंग कह रहा है कोहली पहली बार गोल्डन डक हुआ। हाँ, इंटर, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में पहली बार गोल्डन डक हुआ है विराट कोहली। एग्री, एग्री क्या ये फैक्ट है। दिव्यांश जायसवाल, हम रोहित फैन किसी और को गाली नहीं देते, जिसको जो कहना है कहे, क्योंकि हमारा जवाब रोहित सर खुद दे देते हैं। दिव्यांश, लेकिन तुम लोगों को एक जिम्मेदारी है तुम्हारी, जो लोग चिरकुट हरकतें करते हैं, सस्ती हरकतें करते हैं, तुम लोगों को उनको जवाब देना चाहिए, क्योंकि कुछ ऐसे फैन बन के आते हैं जो कहते हैं हम रोहित के फैन हैं, लेकिन वो गिरी हुई हरकतें करते हैं। और सेम यही रिस्पॉन्सिबिलिटी विराट के फैंस की भी है, जो सही में जेन्युइन फैन है, या तो वो जो घटिया लोग हैं थोड़े से, या तो वो वो फेंक हैं, वो बिना मतलब के फैन बन के आते हैं। अगर वो बिना मतलब के फैन बन के आते हैं उनको रोको भाई। राधे राधा कह रहा है छपरी को पहले दुबे जी ने, दुबे जी ने क्या पेला, आज खुद पेला मास्टरमाइंड रोहित। रे छपरी तेरा क्या होगा? नहीं, छपरी कमबैक कर लेगा, छपरी सीधा ग्यारह में आएगा। छपरी को एक ही चीज करनी है, छपरी को अपना फिटनेस ओके रखना है और उसके बाद उसको आ जाना है, ठीक है ना। ऐसा कुछ नहीं भाई, छपरी की जगह पक्की है, टेंशन मत लो तुम। शिवम दुबे बैकअप के तौर पे तैयार हो रहा है, इस चीज को आप लोगों को देखना चाहिए। अच्छा, Rohit Sharma ने वो जो वो जो वो जो किया था ना, अपने आप को रिटायर कर लिया था आखिरी बॉल पे, वो फैसला बहुत अच्छा था, क्योंकि रन भागना था आपको तेज, है ना, वो बहुत ही अच्छा डिसीजन था। और मजे आए यार इस मैच में ना, मजे आए हैं एक्चुअली, माहौल बड़ा सही जम गया था। आ, कुछ बोलो, प्रताप कह रहा है कुछ बोलो वाशिंगटन सुंदर। यार वाशिंगटन सुंदर ने बहुत ही कमाल की बॉलिंग कराई है, उसको एक ओवर और कराना चाहिए था मैच में, उन्नीसवां ओवर, वो शायद सुपर ओवर होने ना देता, मुझे ऐसा लगता है शायद होने ना देता, बट क्योंकि अवेश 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 पे कॉन्फिडेंस है नहीं है मुझे, इसीलिए तो उसको हम उस्ताद जी बोलते हैं, इसीलिए बोलते हैं भाई, वैसे थोड़ी ना बोलते हैं। दस मिनट का लाइव और रहता है भाई हमारा। ट्विटर पे कल चलेंगे भाई, अभी ट्विटर का टाइम नहीं है, ट्विटर पे हम ऑलरेडी देख लिया था हमने, ट्विटर का टाइम नहीं भाई, साढ़े तीन घंटे का लाइव होने वाला है। सुपर चैट वाला रोहित भी लाइक, आओ तुम्हें दो जीरो दिखाऊं हंड्रेड वाली। हाँ <laughs> ये अच्छा था, पहले दो जीरो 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 है और अब वन के पीछे जीरो, बिल्कुल सही है। सस्ता पांडु कह रहा है अभी भाई हार्दिक सीएसके में गया था कैप्टनसी लेने, सीएसके वालों ने विसल फोडू भाग भाग घोड़ू बोल के भगा दिया, मीम है। जय शाह छोटू स्क्रिप्ट राइटर ओपी, जय शाह से बढ़िया कोई स्क्रिप्ट राइटर है नहीं भाई, पैदा ही नहीं हुआ। सोमिस्ट्रा सोमिस्त्रा श्रीवास्तवा, भैया पोरकी होते ना तो उनके प्लेयर भी पीटे और फैंस को भी नहीं छोड़ते, अफगान कुर्सी तक मार देते हैं। वैसे एलन तांडव कर दिया आज। अरे एलन ने तो तांडव करा भाई, उसने तो उस, उस वो तो काल काल बन के टूटा है आज। फिन एलन ने आज जो सुबह सुबह बैटिंग करी है, सीरियसली यार, वो वो काल बन के टूटा है, काल बन के। जितने नए भाई लोग हैं भाई, टाइटल देख के AB Cricinfo को बेवकूफ मत समझना, हमारी हरकतें बेवकूफे वाली होती हैं, हम हैं नहीं हैं। टाइटल बाद में हम चेंज कर देंगे जैसे ही लाइव खत्म होता है। थोड़ा टाइटल का इशू रहता है यार अपने साथ, हाँ पता नहीं क्या दिक्कत है, कुछ वो एड वैड नहीं चलती है, कुछ दिक्कत आ जाती है टाइटल को लेके। थोड़ा चल रहा है, हो जाएगी जल्दी ठीक हो जाएगी, नहीं भी होएगी तो क्या फर्क पड़ता है। थंबनेल देखो, टाइटल देखो, थंबनेल देखो, मेरे को देखो, ऐस करो भाई, क्यों टेंशन लेनी है तुमने। रेग रेग नोक्स पाजी, ये अवेश ने कब चार विकेट ले ली? हाँ यही वही बताई मैंने, अभी अभी बताई मैंने ये चीज, यही चीज अभी बताई है। विपिन चौधरी, ए भी भैया अगर सेकंड सुपर ओवर अगर उस्ताद जी को दिया होता तो बेड़ा गर्क हो जाता। पहले तीन बॉल में मैच खत्म था, वो छक्का चौका खा के उसका वार्म अप होता है। आप देख लो मेरा लाइव रिएक्शन देख लो, मैंने जब उसने देखा ना, मैंने देखा अवेश ने बॉल पकड़ ली, मैंने कहा गया भाई मैच गया, मैंने कांटा मार दिया डायरी में, मैं गया, मैंने कहा मेरी तो उम्मीद खत्म हो गई। फिर बिश्नोई ने ओवर पकड़, बिश्नोई ने बॉल पकड़ लिया, मैंने कहा यार अगर बिश्नोई डालेगा तो एक चांस है, क्योंकि ये विकेट के लिए जाएगा। बिश्नोई को देख के ऐसा लगता था ये छह बोले शायद डालेगा नहीं, छह बोले नहीं डालने देगा, मतलब छह बोले खेलने नहीं देगा, ये पहले ही आउट करने की सोचेगा, और उसने वही किया एग्जैक्टली, और नबी का पहली बॉल पे विकेट ले लिया उसने। तो ये चीज देख के अच्छी लगी। उमेश भाई कह रहे हैं आज किंग को थोड़ा कम आंका गया भाई, अब तो हम ये भी कह सकते हैं कि एक बार तो ठीक है कि आपने नहीं उतारा, पर सेकंड सुपर ओवर में उतारना चाहिए था। एग्री करता हूं, सेकंड सुपर ओवर की मैं हाँ एग्री करता हूं, सेकंड सुपर ओवर में आपको उतारना चाहिए था, स्पेशली जब संजू आया ना बैटिंग करने, वहां पे आपको उतारना चाहिए था। ओपन ना कराते, ओपन ठीक कराया था रिंकू से, बट आपको आ, आपको उतारना चाहिए था, क्योंकि विराट का क्या है ना, विराट आप जायसवाल को देख लो सुपर ओवर में, आप संजू को देख लो, इन्होंने स्टेडियम से बाहर बॉल फेंकने की सोची है, टाइम करने का सोचा ही नहीं इन लोगों ने। विराट पुचक करके डबल भाग लेता, बारह के टारगेट से अच्छा था चौदह, चौदह के टारगेट से अच्छा था सोलह, ग्यारह बारह रन में तो फंस गए थे भाई हम। बारह रन चिन्ना स्वामी स्पिनर डाल रहे हैं सुपर ओवर, बहुत ही मुश्किल, बहुत ही मुश्किल। बिश्नोई भाई गेम खेल गया तगड़े वाली। हार्दिक जायसवाल, लिखा कुछ नहीं है भाई, थैंक यू सो मच। इधर से मैसेज लेते हैं। बलविंदर सिंह, अरे सर वो रोहित ने Afghanistan को जलेबी खाने के लिए उकसाया था, इसलिए उन्होंने अवेश को, अवेश को दिखाया था। अवेश को देख के तो उनकी भी उम्मीदें जाग गई थी कि यार भाई अब तो मैच अपना है। आ, हाँ एक भाई कह रहा भाई आईपीएल फीस रिंकू की कम है, हर्षल की ज्यादा है। रिंकू को ज्यादा पैसे मिलने चाहिए भाई। रिंकू मेरे ख्याल से 10-12 करोड़ रुपए का प्लेयर डिजर्व करता है, आप लोग एग्री करेंगे इस बात से, कम से कम 10 से 12 करोड़ का। आप ऑक्शन में अगर देखो, और रिंकू इतना शरीफ लड़का है, वो कभी भी ये नहीं कहेगा कि मुझे ऑक्शन में जाने दो, पर इस चीज का फायदा नहीं उठाना है केकेआर को। केकेआर को भाई उसको पैसा देना चाहिए। वो खिलाड़ी कम से कम 10 से 12 करोड़ का प्लेयर है। अगर वो आप और, और अगर किसी को डाउट है कि नहीं है, आप ऑक्शन में उतर लेने दो एक बारी, एक बार ऑक्शन में उतर लेने दो रिंकू को, पता लग जाएगा कितना बड़ा प्लेयर है वो, कितनी, कितने की उसकी, अ, वो है अमाउंट है। मैं बहुत कम बता रहा हूं आपको, 10-12 करोड़ रिंकू है वो। वो जीता हुआ मैच तो, जीता हुआ मैच तो कोई भी जिता देगा, वो तो आपको वो मैच जिताता है जो बिल्कुल हारा हुआ है, कोई शायद कल्पना भी नहीं कर सकता। आखिरी ओवर 36 रन, तब जाके, तब जाके टाई हुआ है वो, नहीं तो हम 19 ओवरों में मैच हार जाते भाई, जिस तरीके से चल रहा था। तो ये चीज समझनी चाहिए यार। फा-, कि, और मैंने एक चीज रियलाइज करी है भाई, इसका शिकार मैं भी रहा हूं, मैं सीरियसली बोल रहा हूं। जिन लोगों को अपने काम पे बहुत पकड़ होती है ना, जिन लोगों की अपने काम के ऊपर, जो लोग सिर्फ अपने काम को पूजते हैं, जो लोग सिर्फ काम के अलावा और कुछ नहीं सोचते हैं, उन लोगों को हमेशा पैसा आधा मिलता है। जो सिर्फ काम करते हैं, किसी की चापलूसी नहीं करते, किसी के तलवे नहीं चाटते, उनको तनख्वाह हमेशा आधी मिलती है। आप लोगों के ऑफिस में आसपास में कुछ लोग होंगे जो एक नंबर के हरामी होंगे, 3 गुना सैलरी पे बैठे होंगे। मैं तो खुद विक्टिम रहा हूं भाई इन चीजों का। पर उनको मैं एक चीज बता दूं, हौसला कभी खोना नहीं है, कभी उन हरामियों को सोच के देख के मेहनत करनी कम नहीं करनी है। अपने आप को रोज तपाना है, रोज अपने आप को उस आग की भट्टी में डालना है। तुम्हारा बॉस नहीं देख रहा, कोई बात नहीं है, एक बॉस है जो देख रहा है, वो देख रहा है। एक दिन तुमको ऐसा वो, वो कहते हैं ना, देर होती है अंधेर नहीं होती, मुंह मांगा पैसा मिलेगा तुमको, जितना तुमने इमेजिन करा होगा उससे 4 गुना पैसा मिलेगा। ये भी मैंने देखा है।
मैं कोई भी वो बात नहीं बोलूंगा जो कहीं पढ़ी लिखी होगी, मैंने जो खुद झेली होगी वही बात बोलूंगा भाई। हाँ जी आगे बढ़ते हैं। हार्दिक फिर मैसेज कर दिया, लिखा कुछ नहीं भाई, क्या हो गया। विनय शुक्ला कह रहे हैं <clears throat> छोड़ो भाई छोड़ो छोड़ो, ऐसे ऐसी करान दो, ऐसे गद्दार लोगों की बातें मत करा करो यहाँ। शिखर गौतम भैया 2020 में आरसीबी वर्सेस डीसी में लास्ट बॉल पे 6 चाहिए था और Avesh Khan KS Bharat specialist wicket keeper से 6। हाँ सही बात है। के केएस भरत की क्या अचीवमेंट है? केएस भरत की यही अचीवमेंट है कि उसने अवेश को छक्का मार रखा है बस। और अवेश खान ना उससे पहले एक दो बॉल पहले डॉट बॉल खेल ली थी, हंस रहा था अवेश ऐसे करके <laughs> उसने चमका दिया, अगली बॉल पे छक्का मार दिया, कह रहा ले आ जा तेरे को मैं एल पे रखता हूं। अनिकेत शर्मा इनिंग देख के आंसू आ गए। यार मैं मैं ना मैं बहुत ही तपा हुआ था, ठीक है। मैं मैंने भी बड़ा कुछ मैंने भी बड़ी बड़ी गालियां सुनी है लोगों की, बड़ी अजीब अजीब चीजें, तो यहां बहुत अजीब लोग होते हैं। Thank you. अभी अमरसरिया मजा आ गया, रोहित लई जो बकवास कर रहे सी सारे चुप हो गए। ਨਾਲੇ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਹਿਬ ਕਲਾਮ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਗੁਰਪੁਰਬ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਸਭ ਨੂੰ। Thank you ਵੀਰੇ एंड सेम टू you. मेरे को मेरे को मेरे को अभी पता नहीं था कि आज है, अच्छा गुरपुरब है आज, चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया ਵੀਰੇ। लगी है फोटो उत्ते लग, लगी है फोटो, वो सामने लगी है दीवार ते। Thank you and same to you. चलो जी आगे बढ़ते हैं। चलो जी लाइव हमारा समाप्ति की ओर जा रहा है, बस दो से तीन मिनट का लाइव और करूंगा भाई, थक गया हूं साढ़े तीन घंटे का लाइव करके। I hope कि आप अंडरस्टैंड करेंगे। कल मिलेंगे दोबारा, कल मिलेंगे और ज़्यादा मैसेज पढ़ेंगे, ठीक है, इससे ज़्यादा पढ़ेंगे। और जब कल हम आएंगे वापस तीन लाख बावन हजार सब्सक्राइबर हमारे हो चुके होंगे। लेकिन उससे भी जो मुझे एक सेटिस्फैक्शन जो, जो चीज़ देती है ना, वो ये देती है कि यार मतलब हमारा देखो जो लोग हमें सब्सक्राइब कर रहे हैं खराब टाइटल पढ़ के भी क्यों क्यों करते हैं वो? क्योंकि उनको पता है जो ये बात बोल रहा है ना वो ठीक बोल रहा है। तो ये चीज भाई, ये एग्जाम्पल है तुम लोगों के लिए भी, ठीक है ना, जो बाकी लोग हैं जो अपने काम पे भरोसा नहीं रखते हैं, इन चीजों से कुछ होता नहीं है। अल्टीमेटली तुम्हारी बात में अगर दम है तो भाई, और बात में दम क्या है यार, मैं जो सोच रहा हूं मैं किसकी तरह सोच रहा हूं, तुम लोगों की तरह सोच रहा हूं, मैं वो वाली बकैती करता नहीं हूं। ये जो खाम खा के चार अक्षर ज्यादा पढ़ लेते हैं, अंग्रेजी खोदते रहते हैं बिना मतलब के। अरे भाई एक प्लेयर हरामीपंती कर रहा है कर रहा है, जो नहीं कर रहा वो नहीं कर रहा। कोई भी है, मैं एग्जाम्पल, मैं मतलब वैसे कह रहा हूं एग्जाम्पल के तौर पे ये बात, ठीक है। चलिए जी जाएं भाई, करें छुट्टी। Thank you so much यार, बहुत अच्छा मैच रहा है ये, ये मेमोरेबल मैच रहा है। जाते जाते बस इतना कहना चाहता हूं, इस मैच की सबसे खास चीज एक ही थी भाई, एक बारी जरा एग्री और डिसएग्री कर देना सारे भाई, मेरा मन नहीं कर रहा है जाने का, दस हजार लोगों को छोड़ के जाने का वैसे भी मन नहीं करता है, बट पेन होने लग गया है बैठे बैठे, ठीक है, अब भूख भी लगनी चालू हो गई है, पानी भी कम पिया है, तो I hope कि आप लोग एडजस्ट करेंगे। सुबह पाँच बजे का बैठा हुआ हूँ, मेहनत कर रहा हूँ। सुबह सुबह एक वीडियो भी डाली थी, लाइव नहीं करा था उस टाइम पे, वीडियो डाली थी, वो लोग, वो तुम लोगों ने देख ली, thank you so much. Last में एक ही बात बोलता हूं इस मैच को लेके कि Rohit Sharma के लिए बहुत ही आउटस्टैंडिंग मैच रहा है ये, as captain and as player. As captain अगर वो ये मैच हार जाता दो सौ बारह रन बना के भी, लोग तैयार खड़े थे, लोग तैयार खड़े थे बर्बाद करने के लिए। मैं फिर कह रहा हूं, अगर आप अपने काम में ईमानदारी रखते हो, एग्री और डिसएग्री, अगर आप अपने काम में ईमानदारी रखते हो, आप स्किल में ऊपर नीचे हो सकते हो, लेकिन अगर आप अपने काम में ईमानदार हो, तुमको भगवान फिर ये बारह रन भी डिफेंड करवा के दे देता है। समझ रहे हो मेरी मेरी बात को? अगर आप अपने काम में ईमानदार हो, दो मैचों में दो जीरो, जिसके मन में जो आया वो बोला, अगर अपने काम में यकीन रखोगे, भगवान फिर तुमको एक ही मैच में तीन बार बैटिंग के लिए उतारेगा, और तीन बार बैटिंग के लिए कितने रन बनाने देगा आपको टी ट्वेंटी में। Rohit Sharma ne around one forty five plus run किए इस मैच में, एक सौ इक्कीस। मुझे एक रन का डाउट है, वो एक रन पता नहीं बाय का था या क्या था, मुझे वो रन मुझे कंफर्म नहीं हो रहा है। अदरवाइज रोहित ने किए हैं जी पच्चीस रन, अगर वो बाय का था तो चौबीस मान लेना, छह चार एक, एक सौ छियालीस रन, और आप एक सौ छियालीस रन की पारी खेलते हो और आप नोट आउट जाते हो बॉस। विराट कोहली के लिए कोई दिक्कत नहीं भाई, कुछ नहीं होता, हो गया एक मैच खराब, कोई इशू नहीं है। आ, जंगल का राजा शेर होता है, शेर का अगर पैर फिसल जाए तो कुत्ते बिल्ली हंस लेते हैं थोड़ी देर के लिए, पर रहता तो वो शेर ही है ना, तो वो शेर ही है, टेंशन नहीं लेनी। Rohit Sharma को बीसीसीआई ने मजबूरी में कप्तान बनाया है, ये हमको मैं बता दूं साफ साफ। क्यों मजबूरी में कप्तान बनाया है? क्योंकि यहां पे हार्दिक पांड्या इंजर्ड है, स्काई के साथ ये खुद इनको भरोसा नहीं है, क्योंकि ये किसी के ऊपर भरोसा करते ही नहीं है। दूसरी चीज, ब्रॉडकास्टरों ने जो पैसे दे रखे हैं ना, वो उन्होंने तिलक वर्मा को देख के नहीं दे रखे हैं, उन्होंने रोहित और विराट के मुंह को देख के दे रखे हैं इतने इतने करोड़ों रुपए। तो उनका भी बंबू है कि भैया हमको चाहिए विराट कोहली, Rohit Sharma, नहीं तो कौन जाएगा मैच देखने, कहां से टीआरपी आएगी। इन्होंने मजबूरी में कप्तान बनाया रोहित को। अब रोहित ने डिसाइड करना है कि भाई इस मजबूरी को अब मैं मजबूर कर दूंगा इनको कि बेटा कप्तान तो मुझे ही बना के रखना पड़ेगा तुम लोगों को 2024 वर्ल्ड कप के लिए। हारे जीते अलग बात है, एक ही टीम जीतेगी, बाकी सब हार जाएंगी। Let's see हम कौन से वाली टीम में होंगे। Thank you so much भाई, एक बारी बाय कर दो सारे भाई लोग मिलके, बाय कर दो एक बारी सारे लोग मिलके। और जिस जिस भाई ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब भी करें। कल दोबारा लाइव आते हैं, कल दोबारा साढ़े नौ बजे मिलेंगे। दो मैसेज और पढ़ लेता हूं। Ashish gaming, Rohit T twenty world cup के बात कर, कर रहा है इंटरव्यू में। अच्छा चलो मैं देखता हूं, मैंने रोक रखा है इंटरव्यू, मैं सुनता हूं, ये लाइव खत्म करते ही सुनता हूं मैं क्या बोला रोहित ने। रमनूर सिंह पाजी विराट सर ने जेड़ा पंज रन बचाए उस ते थोट। पाजी मैं पांच छह बारी बोल चुका हाँ, ये लाइव थोड़ा जिहा लंबा हो गया, तीन घंटे, तीन, तीन घंटे अठाई मिनट हो गए पाजी। मैं, मैं, मैं भाई बोल चुका हूं। अ, मेरी रिक्वेस्ट है किसी एक भाई से, मैं थक गया हूं क्योंकि थोड़ा सा, अ, एक भाई से रिक्वेस्ट है किसी से, इस पे यार टाइम्स डाल देना कमेंट में, मैं पिन कर दूंगा, ठीक है। एक घंटे तक टाइम डाल देना, मैं पिन कर दूंगा। मेन मेन डाल देना, पहले 25-30 मिनट का डालना, मेन मेन 3-4 पॉइंट। उसके बाद जब मैच टाई हुआ, मैच टाई हुआ वो डाल देना, पहले सुपर ओवर का टाइम डाल देना इतने से इतने, दूसरे सुपर ओवर का टाइम डाल देना इतने, चार पांच चीजें डाल देना, ज्यादा मत डालना, ठीक है। Thank you भाई लोगों। तीन लाख बावन हजार सब्सक्राइबर कर दो यार, हो गए हो गए, दो सौ सब्सक्राइबर दूर हैं, सिर्फ दो सौ कर दो, कर दो, पानी पीता हूं तब तक कर दो। और Telegram चैनल को भूलना नहीं भाई ज्वाइन करना Match Prediction के लिए, ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से। हाँ हाँ नहीं नहीं रमनूर पाजी, वो, वो तो मैं, मैंने बोला, मैंने कहा वो मैच टाई ना होता, मैच सुपर ओवर में जाता ही नहीं अगर वो छक्का ना बचाता विराट कोहली तो। ये तो बिल्कुल लाइव में बैठे हुए थे भाई, हम तो लाइव रिएक्शन कर रहे थे सारी चीजों का। अखिल कह रहा है भाई मजा आ गया, पूरा लाइव कल सुनूंगा। हाँ भाई पूरा लाइव सुनने वाला होगा। आ, देखो मैं कभी भी बोर लाइव नहीं करूंगा, पूरी एफर्ट मारूंगा, आ, लेकिन ऐसे नहीं आऊंगा भाई बस कि चलो काम चलाने के लिए आए, नहीं, मैं अपने काम से बहुत प्यार करता हूं और ये चीज तुम लोगों ने कुछ साल में रियलाइज कर भी ली होगी।
काम से प्यार करना है भाई, काम की इज्जत करनी है, ठीक है, काम की इज्जत करनी है, काम से प्यार करना है। फिर एक टाइम आएगा वो काम तुम्हारी इज्जत करनी चालू करेगा, और जब ये कॉम्बिनेशन बन जाएगा ना, फिर क्रांति हो जाएगी। ये मैं आप लोगों को यकीन दिलाता हूं। Thank you so much, thank you so much, thank you, thank you, thank you. And Rohit Sharma के लिए इज्जत रख ली भाई तूने, सच में इज्जत रख ली। Thank you यार, थैंक यू सो मच. क्या देख रहा है भाई, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, खींच के रखो मीटर, ढील मत दिया करो। ये पता नहीं यार कौन से फटे दूध की चाय पी के आता है यार, इसको पता, ये अपने ही सुरूर में खड़ा रहता है यार, इसको हिला हुलू के देख लिया करो, ये सुन खड़ा रहता है। मगर मैं हिंदुस्तानी, पिया गंगा का पानी है मेरी जान वहीं पे, गली की चमक छल्लो, गली की चमक छल्लो। मांगो जस्टिस संजू सैमसन के लिए, मांगो मांगो जस्टिस, नहीं नहीं मांगते काहे नहीं हो बे तुम।
बात तो सही है।
हाँ भाई, रोहित का मजाक उड़ाने वालों, रो मैक्सवेल शर्मा कैसा लगा फिर? यूं ना देख ओ सुंदर नारी, मुझे समझियो ना ब्रह्मचारी, ऐसा ना हो तेरे कारण दो तीन लड़के जीरो कर दें, बस कर बस में बेबस बस जाए ना बस नैनों में नैना, क्या कहना भाई क्या कहना भाई क्या कहना। फिर तोते से बोली मैं ना, अब कुछ ना बोलेंगे Rohit Sharma को ट्रोल करने वाले। दो जीरो आई थी भाई तुम्हारा साथ में खड़ा था, विराट भाई ने जल्दा जल्दबाजी कर दी, संजू सैमसन मैं तो नहीं सुधरूंगा। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, खींच कर रखो मीटर, ढील नहीं देनी है। रिंकू तो चाहिए है भाई इस टीम में। आ जाओ फटाफट, Telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना Match Prediction के लिए, खींच के रखो काम। ढन टण टण नण नण नण। जिंदगी में कोई परेशानी हो, कोई दिक्कत हो, एक चेहरा जरूर देख लेना है आप लोगों को। टन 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 नण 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 नण। नहीं क्या मतलब साढ़े तीन घंटे का लाइव हो गया है तो भाई साहब जो हमारे रीति रिवाज हैं वो तो पूरे करेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए जी, मेरा और धानी का हो गया है टाइम, स्मार्टी बॉय धानी का हो गया है टाइम जाने का। Thank you so much, good bye. What a match, what a night, and Rohit Sharma thank you so much bro, thank you so much, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. मजा आ गया यार, फुल पैसा वसूल, पूरी मेहनत वसूल। Thank you so much. तीन लाख बावन हजार सब्सक्राइबर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दिल से। Thank you, thank you बहुत छोटा वर्ड है लेकिन थैंक यू सो मच।